बिस्मिल्लाहिरामानिरोहीम हेलो वेल्कम दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट वासेफली और आप देख रहे हैं प्रिक्टेल्स यूटिब चैनल यहां पर मैच्च खिला जाएगा टीम साथ प्रिका और टीम फिरलंका के दर्मयान और यह इस सीरीज का पहला टेस्ट में आथ ह कर देखा कहां हैज पाकिसान और इां पाकिसान और बाटिम साथ फीका और पाकिसान और के पहले स्ट मैाच साउफ पिकाने और टीम स्रिलंका ने और कहलेजिए कि आगाज जो है वो इस मैच का बाकाइदा तोर पर होते हुए बड़े बाच होगा इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां पर पाकस्तान और न्यूजिलैंड वाले मैच की बात कर लेते हैं दोस्तों बाइस रंद बनाया थे उस मैच के अंदर टीम न्यूजिलैंड ने तीन देकर कलोज किया और अब देखना होगा कि इस मैच की सिचुशन कैसी रहती है आच और अब जो है वह दोस्तों कप्तान करूणा रत्म है जो के इस टीम को लीड कर रहें टीम स्रिलंका को नेक अप्तान है रेलिटिवली दूसरे प्लेयर से काफी धना नेक अप्तान है और यकीनी तोर पर ये भी अपनी टीम को जितवाने की कोशिश करेंगे अंदर आती हुए गेंद बढ़िया गेंद और डाट डिलिवरी के सा अब तक कोई विरन नहीं मना अभी तक खाता नहीं खुला इस टीम अपना तीम साउट फिका ये प्लेयर जो है वो दोस्तों मैच को आगे लेकर बढ़ते हुए अच्छा मैच होगा स्रिलंका की टीम ने टॉस को बिन किया और टॉस को जीते हुए बाले-बाले-बाली करने जहां पर अब अपने वर की पांच वी गें लेकर राम्दा विकेट डाना शुगा थेस्व एंपार को ग्रास का अगें कैस्टों के बार जाता बगेंड इसकेन को स्मैश कर दिया है अक्ष्रा कबर की जानी बार गेंड बढ़ते हुए जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए लवली हिट कम्माल चौका लगाते हुए इसकेन के उपर बैट्समेन को पंच कर दिया और गेंड को बेडिया एक्स्ट्रा कवर की जाने बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए तो चौके के साथ एक अच्छी शुरुवात लेते हुए पुरुना रतने जो के कप्तान है अपनी टीम के और यकीनी तोर पर इस चौके से हैं उनका कॉंफिदेंस उनकी टीम का कॉंफिदेंस बढ़ेगा और याद रहे दोस्तों कि इन दोनों टीम्स के दर्मयान जब पिछली दफास सीरीज के लिए तीम साउच्पीका और टीम स्रिलंका के दर्म तो सीरीज को भींन किया था था तूस ओ सृ स्रीलंका ने तो शाल परेरत अने करमान क्रिकेट खेली थी तीम सीरीज के अंदर आखें मंधेंदमें से एक विट्ट से टीम साउच्पीका और ये मंके लिए इन की अपने था किया दोनों टेम्स के प्लेएंग 11 को देख लेते स्टेपामला और दूंगी नगेदी जो है वो टीम साफ्ट्रिका का हिस्सा है जब के दूसरी जाने बगर हम बात कर लेते हैं टीम स्टेलंका की तो स्टेलंका की टीम के अंदर भी बड़ी बड़ी तब्दीन है जो है वो आज हमें होते हो दिखाए दिनगी अपसे कुछी देर के बाद मैं आपको स्टेलंका की प्लेंग लेवन के बारे में भी बता दूँगा जहां पर अब एक बड़ा मैच एक अच्छा म वो मजीद लाइक अगले आने वाले वक्त के अंदर हमें जो हैं वो मजीद क्रिकेट सीरीज जो हैं वो होते हुए दिखाई देंगी अब साउट फीका और इंग्लैंड की तीन मंडे मैचेस की सीरीज नहीं हो सकी थी जामिद बन लेका नहीं बलके उंगी थाई का इंसाड आईस लेने के बाद जाएगी लगसाइट की जाएगी दो रूंस आएंगी इसके इनकी उपर और दो रूंस के साथ अब साथ हो जाएगा टीम सिरलंका का स्कोर बिना किसी विकट की नुकसान पे एक अवर का खेल मुकम करवाते हुए बिल्कुल लूंगी नगेदी जासे बॉलर लग रहे हैं यहां पर राइट आम फास्क मीडियम बॉलर है और उन्तीस मैचेस खेल रखें हुने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में और 79 विकेट्स को अपने नाम का रखा है 27 किन के अबरीच है और बढ़िया क्रिक् सब्सक्राइब करते हैं यहां पर दोस्तों के साथ हो जाएगा स्कूर नौटीन सिरलंका का बिना किसे विकेट के नुकसान पी शर्यादो वर्स का खेली इस मैच के अंदर मुकमल होते हुए माज़र दोस्तों पाक्स पर आती हुए गेन को फिलिक के आल एकसाइट के जानेब उमदा शॉट और गेन जाती हुए बंडरी लाइन के बार चाहकी के लिए जी हाँ गाइस पर आती हुए गेन थी फिलिक किया इस गेन को मोड़ दिया फाइन लग के जानेब और गेन बढ़ते हुए जाएगी बाउंडरी लाइन के बार चाहकी के लिए और चाहकी के साथ स्कोर मजीद आगे बढ़ते हुए लाजवाबंदा से जो है वो दोस्ता भोच का है तेरा तीम सिरलंका खा बिना किसी विक्षाट के लिक्सान पे इंडिया और अस्ट्रेलिया के दर्म्यान मैच जारी जहां अस्ट्रेलिया की टीम ने एक सो पिचान में रंज बनाये थे और इंडिया के टीम जो है वो इसके पीछे टूटल का पीष्ठा करने के लिए गई और विकट कर दिया था शुर्वात लिवर्स के अंदर ही और कर अरे भाई क्या हो टीम सिरलंका जो है वो दोस्तों बढ़िया क्रिकेट खेलते हुए आज की स्वेच के लिए में टैस्ट में जो है वो एद्रियन और होल स्टॉप जो है वो दोस्तों अपना खेलते हुए थैंक्स एवरीवन फोर स्ट्रेंग यहां पर अगली गेंद सिपाम लाकी एगें शॉट्पीच अगें इसके इनको फ्लिक करने की कोशिश लेक साट की जानिब लेकिन बैट्स में रहेंगे नाकाम इसके इनको गैप में खेलने में वरहल डॉट डॉट डिलिवरी के साथ जहां पर अब यह दोनों टीम आपस में मद्य मुकाबिल हैं और यकिनी तौर पर एक अच्छा मैच जो होने की वकों हैं दोनों टीम के दरमें साथ फिका की बात पर लेते हैं दोस्तों अब अब साथ फिका की जो टीम है वो अपनी होम कंडिशन में खेल रही है हलांके पिछली दफ़ा जब उन्होंने यहीं मैच खेले थे तो पिछली दफ़ा जो है वो सिच्वेशन कुछ यू रही थी कि उन्होंने मैक्स को लूज किया था बरहल अब देखना होगा कि वो टीम सिरलंका से सीरिस जो है वो जीत इंग एपसल उन्ली डिलेवरी कोई मौका नहीं मना बैट्समें के पास के वो इस गेम को खेल सके गेम जाएगी वीकेट कीपर के हाथ में न्यूजीलैंड की टीम ने आज अच्छी क्रिकट खेली और दोसो तेइस तंद दोसो बाइस तंद बनाए उन्होंने जहां पर अब 15 रहते हो इसको टीम न्यूजीलैंड का बिना कि सिवेगर के नुकसाम पर दो वर्ज का खेल अलब मुकमल होते हुए लूगी नगेडी की एगें जार कर लंज इगें इसके इनको ड्राइब किया है वाप इस बॉलर की जानिव डॉट डिलिवरी के साथ पंदरा रहेगा स्कोर टीम सिर्लंका का बिना कि सिवेगर के नुकसाम पर को दोस्तों कुर्णा रत्ने जोके कप्तान है वो एक एक इंपॉर्टेंट हैंड खेलते हुए इस मैच के अंदर और अपनी टीम के स्कोर को आगे बढ़ाते हुए प्राइब को फ्लिक करना चाहते थे बैट्समें लेक्साइट के जाने लेकिन गैप में खेलने में रहेंगे नाकाम और डॉट डिलिवरी के साथ रहेगा स्कोर रहा है इस मैच के अंदर पंदरा टीम सिर्लंका का बिना किसी में करते मिकसान थे जहां पे के शमयराज ने अब तक 31 स्केल रखे हैं और इसके रावा कोई भी बॉलर जो है वो इतना ज्यादा एक्स्पीरियंस बॉलर नहीं है टीम सावस्पीट आगा तो इस वीक बॉलिंग लाइन से पाकिस्तान की मापके जिगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर के लिए आप इसाना चाहेंगे यहां दोनों प्लेयर दो रॉन्स को जोड़ते हुए और और दो रॉन्स के साथ स्कोर बढ़ते हुए 17 बिना किस वीकट के नुक्सान पे वाव जी हां दोस्तों पैट्स पर आती हुई गें थी और इसके इनको लेक्साइट के जाने फ्लिक गीनुक्सान पे रहे हैंगे अच्छाल परेरा की पारी जो हो दोस्तों बहुत आमाली है कुके को चाल परेरा को अगर हम देख लेते हैं तो वह एक बहुत भड़ी बलेवाद रहेँ अच्छे बलेवाद आ और यकीनी तॉर पर उनकी आज ज tänोने वाली है वो यоты श क्रिक लेकिन रहेंगे ना कामबैट्स में इसके इनको गैप में खेले में और मिलेगी डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के साथ रहेगा स्कूर सत्रा टीम से प्लंका भी ना किसी भी गैटके नुकसाम पे सव्च्पिका से ये सीडिव इन दोनों टीम्स के दर्माइन अब लाइब के लिए दर बाज पहला तर दिम्स के दर्माइन अब शुरू हो चुका है आप तमान दोस्तों हैं वो यही हमार साथ जुरते रहिएगा इस मैच की लाइब कबरेच को इल्ड़ाय करने के लिए जहां पर अब 17 रहते हुए टीम सिर्लंका का स्कोर बिना अंकिल सबीकर नुकस्तान पर दो आशर यह चार अब उसके पाद याद रहे दोस्तों टीम सिर्लंका ने डॉस को जीते हुए पहले बले बादी करने का फैसला कि अंदर आती हुए गेन और यह बोल्ड होते होते हुए बाल बाल बचेंगे प्लेयर लाजवाब गेन थी अंदर की जाने बाई और अंदर की जाने बाती हुए बले को मिस्किये इसके ने और जाकर टकराई बैक पैट से करीबी मामला हो सकता था बरहल लखी रहेंगे प्लेयर को शाल परेरा के वो यहां पर उबिक्टो को मिस कर दिया इसके ने अदर्वाइस बैट्समें आउट हो सकते थे 17 रहेगा टीम सिरलंका का स्कोर बिना किसे विगट का नुकसान जी हाँ गाइज एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां 17 है स्कोर बिना किसे विगट के नुकसान पे और रंडेट अच्छी अंदा से मिंटियन की हुए टीम स्रिलंका ने यॉर्क लैंट्य गें दंदर आती हुए गेंद एक दफा फिर पाकिसान की टीम को पुरान अरतने बारा पर मौजूद है को पर मौजूद है साथ गिनों का सामना क्या सिंफाब लाने आठ रंस के वज़ कोई विगट अब तक लूजन नहीं की मतलब हासिम नहीं की यकीनी तोर पर वह भी विगट की तलाश में होगी और अगर विगट आ जाती है पीम साथ पिका के लिए तो ये बहुत अची चीज रहीगी अदर्वाइस टीम सिर्यलंका तो बहुत ही बढ़िया खेल रही है और एक और चौका होते होते बाल बाल बचाया बरहल दो रूंज आएंगी स्केन की उपर अब देखना होगा चौका है या नहीं ये चीज देखने मादी होगी दोस्तों के ये चौका हुआ है या जी नहीं दोस्तों ये चौका हम पार के जान से नहीं दिया गया पर ठर रंडेट जो है वो छे का रहते होगे टीम सिर्लंका का उन्दी स्कोर बिनांकि सिर्यलंका को नुकसान पे थेंक्स फॉर कमिंगेर उन्दी स्कोर टीम सिर्लंका का बिनांकि सिर्यलंका को नुकसान पे तीन आशारिया एक बट्स के बाद यहां एक दमा फिर गेंबाज तयार रांदा विकेट डॉना शुक्या थेज़ों पार को ग्रॉस का गें क्या लबली दिलिवरी कोई मुखा नहीं कि बैक्समान के बास कि वो इस के बेंको खेले कि बल्ले के बिल्कुल पास से घुजरते वह जाएगी ये गेंड़ विकेट के पर क्यापने और इसी डाट डिलिवरी के सास को रहेगा हमनी सिर्लंका का बिनां किसी विकेट के नुकसान पे गेन मूव हो रही है दोस्तों और शुरुवात इवर्स के अंदर आपको जो है बुस्विंग होती हुई गेन को समल कर खेलना होता है और अगर आप शुरुवात इवर्स को सवाइब कर जाएं तो फिर उसके बाद आपका आदा काम जो है वासान हो जाता है इसी बीच स्ट्र सचचच में दोनों टीम के अधर मयां सहई मूर्स के विकला जा रहा है संतूरियन साथ बीचा का एक तारीखी ग्राउंड जहां से मैच इन दोनों टीम के दर्मयां जा रही है 19 है काटीं सिर लंका का स्कोर विना कि सिरीगर की नुकसाना पे एक दबाद फिर गेंबाद आएगेंगे अच्छा गेंबले का बाहरी किना रही है इस गेंदे और आउटसाइड है चुने के बाद गेंब बड़ेगी और जाएगी थर्ड मैं की जाने बांडरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौके के लिए लवली पीस ओफ बैटिंग बाई टीम सिरलंका जहां हलके हाथों के साथ इसके इनको निकाला था थर्ड मैं की जानेब और चौका जो है वो लेते हुए अपने चौके के साथ स्कोर मजीद आगे बढ़ते हुए स्कोर हो जाएगा दोस्तो इस मैच के अंदर थे इस टीम सिरल को मिल सकती है इस डाउन के ऊपर दोनों टीम के दर्म्यान यहां आपने वर के लिगें लेकर गें बाग एक तबा फिर से आगें क्या शाट पीचे गेंड इस गेंड को लीब किया इस गेंड को बिना किसी चार्ट के जाने दिया वीगर के पास तो करना कुछ यूँ ही होग घ्जा एक नए जो है वो एक करन्स अच्छे बन रहे हैं तो फिर अगर साहुजнов काता है मुश्किलात सांवना सकता है घ्र questa का सानबावह सकता है अज़ाज सिंपल सी बात है चीए अची क्रिक्टेशलाते हुए मैच को आगा बढ़ाए स्कोर बढ़िया है टीम साथ टीम सिर्लंका का यहां पर अब गेन बाज एक दवा फिर से रहेंगे तो यार दोना शो क्या थेस हुए एंपार को ग्रॉस क्या गेन क्या यार कलेंज अगेन दफिक क्या है इस गेन को लक्सार के जानिब मिस फिल्डिंग करते हुए मिड बिकेट के फिल्डर और गेन जाएगे बाउंडरी लाइन के बाहर एक और चौके के लिए लवली पीस ओफ टाइमिंग और प्लेसमेंट बाइक अप्टन कुरुनारत ने जिन्वने इस गेन को फिलिक किया था और बेज दिया था फाइन लेक की जानेब बलके मिड बिकेट की जानेब बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए और चौके के साथ है टीम साउच्पिका जो है वो मुझे दिखाई नहीं दे रही तो फिर यकीनी तो पर टीम सिरिलंका के पास अच्छे चांसे होंगे के वो इस मैच को जीत स तो फिर वैसे भी वह एक पहली ऐसी एशियन टीम बनी थी जिन्होंने साउच्पिका को साउच्पिक अफ्रीका में जाकर ही हराया था टैस्प्रेश सीरीज दा हारी लाल सर महर साथ महुझे वहुझे आपका हारी लाल सर साथ आने के लिए याद रहे दोस्तों के टॉस को जितने के बाद पहले बले बादी करने का फैसला थिया और यह फैसला अब तक बहुत अच्छा साबित होते हुए 24 गिलों के उपर 27 बना दिये हैं टीम सीरे लंका ली काफी तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए टीम सीरे लंका जहां पर अपनी गैन बादी के सिसले को जार देते हुए और हाइट की वजा से यहां परड़ा बस 27 रहेगा टीम सीरे लंका का स्कूर बिना किसी विगट नुक साम पे बिना किसी विगट को लोज किये हुए नाइस को मेंटरी वासे भाई बहुत शुक्रिया आपका आरी लल सर हमारा साथ यूभी देने के लिए आएसे बिसे शिरलंग का यह मैच जो हो दोस्तों जारी साूथ फिका और इंग्लैंड की तीन वन्टै मैच्च की सीर्यज पर हागास होते हुए एक नई सीरिस का जो है वा दोस्तों आगास होते हुए जहां पर गेन बास रहेंगे तयार अपने अपर केली गेम लेकर दोस्तों सीम एंड स्विंग पॉजिशन को दिखाया जा रहा है लुगी दगेदी और स्पात्मला जो के दोनों लगबग एक ही तरह के बॉलर लग रहे हैं बॉडी शेप इंड की लगबग सेन ही लग रही है और यकीनी दोर पर ये अच्छे बॉलर सावित हो सकते हैं पर ये लगबग पॉजिशन पर एक फिल्टर को लाए गया है वाइन लगबग पॉजिशन पर एक फिल्टर मौजूद हैं तीन स्लिप के साथ एक गली के साथ दोनों प्लेयर लाज जावाब और बेहतरी इनकी समकी रनिंग बटना वेकर्स करते हुए दोनों प्लेयर सिंगल के साथ हो जाएगा स्कोर 28 टीम से लंका का बिना किसी बिगट के नुकसांटे कि अच्छी रिगेट चलते हुए इन दोनों टीम के दर में यहां पर 28 होते हुए टीम से लंका का स्कोर बिना किसी बिगट के नुकसांटे का राशर यह दो वर्स का खेल मुकबल होचका अकल को इस सीरियस का दूसरा यानि के पहले टास मैंच का दूसरा दिन्थ होगा और यकीनी तोर पर आज अगर अच्छा गास ले लेती है टीम स्रिलंका तो फिर डगले आने वाले दिनों के अंदर मुश्किलात का सामना हो सकता है साउथ फ्रिका की टीम को अली गेंद अंदर आती हुए गें को रोना रते स्कें को फ्लिक करते हुए लेक्सार की जानिव जो हैं वो कोशाल परेरा अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखे हुए और इसी के साथ 2000 सब्सक्राइबर जो हैं हमारी सेनल के साथ जुरते हुए बहुत बहुत शुक्रियार तमाम दोस्तों का हमार साथ जो है अगर बास तैयार अगली गेंद शाट पीच एंद पढ़न तो हाइट का जो है वो दोस्तों फाइदा उठाते हुए यहां पर लूगी नगे दी अपनी अच्छी हाइट का फाइदा उठाते हुए जहां एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के साथ 28 रहेगा स्कोर बिना किसम की नुकसान पे लवली पीस ओ बॉलिंग अच्छी बेहतरीन किसम की बॉलिंग जहाँ दोस्तों करवाते हुए यह दोदो बॉलर्ज बले ही रंस को लीक किया हो लेकिन जब भी गेंद अच्छी हुई है तो बैक्समेन को थोड़ी मुश्किलात लाजमी तोर पे आई है अड़ाइस रहते हुए स्कोर्टीम सिरलंका बिनांकिसी विगेट की नुकसान पे चारा शर ये चार वर्स का चेलिस मैच के अंदर अब मुकमल होते हुए यहाँ एक दवाप्यर गेंबाज रामदा विगेट तयार तीन स्लिप्स अभी भी ले रखी है और तीन स्लिप के स खाड़ा कट करना चाहते थे पॉइंत की जानेब डी पॉइंत की जानेब लेकिन मिस्टे बैखे इसके येका हुए और इंसाइड़ाइ से ठेकर आई के बाद लोगो दो जो है वो टीम साओथ पृका को स्मय चेंदर रखने में हम किरदा लाक करेगी क्योंकि ये दोनों व्हाङ्यार आउट लास हम करने का सोच रहे थे किम यहाँ पर कहले जिये कि कर दोनों प्लेइर्स के जान से और तेस बैठिंग करते हुए यह अर्लियों टीम साफ्स प्रिका को अंडर पैस्टर लाने की कोशिश में थे और वहां भी कुछ ऐसा ही दोस्तों और और मेंडस के बारे में आपको बताता चलू के ये एक टैलेंटेड बैट्समें थे लेकिन इतनी अच्छी पारिया इनकी जान से नहीं खेली गई हैं इंटरनेशनल क्रिकट के अंदर तो आज इनकी जाने से शायकी इनको या फिर अपने चीफ सेलेक्टर्स को इंप्रेस करने का दिन है क्योंकि मुश्किल दौरा रहने वाला है टीम साथ टीम न्यूजिलैंड के लिए वो बीट के बाद उनका जो है वो ये पहला दौरा है बोल्ड आउट हुए थे बैट्समन और अब मेंडस आते हुए कुशाल मेंडस कुशाल परेरा दोनों कुशाल जो हैं वो 25 साल इन के उमर है 45 मैंचेश खेले हुए है 85 सी दावाइंड हुने बैटिंग की हुए है दोस्तों और सेंथी स्किन के आवरिज है साथ सेंचलियां मना रखी है 1150 मना रखी 196 इनका बैस्ट स्कोर है जो के चिटा गॉंग के भुकाम पर इथे टीम बंगलदेश के खिलाफ अब देखना होगा कि इस टूटल को वो अचीव कर पाएंगे या नहीं इन स्लिप है एक फिल्डर गली की पॉजिशन पर मौजूद ये बाज देख तबा पिट से रहेंगे तयार सामना करेंगे स्केंट का लूंगी दगेदी की स्केंट का नए आने वले वैट्समन को शा पे और डाट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए 28 तीम स्रिलंका का एक विकेट के नुकसान पे बॉस्को नीं किया प्रत्रीम स्रिलंका नहीं ही और टोस को जिटे हुए पहले बाइटिंग करने का फैसला किया अच्छा फैसला था तब तक जब तक कुछ ने अपने कप्तान को लोज नहीं क्या लेकिन यासे ही कप्तान आउट हुए तो फिर सिरलंका की टीम हमें थोड़ा सा स्ट्रोगल करते हुए दिखाई दे रही है आज किस मैच के अंदर अब बता सकते हैं कि आपके हैल से कौन से टीम इस मैच को विन करेगी इस मुतलिक अपनी राय का इसार कर सकते हैं तमाम दोस्त जहां पर अब सेंक्चुरियन के मुकाम से ये एक बेहतरीन मैच चलते हैं उन दोनों टीम इसकदर में आखरी विकेट 22 स्कोर बनाकर कप्तान होने के बाद यकीनी तोर पर सिरिलंका के टीम जो है वो अब कह लीजिए के थोड़ा सा थोड़ा सा जो है वो पीछे चलते हुए यॉरका लेंच अगे इसके इनको ड्राइब किया है लोग उनकी जानिब लेकिन को शाल परेरा के बारे में आपको बता दो दोस्तों कि ये तेज खेलने वाले प्लेयर है और बड़िया क्रिकर खेलते हैं कुशाल परेरा है हमाट साथ अक्साहमद मौजूद है वालीकम असलाम वेलकम ट्रीस लाइफ्ट्रीम लंच हो गया लगबग हो ही गया समझ दीजिए आप क्योंकि हमने जो है वह आज अपना नाश्ता लेट किया था सो दाट्स वाई तो दोस्तों सिट्वेशन को चीओ के अठाइस रहते हुए स्कोर्टीम सिरिलंका का एक विगेट की नुकसान पे चटी अवर का खेली स्मैच के अंदर अब चलते हुए 17 दोस्तों वीडियो को लाइक करते हुए बद बद बश्यों के आपका पैट्स पर आते हुए गेंद को फ्लिक क्या है लेक्साइट के जाने बेक और सिंगल आते हुए क्या माइक की आवास चीखा रही है क्या आपको माइक की आवास चीखा रही है इस दियर एनी प्रॉब्लम हारीजलाल सर इन दिस लाइब स्ट्रीम यू कें टेल मी पहला टास मैच है और पहले टास मैच का पहला दिन इन दोनों टीम्स के दिमानी सोगा जारी है जहां खुशाल मेंडस करने की कोशिश करेंगी अपनी टीम को अगर तो वो बड़े रंज बना लेते हैं दोस्तों तो उनकी टीम भी उनसे खुशाल हो जाएगी लेकिन अगर वो जल्दी आउट हो जाते तो फिर यकिनी तोड़ पर उनकी टीम थोड़ा स्टोगल करते हुए हमें दिखाई देगी कुशाल परीर अचार पर है कुशाल मेंडस ने अब तक कोई रंडे मना अपना खाता खोलने के बिल्कुल पास है यह प्लेर गेंद बाज रहेंगे तयार सामना करेंगे इनका वुशाल मंडेस जो के अपने आपको सैटल डाउम करने की कोशिश कर रही है आएस्था आपने आपको सैटल करेंगे तीन स्लिप एक गली के साथ है वर्दाविकर दाना शो क्या थेज़ हुए अब आपको क्रॉस का गेंड के अच्छा गेंड अंदर की जाने बाई और अंदर के जाने बाते हुए बल्य को मिस करके गई है विकेट के पर क्या हाफ में कि डॉट डिलिवरी के साथ 29 रहते हुए स्कों टीम स्रिलंका एक वेकट के नुकसान पर तो गेन जो हो रही है लगा थार गेन स्विंग होते हुए जिसके बश़ा से बैट्समें थोड़ा सा स्ट्रोगल कर रहे हैं और यकीनी थोर पर रहा स्ट्रोगल जो है वह करते हुए ह के अंदर ये उनको देखना होगा थैंक साथी सर रही सर को जो है वूंसे तो बातचीता आप कर ही लीजिएगा लगा था हारी लाल सर को तो अब याप छोड़ दीए मुझे ये बताएं कि लाइब स्ट्रीन के अंदर आवाज वगरा सब को शीका रहा है क्या उन तीसरा थे कट किया था और बेख दिया था डी पॉइंट बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए एक्ट्रक अबर बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए और इसी जोगी के साथ अब स्कोर मजीद आगे बढ़ते हुए हो जाएगा 37 बलके 33 टीम स्रिलंका का एक विगेट के नुक उशाल मेंडस चार पर मौजूद है तीन गिनों का सामना क्या जो करेंगे इस अबर के लिए इनका सामना बॉलर है तैयार अबर दब विगेट दोरना शुक्या थेज़ों इंपार को क्रॉस का गेंड़ का शाट पीच अगेंड इसके इनको पुल करना चाहते थे बैट्समन लेकिन आखरी लबहे पे अपने फैसले को तब दील क्या और इसके इनको जाने दिया विगेट के पर के पास और डॉट अच्छी बॉलिंग करवाते हुए इस सिपाम लाज जिनकी ये गेंड पढ़ने के बाद हलकी सी ज्यादा बाउंस ले गई और बाउंस ज्यादा होने वाज़ा से बैट्समन के पास कोई मौका नहीं बना के वो इस गेंड को खेल सके बरहल अब स्कोर रहते हुए इस मैच क हमाट साथ शेयर करने के लिए जहां अब 34 स्कोर्टीं सिरलंका एक पिकट नुकसान पे पैट्स पार आते हुए गेंड को स्ट्रेट हिट क्या है स्ट्रेट हिट लवली हिट और गेंड बढ़ते हुए जाएगी लोगन के फिल्डर के बिलकुल पास से बांबरी लाइन के हार एक और चौके के लिए इंप्रेसिव बैटिंग करते हुए यह दोनों बैट्समेंद खासतोर पर कुछाल मेंडस की जाने उसे बड़िया क्रिकट खेल दिया था और बहुत ही खुबसूरत अंदास से खेला फिल्डर दारे के अंदर थे मिडॉन के और उनके बिलकुल से होते हुए जाएगी अगेन बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए और चौके के साथ टीम सिरलंका का स्कोर मजीद आगे बढ़ते हुए तैंथी से एक विकट के नुकसान पे चेक रूंडेट पास रहते हुए टीम साउथ फिका का जो एक बहुत ही अची चीज है उन के बाद इसके इनको करेंगे डिफेंड बैट्समेन आफसाइड के जानिब डॉट टिलेवरी के साथ स्कोर रहते हुए तीस एक विकट के नुकसान पे तो दोस्तों अगर हम देख लेते हैं टीम सिरलंका की प्लेंग लेवन को तो सिरलंका की प्लेंग लेवन कुछ यू रहेगी दनेश चंदीमल इसके बाद आएंगे दनन जाइडी सिल वाएंगी इसके बाद डिक बला आएंगे दोशान शानका वनिंदू हसारंगा सिरलंका के हिसा होंगे आज के इस मैच के लिए जब कि दूसरी जाने अब साफ्ट प्रिका की टीम की दोस्तों अगर हम बात कर लेते तो साफ्ट प्रिका की टीम के अंदर जो है वो एडियन मार्क रम डीन अलगर राइज वेंडर डॉसन फाफ्ट प्लेसिस को इंटिंडी कर टीमा भूमा वियोन मुल्डर के शुमाराज एंडरिश नोच्या लूत्व सिपामला एंड लूंगी नगेदी जो हम इस्टीम का हिस्सा है कि दोस्तों यह रहने वाली हैं दोनों टीम्स की प्लेंग लेवन यहार तीस रहते हुए स्कों टीम सिरलंका एक पेकट के नुकसान पे साथ वेवर के पहली गेंड ऑस्टों के बाहर जाती हुए गेंड को स्लैश आड किया है और गेंड जाएगी वन बाउंस टू बाउंस बाउंडरी लाइन फॉर अनादर फॉर रांज एक और चौका मिलते हुए इस गेंड की उपर लाज जवाब क्रिकेट खेलते हुए कुछाल मेंडस और उचाल मेंडस के साथ ही प्लेयर कुछाल परिरा जिन्होंने चौका दे मारा है वाइंड के फिल्टर के सर के उपर से बाउंडरी लाइन के बाहर चाहके के लिए जाएगी एगेंड और बॉलिंग को काफी हलके में लेते हुए साथ वेमर का खेले और साथ वेमर के अंदर ही टीम सिरिलंका ने जो है वो ब्यालिस रंज जोर दे हैं दोस्तों तो इससे आपको दन अला कर सकते हैं कि इतनी बड लेका इंसाइड आज लेगी और इंसाइड आज लेने के बाद जाएगी अगेंड शॉर्ट शॉर्ट मिट्विकेट की पोजिशन पर मौजीवद फिल्टर के पास शॉर्ट स्क्वेर लग के पोजिशन पर एक फिल्टर को तायनात किया गया है इस इस ब्रो इस अटेस करते हुए दोस्तों और हाशी मामला के साथ लुकवायो नहीं बलके एक और प्लेयर है यार मुझे उनका ना भूल गया है साथ रिका की ही प्लेयर है अप्लिक क्या है इस गेन का लग साट की जानेब चौट लग की पोजिशन पर फिल्टर मौजूद करेंगे फिल्ड डॉ अब तक मुकमल होचका है अजी मैस आफ्रीका में ही खेला जा रहा है और साथ प्रिका के होम गरांड में यह मैच खेला जा रहा है जहां पर अगर देख लेते हैं दोस्तों सौध्रिका और इंग्लाइन वाली सिर्यस को तो वह सीरीज नहीं हो सकी थी नोनों टीम्स के दरम प्रियान ड्यू टू करोना वाइरस इन टीट्वन्टी मैंच इस वे थे लेकिन उसके बाद वो सीरीज इन दोनों टीम्स के दम्यान नहीं हुई थी 42 रहते हुए स्कोर टीम सिरलंका एक पेकर के नुक्साम पे अलिगेंट पार रहा थे हुए इनको फ्लिक किया है लेक्सार की जानिब और फिल्ड रहेंगे माझेट करेंगे फिल्डाट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए अब बैलस्टीम सिरलंका एक पेकर के नुक्साम पे हाशिम से मुझे कोई और बंदा याद आ गया हाशिम भालू को जो है वो मेरा सलाम दीजिए सलाम तो नहीं उसको थोड़ा सा प्यार करिए मेरी द्यान उसी दोस्तों ब्याल इस्टीम स्कोर एक पिकर के नुक्साम पे बिग बैस्ट के मैच करो बिग मैश के मैच भी अच्छी चीज़ है लेकिन मैंने अभी तक नहीं कि वह भी करेंगे हम लेकिन इस मैच के बाद बिग बैस्ट लीग 2020 का सिसला भी जो है वो इस वगत जारी है और बड़िया मैच से सलते हुए बिग बैस्ट के अंदर गेंद बास्ता यार इस सबर के लिए गेंद आस्टों के बाद जाते हैं गेंद बलेका इंसाइड एच लेगी ये गेंद और इंसाइड एच होने के बाद जाएगी फाइनलिक की जाने बाद फिल्टर मौझूद एक रन आएगा इस गिंद की उपर दूसरे के लिए वापिस आएंगे दोनों प्लेयर और दो रूंस के साथ स्कूर हो जाएगा चावाली स्टीम सिर्लंका एक विकट कि लोक सांपी बढ़िया मैं चलते हैं उन दोनों टीम्स के दर्मियान और यार हमने जो है वो बिग बैश लीग को शुरू से कवर नहीं किया होता न असमसे मज़े आ जाने थे बरहल कोई बात नहीं देखते हैं फ्री डेज में उसको भी ट्राइ करेंगे क्योंकि अभी काफी जाद दोस्ते हों विग बैश लीग करने के लिए बैठे हुए तो यकीनी तोर पर अच्छा काम कर रहे हैं मैं जाकर उनके काम में टांग अडाने की कौशिश नहीं करूं तो अच्छी बात है हम इस सीरिस को कवर करेंगे जी तो दोस्तों स्कोर रहते इस एक पेकर के नुटसाम पे साथ हमर्ज का खेल मुकमल होते हुए अब बीबी टाइम है हाँ जी हाँ टाइम तो है वैसे अभी वी तो अधुश खिला जा रहा है शायद आज पंदर्वा मैं शायद पंदर्वा मैं आच जो है वह वह विव्याश लीका जारी है देखते ह है आज सारा दिन इसली को कवर करते हैं तो कल को भी अगर अगर सिच्वेशन इसकी ना बैठ रही तो फिर हम कल को इसको ट्राइब कर लेंगे क्या ख्याल है कंदीमल लाएंगे डिक विल लाएंगे शानका आएंगे हसारंगा विश्वा फर्नेंडो राजी था और कुमारा जो है वो चमारा जो है वो बल्ले बाजी करने के लिए आएंगे सिर्डी वर्सेज मेंब्रों वो में जारी है लोगी नगेदी ने 22 रूंज मनाये थे दोस्तों और माफ के लिए के उपर कप्तान कुरून रतने आउट हुए थे और बालिंग में तब दीली की गई है दोस् की इनकी आवरिज है और अभी शुरुवाती दिन हैं के और यकीनी तोर पर जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो यह अच्छे अंदास से बालिंग कर बाते हुए में दिखाए देंगे रामदा विकेट अपनी बाजी के सिसले को शुरू करेंगे सामना करेंगे कुशाल परे परेरा अब तक अच्छी बल्यवादी करते हुए 17 गिनों के उपर 11 रंस के एक चीनिंग स्केल रखी है कि लंच कर लिया जी नहीं ही लंच जो है वह हमारा हो जाएगा होप सो करेंगे लिए लेकिन फिल्टर दारे के अंदर मौझूद करेंगी फिल्ट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए अब एंटालिस टीम सिरलंका का एक पेकट के नुकसान पे कि नवे माइल्स पर और की स्पीड से करवाएगी एगें थी यहां को शाल मेंडस नॉन स्ट्राइकर एंट पर मौझूद है चेविनों के उपर आठ रंस बना रखे हैं जोगे कुछाल परेला ने गया रंस बनाए हुए है अठारा गिनों का सामना किया जब आप अपना भ बहुत बढ़ी अपील अल्बी डव्यू के लिए कि अमपार का इशारा के बैट्समन रहेंगे नॉट आउट नॉट आउट का इशारा रहेगा अमपार की जानिव से और इसी के साथ अब 45 रहते हैं वे स्कोर टीम सिरलंका का इक विकर की नुकसान पे पता था भाई यही ह हुने वाला है अब आट्स पर आती हुई यह गेंड थी फ्लिक करना चाहते थे बैट्समन इस गेंड को लेक्साट के जाने लेकिन गेंड उनके बले का इंसाइड एज मिस्स करते हुए जाकर ठक्राई है पैट्स से थोड़ी हाई थी यह गेंड जिसके वज़ा से नोड़ अच्छा कनेक्शन था और इस सच्छे कनेक्शन से बरपोर अंदास से फायदा उठाते हुए बैट्समन फ्लिक शॉट खेला गया लेक्साइड के जानिब और गेंड बढ़ते वह जाएगी बांड रिलाइन के बाहर चाहकी के लिए चाहकी के साथ सिरलंका का स्कोर होते अच्छा शॉट फिल्डर दारेक के अंदर करेंगे फिल्ड डॉट डिलिवरी के साथ उन्चास रहेगा स्कोर एक पीकर के लुकसान पे लिए बता दो दोनों की टीम की तो बाई मेरे बता देता हूँ अलिए बास दीपी सवर के बाद यादिके दो गिनों के बाद आपको प्लेंग लेवन के बारे में बता दूगा कि दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प्लेयर खेल रही है पच्छीस दोस्तों वीडियो को लाइक करते हुए बाद बाद शोक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंचान को सब्स्प्राइब करने के लिए तो दोस्तों पहला थास्मेंच और रहा पहले टास्मेंच का पहला दिन जो है विन दोनों टीम्स के दर में अब चलते हुए एंड़िच नोर्च या रांद वीके टेक तवा फिर से दौरते हुए आगें कैस्किन को स्मैश किया है वाप इस बोलर की जाने बाद बड़ा श स्कूर रहते हैं उन्चास्टीम शिरलंका एक विकार की दूकसान पर साथ में बलके आट वेवर का खेल जो है वो इन दोनों टीम्स के दर में इस वखत जारी है आप वेवर का खेल जाहा है दोस्तों इन दोनों टीम्स के दर्मयान चलते हुए बड़े आमाच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के धर्मयान जहां पर साउथ फ्रीका की टीम जो है वो दोस्तों अर्लियाओं एक विकेट को अपने नाम कर चुकी है आउट कि थी अच्छा मपतान को लिए दो असके भाद अच्छा मआँस मिलेगा स्केंघ कियो पर लीथर डिवरी करवाते हुए कम महाल गेंट कर वाते हुए यहां पर आन्रिश नौर च्छ्या एक्स्ट्राभाउस मिला इसकेंट के उपर पंड़ने के बाद यह गयंद जैन वो हलक स्रिलंका एक पर इखटके नुकसान पे लबनी पेस ऑफ बॉलिंग दोस्तों आठ अबर्स का खेल मुकबल होते हुए दोनों टीम्स के अंदर ये प्लेयर शामिल है स्रिलंका के अंदर कुरणा रत्ने कुछाल परेरा कुछाल मेंडस दिनेश चंदुमल चंदीमल दनंजाइ स्रिलंका का हिस्सा है जबके साथ प्रिका की टीम के अंदर एडियन मार्करम, डीन एलगर, वेंडर डॉसन, फाफ्ड प्लेसिस, कुंटन डिकॉक, टीमा बहुमा, वेन, मुल्दर, केशव माराज, एंडरिस नोच्या, लूथू, सिंपामला, एंड लुंगी नगेरी जो ह उशालमेंडस बॉलर है, लुंगी नगेरी, लुंगी नगेरी की एगेंड, शॉटपिच एगेंड, बल्ले को मिस्स करते हुए जाएगी, विगेट के पर के आपने, लबली पीस ओ बॉलिंग, अच्छी बॉलिंग करवाते हुए, यहाँ पर लुंगी नगेरी, जिनकी ए जाएगेंड, शॉटपिच गेंड थी पढ़नी के बाद, हलकी सी उपर की जानी उठी ये गेंड और जाएगी, बल्ले को मिस्स करते हुए विगेट के पर के आप में, पहला टैस मैंच और पहले टैस मैंच का पहला दिन जो है वो इन दोनों टीम्स के दिरम्यान लाइब चलते हुए, जहां पर अब लूंगी नगेदी, एक दवा फेट से रहेंगे, तैया, नगेदी की गेंड ऑस्टन के बाद जाती गेंड, एक दवा फेट से बढ़िया गेंड थी और लगी रहेंगे बैस्मैन, गेंड बले को मिस्स करेगी, एक और डॉट डिलिवरी, अच् स्कोर रहते हुए, इसमैच के अंदर उन्चास टीम सिरलंका का, एक विकट के नुकसान पे एक तेज आगाज है, टीम सिरलंका का और यकीनी तोर पर, वो अपने तेज आगाज को मिन्टेन रखने की कोशिश करेंगे, आज के स्मैच के अंदर जहां, अब उन्चास रहते ह स्कोर को आगे बढ़ाते हुए, पचास पर ले जाएगे टीम सिरलंका एक विकट के नुकसान पे, लूंगी नगे दिवेके टुबिगट बॉलिंग करवाते हैं, और यही उनकी हुपसूर्ती है, कभी गेन को अंदर की जानिब स्विंग करवा देते हैं, और कभी अचानक था हमार साथ मुझूद हैं, वल्कम तो दिस लाइब स्विम, अलियाबास टीपी, हारलाल सर और जो भी दोस जहां का इससे मुझूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका, सब्ताइस दोस जोंए वीडियो को लाइक करते हुए, थैंकी सो मच गाईज पर लाइक इन दिस करते हैं, यह दोनों प्लेयर डौट डलेवरी को सिंगल में कुझवट किया, थैंकी साथ दौट डिलिवरी को सिंगल में प्लेयर Dota डलेवरी को कि सथा यह गैफ एक नुकसान पे हमान मिश्रा ने हमिन कर रखा बाहर बशूक्या है आपका हमाद भाई साथ रहने के लिए और जित्ति दोस्ट जाह गई से मौझू थे हैं वेलकम एविवन तो इस लाइब स्ट्रीप पहला टैस्ट मैंच और पहले टैस्ट मैंच का पहला जो है वो दिन इस वकत जारी है यहां तीन स्लिप के साथ है वर्दा विकेट बॉलर आएगें क्या अच्छा गेंट विकेट विकेट आता हूँ अगेंड इसके इनको डिफेंट कर दिया है लेक साथ की जानेब डॉट डिलिवरी के साथ ही का उन रहते हुए स्कोर टीम सिरलंका का एक विकेट किसान पे यदार नाइक ने हमें जोइन कर रख्या ओडिया का स्कोर बना दिया लंका ने जी जी बिल्कुल ओडियाए की तरह बैटिंग करते हुए टीम लंका अच्छी जो है वह बलेबाजी करते हुए अब दिल कदीर भाई ने हमें जोइन कर रख्याब बहुत सब्सक्राइब करने के साथ कि पामला की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो लेफ्ट हैंडर्स के हिलाफ की का गर्दगी जो है वो अच्छी रही है विकेट विकेट बॉलिंग करवाई गई है बैकफुट पराते हैं इसके इनको स्ट्रेट हिट कर दिया है तो शाल मेंडस के बल्ले से निकला हुआ और और उमड़ा शॉट फिल्डर गैन के बीच रहे हैं लेकिन बिल्कुल बाउंड रिलाइन के बाश jar Tribal mark करेंगे इसके इनको फिल्ड दो रंस पाए È-सके बाइक गोफ्षा से तरफ और साएंगे और पलके इन रंत का इसा और टीम सिरलंका के ज algumas हैं उच्छी एग ए बढ़िया क्रिकेट खेलते हुए दोनों टीम्स जहां पर अब काफी तेज बले बाजी की जा रहे हैं छे की रंडेर के साथ बैटिंग करते हुए टीम सिर्लंका और अर्लियों जो है वो टीम सिर्लंका वाले टीम साथ फ्रिका को अंडर प्रेश्र लाने की कोशिश कर रही है अलेक्रिकल सुजीत में हमें जोइन कर रखाया है डी सिल्वा वल्कम टुदिस लाइफ शेम डी सिल्वा ब्रो आवर यू अस्ट्रेलिया और इंडिया की मैच की बात कर लेते हैं गाइस तो अस्ट्रेलिया की टीम देख सो पीचान वेरंज बनाये आल आउट होगी जबकि से बैटिंग बाइटीम स्रिलंका जीज बिलकुल एक अच्छी बैटिंग का सिसला जारी रखे वो टीम स्रिलंका आज की स्मैच के अंदर जब मुन रहते हो इसको और एक विकट के नुक्सान प्रिक लिए लेक्सार की जानेब बड़ा शॉट खेलना चाहते थे बैसमें इस गेंग की उपर लेकिन नाकाम है इसके इन को गैप में बेगने में बरहल लेक और जो है वाड़ डाट डिलिवरी आंडिस नौच्या जो के टीट्वेंटी के अंदर इन्होंने काफिस दना इंप्रेस किया था हमें आपने देखा होगा कि जब इंडियन प्रीमेर लीग थी तो वहां पर भी अच्छी बॉलिंग करवाएगी थी इनकी जानीव से दसमें वरका खेल चलते हुए चमन रहेगा स्कोर रेक विकट के साम पे दूसरी गेंड लेकर गेंड बास तयार अबर्दा विकेट दॉन अश्रू क्या थेज हुए एंपायर को ग्रॉस क्या गेंड का उस्टों के बार जाता हम अगेंड एक्ट्रा बाउंस मिला है इस गेंड के उपर और गेंड बलने को मिस करते हुए जाएगी विकेट अधर्वाइस थोड़ी सी दिक्कत रह सकती है इम सिरलंका को तो स्कोर जो है दोस्तों रहते हुए चबवन एक प्रिकट के नुकसाम के नोगा शर्याद ओवर्स के बाद यहां अपने अवर की तीस्टी गेंड लेकर बॉलर एक दावा फिर से आगेंड के अच्छा गेंड लबली पीस ओफ बालिंग अग्रेसिव क्रिकट खेलते एक विकट के नुकसामते नौ शर्याद इतीन अवर्स का खेल अब मुकमल हो चुका है लाज जवाब करेंड खेलते हुए दोनों टीम जा जहां पर अब कुशाल मेंडस ने बारार रंज बना रखे चौदा गिनों का सामना किया जो करेंगे इस अबर के लिए इनका सामना एक दवा फिर से बीट हो जाएंगे बैट्समें लवली पीस ओफ बॉलिंग लाज जवाब गेंड बाजी करवाते हुए यहां पर टीम सौट्पिका के बॉलर एंड्रिच नौट्या जिनकी एगेंड शॉट्पिच गेंथी बल्ले को मिस्किया इस गेंदी और आउटसाइ बॉलिंग करनाते हुए टीम सौट्पिका और सिरलंका के बैट्समन उतनी ही तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हुए तेज क्रिकट खेलते हुए टीम सिरलंका वाले तीन स्लिप के साथ अबर दावेकर एक दवा फिर बालर आगेंगे इस गेंड को स्रेट हिट कर दिया है औ और क्याच आउट हो जाएंगे यहां पर प्लेयर एक और दचका लगते हुए टीम सिरलंका को आश्रंग के बाहर जाती हुए गेंड थी और इस गेंड को बैट्समन फुल करना चाहते थे लेक साथ के जानेब स्ट्रेट खेलना चाहिए था इस गेंड को लेकिन खराब खेलनी चाहिए थी लंबी क्रिकेट जो है उनको खेलनी चाहिए थी लेकिन उनकी जानुप से अचानक से खराब शॉट खेला गया और राब शॉट का नुकसान उनको होते हुए यहां रिकेट के लोज कर देंगे को शाल मेंडस नोच्या की गेंड पर नगेदी किया तो कै जानुप से जानुप से फिफ्टी फोर न लॉस्ट विगेट्स वसीम खालीद भाई बोलते हुए हाई हलो ब्रो वेल्कम तो इस लाइश्ट्रिंग तो क्रिया आपका भी साथ परहने के लिए और अब देश चंदीमल जो है वो दोस्तों बैटिंग करने के लिए आएंगे सिरलंका का अगाज तो एक अच्छा अगाज है तेज अगाज है लेकिन वो विकेट्स को दूस्ट कर रहे हैं और यकीनी तो पर जैसे-जैसे विकेट गिरेगी वैसे-वैसे ही प्रेशर जो हो मौजूद है हाशी मामला वन अफ माइफ माइफ फेवरेट क्रिक्टर हाशी मामला जो है वो दोस्तों को मेंटरी के फ्राइज सरन्याम देते हुए आज जहां पर एंडिक्स नौच्या की ये गें थी शॉट्पिच ये गें थी पुल करना चाहते थे बैट्स में इस गें को लेक्साइड की जाने लेकिन बले का फूपरी किनारा लेने के बाद गेंडी विकेट कीपर के हाथ फिल्टर के हाथ में जो मौजूद थे मिड़न की पॉजिशन पर लुंगी दगेरी का एक असान सा एक असान सा कैच हमजा आलम भाई ने हमें जवाइन करका है हलार और वेलकम तुदिस लाइव स्ट्रीम हमजा आलम बद शुक्रिया भाई आपका भी साथ आने के लिए और जो दोस्त जहां का इस से मावजू थे है वालकम वालकम एवर्यों तो इस लाइव स्ट्रीम तो रहते हुए स्कोर टीम सिर लंका दो विकेट के नुक्सांत में विनेश चंदी मल जो हैं वो दोस्तों बल्ले बाजी करने के लिए आते हुए एक ताली स्कीन के आबरिज है अठावन मैच्स के लिए हुए है एक सो सब्सक्राइब बनाया था और जाते हैं बढ़िया गेंड एक्स्ट्रा बाउंस लेते हुए गेंड बल्ले के बिल्कुल पास से घुजरते हुए जाएगी विकेट के पर के हाथ में 140 की पेस के साथ करवाएगी ये गेंट थी बाउंस काफी ज्यादा है इनकी गेंड के किया और अब कुशाल मौजूद है कुशाल परेरा जिन्होंने 16 रंज बना रखे हैं 24 के लोगा सामना किया है जबके दिनीश चंदीमल ने अब तक को यह रंदी मना एक गेंड का सामना जो है वो कर रखा है डिसिल्वा डिकविल्ला शानका यह तीनों की तीनों प्लेयर अच्छे बैट्समेन है और आप बॉलिंग में तब्दीली की गई है मेडियम फास्ट बॉलर वियान मुल्दर को जो है वो दोस्तों मुल्दिर को जो है वो बॉलिंग के लिए लाए गया है बाइस साल इनकी चाहते ते कुश्याल लेकिन रहेंगे लगी नाकाम रहेंगे बल्ले को मिस्करते होई जाएगी अगेन लगता है कि शिरलंका वाले अपनी लंका प्रीमियर लीग को अभी तक नहीं बुले लंका प्रीमियर लीग का एक तताम अप से कुछी दिन पहले हुआ था दोस्तों ती लंका प्रिमिर लीग के अंदर और उसी ब्रैंड फ्रिकेट जो अखेल लिकी कोशिच कर यह टास मैच के अंदर टीम से लंका वाली यह बंडे खेल रहे हैं कि आज जी बिल्कुल बंडे नहीं बलके इनका बस चले तो यह टीट्वंटी मैच कर दें क्योंके लंका प्रीम कि इससे पहले ज्यादा था चेका रंडेल था इससे पहले लेकिन अब जोह वह वह विकेट गिरी है तो घ्रीले की वजया से अड़ थोड़ा सा थोड़ा सा जो है वह डाउन हुआ है जा आपको बताता च्लूंगे तीम क्या होए है टीम शिरलंका ने टीटन लीग है यह ल लिग जो है वो नहीं चल रही ही लेकिन स्रिलंका के प्लेयर जो हम इसस को ऐसा ही प्रेटेंड कर रही है एदावा फेर बादर आए गें क्या संग के बाद जाता हम अगें राइब कर दिया स्गें को एक्ट्रा कवर की जाने बडोल की म्यूजिक इस विदा सेलों विल्कम टि लिग बिकाज दा प्रीमेर लीग बाज आटी ट्वंटी लीग अगर दिस इस अटेस्ट मैच तो दैट्स वाइब करेंगे बल्ले का बाहरी का नरा मिस करते हैं जाएगी विकेट की पर क्यात में इंका एरादा है तीन दिन में टेस्ट मैच खतम करने का जी जी बिल्कुल ऐसा ही है और होगा भी ऐसा है उना थाली का एक अच्छे प्लेयर है इसा गोड़ बैट्स मैं बटन को खिलाया नहीं गया पेस देखिए अन्रिस नोर्चिया की पेस जो है वह 145-144 की पेस के साथ लगातार बड़िया बॉलिंग करवाते हुए अन्रिस नोर्चिया जहां पर अब स्कोर रहते हुए चबबंड़ विगट के दुकसान पर एक दबाप फिर बॉलर आएगे इंका स्मेश करना चाहते थे बैट्समान और एक और विगट गिरते हुए टीम सिरलंका की खराप ग्रिगट खेलते हुए टीम सिरलंका वाले खराप शोट रॉय किया गया था एक शुरा कवर की जाने बैट्समैन इसके इनको कट करना चाहते थे लेकिन कोई मौका नहीं मना पैट्समैन के पास के वो इसके इनको खेल सके और गेंद उनके बले का बाहरी के नरा लेते हुए जाएगी विगट के फरकियात में और इस तरह टीम सिरलंका अपनी तीस कर दिया है कि अच्छी बात है लोग बोर नहीं होंगे अरे भाई मैस के अंदर कुछ देखने को मिलेगा तो लोग बोर होंगे ना अगर विगट से गिरते जाएंगे तो यह एक अच्छी चीज तो नहीं रहेगी फिर सिरलंका वर्स साथ रिका डिगाउक वर्ट सेज करु तो आप साथ की टीम एक और कलोज करते हुए अब भी अब भी क्या वाइस सबको सही आ रही है वह सबको ठीक आ रही है या फिर वाइस के अंदर कोई भी प्रॉब्लम है आप मुझे मुझे बता सकते हैं ताकि हम वहिस के मसलिय को ठीकरें 37 दोस्ट जो है वो हमारा 50 का है अब देखना होगा कि आप तमाम दोस्ट मिल कर रहे हैं पचास लाइक्स को में कबल कर पाएंगे या फिर नहीं बहुत ही कीमती वक्त जो है मैंने विस्ट कर दिया मैश से पहले अगर आदा गैंटा हम लाइप पहले आ जाते तो कस्म से काफी फर्क पड़ जाता है इस चीज़ का वीवर का लेकिन मैं बाहिर था और बाहिर आने में थोड़ी देर हो गई तो मुन रहते हैं इसको टीम स्रि इसके उपर आल्रेडी मौझूद है और अनिमल के साथ अगर हम बात कर लेते हैं गाईज ने आने मेले प्लेयर की तो वो भी अब क्रूस का रोख करते हुए विकेट गिरी तो मैच रोमांचिक होगा जी नहीं मैच जो है वो रोमांचिक नहीं होगा बलके मैच वन साइडिड हो जाएगा क्योंके टीम साथ फिका जो है वो येकाची टीम है और अपनी होम कंडिशन में खेल रही है तो यकीनी तोर पर साथ फिका की टीम इस मैच को इजी अंदास से जीट सकती है अगर लगातार विकेट्स वगारा गिरती है आप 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 वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा लोग कर लें तो फिर आपको मेरी आवाज शवाज जो है बिल्कुल ठीक आगी कि दोस्तों स्कूर हो जाएगा चबवन टीम लिगट के नुकसान पे बैट बेट टैस्स नमबर वन जो है वह इन दोनों टीम्स के दरमयान जारी है जहां पर आज टॉस को इन करने का फैसला क्या टीम सिरलंका ने जिसका इनका ये फैसला इतना अच्छा सावित नहीं हुआ तीन विगट को उन्होंने लूज कर दिया है आते ही सिरलंका की टीम जो है वो तीन विगट को लूज करते हुए जहां पर अब मुश्किलात का शिकार है टीम सिरलंका देखना होगा कितने रंज बना पाएगी आज किस मैच के अंदर पहली विगट गिरी थी दोस्तों आज बहुत ही खराब गेलते हुए जो है बड़ा शौट खेलने के चकर में लूज की वह विकट जहां पर अब बले बाज़े करने के लिए याद होगा दोस्तों इस प्लेयर के बारे में आपको कि यह वही प्लेयर है जोने पाकिस्तान के खिलाफ सिरलंका की टीम पाकिस्तान मे जारी था और वहाँ पर सेंचरी लगाई थी इस प्लेयर में अधिकेंट पर आदिए बड़ी अपील हो सकती थी लेकिन अंपायर का इसारा के बैट्स पन रहींगे नौट आउट इसी बैचब बन रहते हुए स्कोर तीम विकेट के नुकसान पे वही लाइव कर रहा है यह है मैच अच्छा ऐसा है क्या जी बिलकुल साउथ प्रिका की टीम को इतनी जाला मेहनत भी नहीं करनी पड़ रही है और प्लेयर खुद बाखुद आउट हो रहे हैं देख विल्ला इसके बाद आएंगे दोस्तों शानका इसके बाद आएंगे हसारंग आएंगे विश्वा के तमाम प्लेयर जो हैं इसके बाद वल्ले बाजी करने के लिए आएंगे और इनके ऊपर चीजे डिपेंड करेंगी किस परकार से किस संदा से अपनी टीम को आगे लेकर बढ़ते हैं यह तमाम के तमाम प्लेयर जहां पर अब रहते हुए स्कोटिंग स्रिलंका तीन भी कर जारी रखेंगे आई पाक्स्तानी बॉलर्स की पेस जो है बसे मुझे काफी कम दिखाई दी 140 के असपास तमाम के तमाम पेसर जो हैं वो बॉलिंग कर वा रहे थे पाक्सान के आट्स पर आती वीगें को फ्लिक किया है लेक्सार की जानेब मिट बिकेट की दिशा में फिल्टर मौजूद करेंगे फिलिड और डॉट डिलिवरी के साथ चाहँ रहेगा स्कोर टीम स्रिलंका का तीन भीकेट के नुक्साम पे कि फिफ्टी फोर उन्द लॉस अफ्री बिकेट्स ग्यार आशरीय कवर्स का खेली स्मेंच के अंदर मुकमत होते हुए तरंट रंडेट पांच के आज पास चल रहा है टीम साउथ विका का अभी भी एक अच्छा कंट्र रंट रंडेट जों में टीन किया हुए टीम इस किलोमीटर पर और की स्पीर से करवाएगी अगें थी और शॉन पॉलेक जेपी डुमनी जो है वो और सासाथ मुकाया नटीनी यह तीनों प्लेयर जो है वो कमेंटरी के फराज दसर अन्याम देते हुए कि कमेंटरी बॉक्स में महुद है यह तीनों की तीनों प्लेयर्स जहां चमवन रहते हैं वो स्कोर टीम सिरलंका का तीन बिकेट के नुकसान पे ग्यारा शर या दो वर्स के बाद बॉलर है तयार तीन स्लिप के साथ हाती हुए गेंटर के नीचे पीछे जाते हुए और गेंटर की रफतार फिल्डर की रफतार चे कहीं ज्यादा चौका मिल काना खान ने हमें जोइन करके बाद बहुत शुक्रिया आपका भी काना खान साथ आने के लिए एक्स रॉक अबर के जाने भी इसके इनको ड्राइब कर दिया था और चौके के साथ स्कोर जाते हुए अब टावन तीन बिकेट के नुकसान पे टीम सिरलंका बार मेंबर का ख जो है वो इन दोनों टीम्स के दरमें जारी जहां पाकिसान की टीम आज 222 रूंद बना सकी तीन बिकेट के नुकसान थे और उनके पहले दिन का खेल मुकमल हो चुका है यहां पर इस वगहता है टीम साथ प्रिका और टीम सिरलंका के दरमें यह मैच जारी है और साथ प्रिका की टीम टीम विकेट्स को अपने नाम कर चुकी है अच्छी नपितुली बॉलिंग करवाए जा रही है इन साथ प्रिका की जान से बलके यह कहना दुरूस नहीं होगा के टीम साथ प्रिका जो है टीम सिरलंका जो है वो को लिव किया है जाने दिया है विकेट कीपर के पास एक और डाट टिलेवरी लवल्ली पीस ओफ बॉलिंग डिस्प्लेइब सब्सक्राइब अकेली अकानमे की स्पीड के साथ जो है वह दोस्तों बॉलिंग करवाते हुए इकानमे माइल्स पर और की स्पीड से बॉलिंग करवाते हुए जो के लगबग 140-147 की पेस्ट बनती है 58 रहते हुए टीम सिरलंका का स्कोर थीम विकेट को नुकसान पे बार में वरके आखी गेंड लेकर बॉलर एक तबा फिर से आये गेंड कि आच्छा गेंड बले को मिस्स करते हुए जाएगी ये गेंड विकेट के वरके हाथ पे क्या चाओ ठोते होते बाल बाल बचेंगी ये फ्लेयर जहां अच्छी गेंड थी विकेट आती हुई ये गेंड थी और पढ़ने के बाद हलकी सी बाहर की जाने स्विंग हुई इगेंड पहली विकेट जो है भौध है इस के स्कोर पर गिरी थी दूसरे विकेट जो है तो जहां पर फॉल आफ विकेट से राफी ज्यादा होज की अब टीम स्रिलंका की तीन विकेट सो है वो अब तक गिर चुकी है टीम स्रिलंका की जहां तावन रहते हो इस पर शॉट पिछे गेंद और इस शॉट पिछ गेंद को किया है डिफेंड शॉट कवर की जाने टाट के साथ स्कोर रहेगा अठावन टीम स्रिलंका का तीन विकेट के नुकसान पे लोस्तों कल को हो गया पाक्सान और पाक्सान और न्यूजी लैंड के दर्मयान दोस्रा दिन और दोस्रा दिन का एल जो है वो सुबो के वक्त शुरू हो जाएगा तीन बजे के आस-पास दूस और डॉट डिलिवरी बड़ी आगे इन थी बन्यकों मिस्करते हो जाएगी विकेट कीपर के आप में और इसी डॉट डिलिवरी के साथ अब स्कोर रहते वह तावन टीम स्रिलंका तीन विकेट के नुकसान पे बीग-बैस लीग-बैस लीग वहां पर शद्नी और मेलबरन जारी है ल गेन लग्षम का पर सान थो इसको sudah डिर्लीबरी थी यह थैंक्यू सो मज़ गाइज फोर शुएंग हेर जहां पर अब को रहते हुए थावन टीम सिर्लंका का तीम विकेट के नुक्सान पे तेर में अबर की चौथी गेन लेकर गेन बाज एक तबा फेरा वर्दा विकेट रहेंगे तयार दो स्लिप लेगी हैं अब एक स्लिप को हटा दिया गया है और इस अब के लिए पैट्स पर आती हुए गेन को फ्लिक किया है अब जाने चौके के लिए इस गेंड को और चौके के साथ हो जाएगा स्कूर बास टीम सिर्लंका का तीम विकेट के नुक्सान पे तेर वियर का के ला अब जो है वो जारी रहते हुए तेर्वी अबर का खेल जाहाँ दोनों टीम के दरमान इस वागा चलते हुए यहाँ बास टाथ है स्कूर तीम विकेट के नुक्सान पे अले गेंड आस्टों के बाहर जाते विकेंड इस गेंड इस गेंड को किया है डिफेंट शॉट एक्स्टा कवर की जाने डॉट लंका का तीम विकेट के नुक्सान पे अले सिल्वा ने चार रंज बना रखे हैं और लंका के बैटिंग कार्ट को अगर हम देख लेते हैं कुरण नरत ने 22 बना कर आउट हो गे थे को कुछाल परेरा भी आज जल्दी आउट होगे कुछाल मेंडस जो हैं वो दोस्तों इसके इंग को बैक फूट पड़ाते हुए पंच कर दिया है जोट एक्स्ट्रों कबर की जाने इंब फिल्डर दारे के अंदर मौजूद करेंगे फिल्डर डिलिवरी के साथ हो रहेगा 63 टीम सिरिलंका का तीम विकेट के नुक्सान पे कि यहां चंडिमल ने चार रंज बना रखेड़ी सिल्वा ने पांच रंज बना हुए है और रंडेट जो है वो टीम सिरिलंका का काफी इंप्रेसिव है 14 या 85 का रंज रेट है लेकिन उनको यह चीज समय नहीं होगी कि यह टेस्ट मैच है ना के बंडे मैच है थोड़ा समल कर खेलेंगे तो उनके लिए चीज अच्छी रही है अदरवाइस विकेट्स को लोज करेंगे और विकेट्स को अगर वो लोज करेंगे दोस्तों फिर इतना उनके लिए मुश्किल रहेगा तो एक लंबा मैच होता है लंबा चलता ही यह मैच और आपको अपनी विकेट्स को बचाना होता है आपको आखरी अवर्स के अंदर आखरी दिनों के अंदर इस मैच को लेकर जाना पड़ता है लेकिन अभी तक सिरलंका की जान से पुर्ण सत्रइधान विचे खाल ञत्व अरय लगडों व्icus पे ईद्यूंन को को ने सब्ट में रहेएं सब्सक्राइग कर रहे हैं करने। आप दोस्तों का और वेलकम है आप दोस्तों का हमारे साथ रहने के लिए शुक्रिया है तामाम दोस्तों का आप सों के बात जाते हैं शॉट पिच गेन को किया है डीफेंड तो शॉंदा तरे शट रहा थे विसकोटीम सिरलंका तीन विकट के नुकसां पे तो शॉट पिचे गेन दोस्तों के बाहर जाती हुए गेन को डिफेंड क्या है फिल्ड अप महजूद करेंगे फिल्ड डॉट डिलिवरी के साथ स्कूर रहते हुए अब इस मैंच के अंदर तरे सटीम सिरलंका का तीम विकट के नुकसां पे स्रिलंका की कोच करते हुए और सिरलंका की टीम की गलतियां जहां वह दोस्तों नोट करते हुए उसके बाद उनको बताना भी है कि आपने यहां पर अच्छा नहीं खेला यॉर कर लेंजर गयं पराएगी येंचा है इसे गयं को फइल में लेक जाएगा और एन जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी कंटर्व एक यर चौकी के साहथा स्कूर हो जाएगा वह बाढ़ी स्कूर्लां के इसमैक लिए बेजिया चौके के लिए बांड़ी लाइन के बाहर और चौके के साथ स्कूर हो जाएगा अब इस मैच के अंदर सर्ट सर्ट टीम सिर्लंका का तीम लिगट के नुकसान पे अब जो काम उनको करना है दोस्तों वो यही करना है कि उनको विगट को बचाना है और विगट को बचाते हुए अपने टीम को आगे लेकर भढ़ना होगा अन्बलीविबल स्टाट्स आपको बता देता हुँ दोस्तों के 97% दोस्त जो है वो ऐसी हैं जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इसी बीच विगट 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 आथे विगट इनको ड्राइब किया है लॉग ऑन की जाने बड़ा शॉट खेलना चाहते अंदर मुकमल होते हुए अन्मूल देग पर सिंग भाई हमार साथ मुझने बहुत दो शुक्रिया आपका अन्मूल भाई वस्ला दावी करने के लिए सब्सक्राइब के लिगट नुक्सान पे एरा शर्या पांच अवर्स का खेल मुकमल होचका है और आखरी गिन लेकर एंड़िस नौर्च एक तवा फिर से आगें क्या उस तॉप ऑफ स्ट्रूंप जो है वो बाहर तॉप आफ दी ऑफ स्ट्रूंप के उपर से निकलते अगर हम रिकॉर्ड के बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के तो प्राउट फ्रीका की टीम ने जो है वो 14 मैच इसको जीत रखा है जबके साथ इसरलंका की टीम दे नो मैच इसको विंद कर रखा है इस ग्राउड के ऊपर टीम सिरलंका दे एक भी मैच जो है वो अब तक विंद नहीं क्या पैट पर आती हुए इनको फ्लिक किया है लेक्सार की जानिब एक और अच्छी गेंद एक और डॉट डिलेवरी और एक और डॉट डिलेवरी के साथ तोर जो है वो रहते हुए सत्तर टीम सिरलंका तीन विगेट के नुप सामना पे जौदा शर्य एक वर्स का खेलिस मैच के अंदर अब मुकमन होते हुए इसलवा ने बनाए है 12 रंज, 12 गेंदों का सामना किया है चन्दिवल ने बनाए है 4 रंज और उन्होंने किया है 9 गेंदों का सामना लेक्ट मुल्दर ने अब तक 5 रंज देते हुए एक विगेट को पने नाम किया है बड़ी आरला जवाब किसम की जो है वो गेन बाद लिगरवाते हुए टीम साउथ प्रिका और सिरलंका की टीम भी काफी तेज़ खेल रही है पांच की रंडेट के साथ खेलते हुए टीम सिरलंका आज के समयच के अंदर बरहलों ने विगेट्स को लूज कर दिया है तो ये चीज़न के लिए अच्छी बात नहीं है अंदर आते हुए गेंट को फिक्या है लेक्सार की जाने बाद मोड़ा है लेक्सार के जाने बैकवर्स को लेकी पाजिशन पर फिल्टर माजूद लेकिन मिस्विल्डिंग करते हुए सिंगल आएगी सिंगल के साथ ही कतर रहते है स्कूर टीम स्रिलंका का तीन विकेट के नुकसांपे 14 आशार या दो वर्स का खेल इस मैंच के अंदर अब मुकमन होते हुए अच्छार टेस्ट में जो है दोस्तों इन दोनों टीम्स के दर्में जारी है अच्छार टीम स्रिलंका तीन विकेट को नुकसांपे 14 आशार या दो वर्स के बाद दो स्लिप एक गली के साथ अवर दा विकेट बॉलर तयार दौना शुक्या तेस हुए अमपार को क्रोस के अगेन के आलसंग के बाहर जाता हुए गेन लवली डिलिवरी बीट हो जाएंगे बैक्समेन और गेन जाएगी बल्ले को मिस करते हुए विकेट के पर क्याथ में और इसी डौट डिलिवरी के साथ अब जो है वो स्कूर रहते हुए एक अत्तर तीन विकेट के नुकसान पे लवली पीस ओफ बॉलिंग वाट अलवली डिलिवरी बाई मुल्दर और अच्छी गेन थी पढ़ने के बाद हलकी सी बाहर की जान में निकली ये गेंद और बल्ले को मिस करते हुए जाएगी विकेट के पर के हाथ में डौट डिलिवरी के साथ ही करता रहते हुए स्कूर इम सिरलंका का तीम विकेट के नुकसान पे 14 शर्य यतीन वर से लिए ये गेन भी बिल्कुल सेम डिलिवरी थी और बिल्कुल सेम अंदास एगेन बल्ले को मिस करते हुए जाएगी विकेट के पर के हाथ में और अब स्कूर रहते हुए एक अधर टीम सिरलंका का तीन विकेट के नुकसान पे 14 शर्य चार आवर्स का खेल इस मैच के अं स्कूर रहेगा अब 71 विकेट के नुकसान पे 15 विकेट के नुकसान पे 15 विकेट के अंदर आप चलते हुए अंदर में अवर का खेल जाएब दोस्तों इन दोनों टीम्स के दरमयान आप चलते हुए जहां पर चंदी मल चार पर मॉद्यों ने डी सिल्वा ने तेरा रंज बना रखे हैं गुल्दर अपनी गेंद बादी इस दिसले अगर रखे के जारी अपने अवर केरी गेंद लेकर अवर दाविकेट एक दावा फिट से आगेंद के अंदर आता हुए गेंद अपील हो सकती थी पाकिस्तान और टीम न्यूजीलेंड के दम्यान टेस्ट मैच का इखताम हो गया थाज लोग गी नगेधी पांच अवरस के अंदर उन्नी स्रुण्ज देते हुए एक बिकट कर अपने नाम किया अब बढ़िया क्रिकट जो है वो चलते हुए इंद दोनों टीम्स के दरम्यान कि दोषतो जो जी दैख भी आ और गेंडेन को केलने में का यह कि दिक्कत आ रही है टीम सिरिलंका के प्लेयर्स को बले ही Uh अच्छा हो लेकिन उन्होंने तीन कर दिया का तरकैस को पर पाकृस्तान-ंच बनाया था अच्छोन схण दी कोईन कहा ना पता कड़के पर के पास से को डॉट डिलेवरी तो इजी पीजी अंदा से मैच आगे बढ़ते हुए इन दोनों टीम्स के दर्म्याद साउथ तुरी का बर्शी सिर्लंका जहां अब पहले शेशन का खेल जारी है और पहले शेशन के इन दर एग गेंट का वक्ष जो हैं वह दोस्तों भोशच्छ चुका है अर्लिया ओन अंडर पैशर लाया था टीम साउथ प्रिका को लेकिन उसके बाद उसके बाद साउथ प्रिका की टीम ने बड़िया कमबाक किया इसे इसी बीच पैट्स पर आते हुए गेंगे इनको फ्लिक करना चाहते थे बले बाद स्लेक्स साइट की जाने बेक और डॉट लवली पीस ओफ बॉलिंग अच्छी गेंद बादी करवाते हुए टीम साउथ फ्रिका की ये बॉलर सोल वेवर का खेल जाहा है वो दोस्तों अब चलते हुए इसल्वा तेरा परभवजूध है चंदीमल ने चार रंज बना रखे तेरा गेंदों का सामना किया एंड्रिस नौर्च याने 15 रंज जो है वो देते हुए एक विकेट को अब तक अपने नाम कर रखा है और क्या जो है वो अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखे हुए दोर ना शुक्या तेस हुए एंपार को ग्रॉस का गेंड़ कर दिया है पुल कर दिया है इस गेंड को लेक्सार की जानिब गैप में फिल्टर गेंड के पीछे जाते हुए एक रंद मिलेगा दूसरे के ल और इस अच्छी गेंड को उतने ही अच्छी अंदाज से पुल किया था लेक्सार की जाने एक्स्टा का पर की जाने लेकिन गेंड उनके बले के इंसाइड आच को इसकरते हुए जाए कि विकेट के पर के आप पे और रशी डॉट डिलिवरी के सास्कोर रहते हुए थे हैं तर टीम सिरलंका का तीम विकेट की दूकसान पे सोल वेबर का खेल जाब चलते हुए आज के स्माच के अंदर बढ़िया गेंड थी उम्दा गेंड थी इन स्विंग हुई एगेंड और ड्राइब करना चाहते थे दिन जाए दिशिल्वा अपने विकेट के अंदर ही खड़े रहा कर इसके इन को एक्ष्वा कवर की जाने लेकिन बीट हुए ये बैस्मैंग एक कि 150 की स्पीर्स के साथ कर्वाए गी ये गेंड थी और वसी पेस के साथ बाँडरी लाइन के बाहर बे दिया जिस पेस के साथ हाई थी एक अज़िय्वा के साथ हो जाएगा स्टैम लूजिलांड का सिरलंका कमाफ के लिगा तीम नुगसान पे 16 अवर्स का मुकमल होते इसको टीम सिर्लंका का तीन विकट के नुकसान पे 16 अवर्स का खेला मुकमल होते हुए जहां सतन रेवर की पहली गेंद लेकर बॉलर जो है वो दोस्तों रहेंगे तयार स्पिन बॉलर को अभी तक ट्राइन नहीं किया गया पहला सेशन है तो इसलिए ही स्पिन बॉलर हो जो है वो अब तक ट्राइन नहीं किया गया केशम माराज जो है वो इस टीम के अंदर आज इस स्पिन बॉलर जो है वो पार्टी स्पीट कर रहे हैं दोस्तों जहां पर अब 37 रहते हैं वो इसको टीम सिरलंका का टीम विगट के नुकसाम पे बॉलिंग के लिए मुल्दर तैयार अपने अवर की पहली गेन लेकर अवर्दा विगट हाई गेन के अंदर आता हम अगेन बहुत बढ़ी अपील लेकिन अमपार की जानिव से नौट आउट का इशारा दिया जाएगा अब देखना होगा के टीम साउट स्ट्री का रिविउ लेती है या नहीं आपको ये भी बताता चलू दोस्तों के यहां पर बैटसमें इस गिन को लीव किया है और जब भी बैटसमें को लीव करें तो फिर गेन चाही ही उसका इमपाटव विट्रो के बाहिर ही क्यों ना हो बैटसमन को आउट ही करार दिया जाता है लेकिन हाइड थोड़ी से ज्य तो में भी चांसिस बन जाते हैं अगर अंपायर आउट का सिगनल देते तो फिर तीम स्रिलंका वाले रिवियू ले सकते थे अंदर आते वी गेंद को फ्लिक करना चाहते थे बैसमें लेक्साइड के जाने बले का इंसाइड आइच लिए है इस गेंद ने और इंसाइड आइ कि अन्मोल बाइंडिया से हमार साथ जुड़े हुए है साथ हमारे लगातार और जो दोस्ट जहां का इसे माजूद है वेलकम वेलकम एवर्यवन तो इस लाइव स्ट रहते हुए टीम स्रिलंका का स्कूर तीम मिखेट का नुकसान पे सतर वियावर का खेल चलते हुए जहां मुल दर के लिगांद आस्टों के बाढ़ जाते हुए गेंद और एक दवा फिट से बीट होगे बैसमें लवली पीस ओ बालिंग जितनी तारिफ करें बालर के उतनी ही कम है जहां ये गेंद शॉट पिच गेंद थी और इस गेंद को बैसमें डिफेंड करना चाहते थे लेकिन नाकाम रहेंगे डॉट डिलिवरी के साथ 77 रहते हुए स्कूर तीन विकेट का नुकसान पे हां जी भाई हां जी हां जी हां बाड़िया मैं चलते हुए दोनों टीम्स के धर्म्यान जहां पर अब सिच्वेशन जो है वह कुछ यूँ है गाइस के 77 रहते हुए स्कूर तीम विकेट के नुकसान पे जी ठीक हो गया तो बिल्कुल भी नहीं आ रहे थे तो अच्छा पिया चलिए फिर कभी से तो 77 रहते हुए स्कूर तीम विकेट के नुकसान पे अगर कोई भी रन इस सवर के अंदर नहीं आते है बॉलर तयार उल्डर केरी गेंड अंदर आते हुए गेंड अच्छी लगातार बेहतरीन किसम की बॉलिंग करवाते हुए साफ्ट प्रीका के ये प्लेयर्स पंडे के बाद हलकी से अंदर की जाने बाई ये गेंड थी और बल्ले को मिस्ट करते हुए जाकर पैट से टिक्राई हाइड थोड़ी ज्यादा है गेंड की जिसके वाज़ा से टीम साफ्ट प्रीका वाले ना तो अपील कर रहे हैं और ना ही रिव्यू लिया जा रहा है ट टीम सिरलंका वाले जो है वो साड़े तीन सो की उपर रंज बना सकते हैं अगर ऐसा हो जाता है तो यह बहुत यची चीज़ होगी पैट को मिस्करते हो जाएगी अगेंड वही गेट के पर के हाथ एक और डॉट डिलेवरी चंदीमल चार पर मौझूद है दोस्तों और चंदीमल के साथ दनन जाएडी सिल्वा ने 19 रंज बना रखें 19 के दोंगा सामना क्या है एक ही गेंड को दो जानब स्विंग कर रहे है ये बॉलर और जिसके वज़ा से बैट्समन को कुछ भी समय नहीं आ रहा है कि वो किस संदा से खेलेंगेंगो सब्सक्राइब तर रहते हैं स्कोर टीम स्रिलंका तीन बिक्ट के नुक्साम पे सथर्वेवर की आखरी गेंड आफ्स्टों के बाए जाते हुए इसके इंग को लिव किया है मेरा नवर को मुकमल करते हैं वे टीम स्थाफ्ट पीका के ये बॉलर मुलदर और इसी के साथ अब 77 रहते हैं स्कोर टीम स्रिलंका का तीन बिक्ट के नुक्साम पे 17 वर्स के बाद जिब्राइल इंसारी इस विदास अलएंड वेल्कम टुदी स्लाइश्ट्रीम एज वेल शुक्रिया आपका में साथ रहने के लिए तो दोस्तों आदे गंटी का सेशन जो है वो अब हुना बाकी है 37 वर्स की पार्टनर्शिब लगाते हुए दोनों प्लेयर जहां चंदीमल ने एक चौका लगा रखा है और डिस सिल्वा ने उन्नीस वर्स मना रखे है उन्नीस के लो की उपर पीन चौके लगा रखे है अब तक दिन जाए डिसल्वा ने बड़िया बल्ले बाजी करते हुए धनन जाएडी सिल्वा यहां अगली गेन लेकर एंवेच नौश्या आवर दा विकेट हाए गेन के अच्छा गेन स्विंग होते हुए गेन गोडलन की गेन थी जैसे ही गेन ने ठपागा या ठपागा देके बाद बाहर की जानिम निकल करती है अच्छी बॉलिंग जो है वो करवाते हुए लगातार टीम साउथ फ्रीका रिच नोच्या खासतोर पर जिनकी पेस काफी बढ़िया है और अच्छी पेस के चलते हुए अब तक जो है वो 77 होते हुए स्कोर्टीम स्रिलंका का तीम विकेट के नुकसान पे और एक व स्रिलंका तॉस को जीते हुए पहले बॉलिंग करने का फैसला किया और उनका ये फैसला जो है वो अब तक इतना कारगर साबित नहीं हो पा रहा तीन विकेट को लोज कर दिया लेकिन ये पार्टनर्शिप इस मैच को आगे लेकर बढ़ते हुए फान भाई वेलकम तो दिस इंसाइड आच होंगे और इंसाइड आच होने के बाद गेन जाएगी चौट एक्स्ट्रा कवर की फिल्टर की जाने डॉट डिलिबरी के साथ स्कोर रहते हुए इस तर्टर टीम सिर्लंग का तीन विकट के नुफसान पे अठार वे अवर की तीन गेने जो है वो अब तक मुकमल होते हुए यहां चंदीबल ने चार रंज बना रखे हैं उन्नीस गेनों का सामना किया और डिसिल्वा ने उन्नीस रंज बना रखे हैं बाइस गेनों का सामना करका है अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग करते हुए डिसिल्वा अगली गेन दास्टरूं के पार जाते हुए एक और अच्छी गेन एक दफा फिर बैट्समेन बच जाएंगे और गेन बने को मिस्ट करते हुए जाएगी विकेट कीपर क पास अच्छी बॉलिंग होते हुए एग्रैसिव बॉलिंग होते हुए टीम साफ्ट प्रिका की जान उपसे और सिर्यलंकन बैट्समेनों को काफी ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है इन जवाब गेनों को खेलने में 21 होते हुए नौर्च याका स्कूर यानि की 21 के बज़िक विकट का अपने नाम का रखेडी सिल्वा ने उन्नीस देते हुए उन्नीस देते हुए उन्नीस बना रखे तेरा तेईस के नुकाप तक सामना का रखा है जहां गेन बाज अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेगा तीन स्लिप के साथ अगेन शाट पीच अगेन पुल कर दिया इस गेन को लेक साट के जानेब मिड विकट के जानेब फिल्टर मौजूद करेंगे फिल्ट डॉट डिलिवरी के साथ रहेगा स्कूर सततर टीम स्रिलंका का तीम विकट के नुकसान पे 151-152 की पेस के साथ बॉलिंग करवाते हुए लाज जवाब और बेहतरीन किसम की बॉलिंग करवाते हुए यहाँ अन्रेश नौर्चया जिनकी ये गेन स्विंग हो रही है बाहिर की जानेब निकल रही है अलगातार टप सततर है स्कूर टीम विकट के नुकसान पे आउस्टों के बाद जाते हुए अपील हो सकती थी लेकिन लखी रही है बैट्समें के गेंद बल्ले को मिस्करते हो जाएगी विकट के वर के हाथ ले लवली पीस ओफ बॉलिंग लाजवा बॉनिंग करवाते हुए साउथ प्री सेशन के अंदर 27 मिनट का वक्त जो है वो मजीद बागी है एक अच्छा सेशन चलते हुए दो दो टीम्स के लिए युगे सिटलंका के टीम ने रंस भी काफी ज़्यादा बना दी है यहां उन्होंने विकेट को लोज किया है लेकिन रंस भी उनके अच्छे ही होच के और इस सेशन के अंदर अगर वो विकेट को लोज नहीं करते तो उनके रं मजीद बढ़े गे जैसा के एक और चौका लगाते हुए दनेश चंधीमल जहां पैस पर आती हुए गें थी और पैस पर आती हुए इस गेंद को फिक कर दिया लेक साइट के जाने बंग व्डहें बांडरी लाइन के भाहर एक और चौकी के लिए फिल्डर्द थ यहां अपने अवर के दोस्टे लेकर गेंद बाद एक दबापेट से आएगेंगे अच्छा गेंद लवली पीस ऑफ डिलेवरी अज़िएक साथ ही क्यासी रहतेवे स्कोर टीम विकट के नुकसाम पे आपका साथ आने के लिए दानियल मल्क भाई एंड जितने दोस्ट जाएंगे इसे मौझूदे हैं वेलकम तो दिस लाफ्ट्रीम मिसी बीच इस गिन को खेलना चाहते थे पैट्समें लेक्साइट के जाने बीट हो जाएंगे जिन जाकर टकराएंगी पैट से और विट्टो कमेस करते हुए दिए गेंद डॉट डिलिवर पांच वे वर के अंदर अपनी बाद के सिषसे को जारी रखा हुआ है और उन्दों पर क्या है यहां अपने अबरह के लिए लेकर याइन लेकर गेंद बांज एक तबाब फिर से आगेंगा पैट्स पर आताब गेंद और वाइड बॉल का इशारा हो सकता है लेकिन कि यू दोस्तों को मिंटरी के फ्राइज सरण जाम देते हुए आज की स्माच के लिए इस से पहले जो है वह अंदर की जानी बाई लेकिन इस दफार जो है वो गेंद पढ़ने के बाद बाहर की जानी मिक्ली और बले के आउट साड़ाइच को मिस्करते हुए जाएगी मिकट के फथेखा क्या अन्ना लॉब दिलिवरी एंदेछबो डेलिवरी के साथ ही क्यासि हो जाएगा स्कोंतीर मिस्र्लंका का थीम का की नुखसां पे ड्रेत पीस-बहुलिंग Но ट्रीज झानक हानी मिक्र्शांस एमम का का नमा जा 시र नार अजर realized आगेन के इस गेन को स्मेश करना चाहते थे बैट्समेन एक्ट्रा कर रख की जानिब एक तफा फिर से बेसब्रे बने बैट्समेन और डॉट डिलिबरी के साथ स्कोरी क्या सी तीन विक्ट के नुकसान पी 79 माल्स पर और की स्पीड से करवाई गई ये गेन थी और बैट्समेन इस गेन को वो तेज़ खेलना जाते थे एक्स्ट्रा कावर की जानिब खेलना जाते थे लेकिन उन्होंने गेन को मिस्ट कर दिया और गेन बले का बाहरी के नारा चोड़ते हुए जाएगी विकेट के पर के हाथ पे इसके बाद अब स्कोर रहेगा इस मैंच के अंदर ही क्यासी टीम सिर्लंका का तीद मिखट के दुख साम पे उन्हें सवर्स का घेल जाएब दोस्तों अब मुकमद होते हुए नौटची एटशोपचाष पेस्ट के साथ बॉलिंग करवारे सिर्पामला एक सोचा relyश की पेस्ट के साल लुगी दरी एक सोचारी सोरण ओर मुल्देर रह जो है वो एक सोबतीस की पेस्ट के साथ बॉलिंग करवाते हुए आज के स्मес्श कर अंदर अच्छी नफितुली बॉलिंग करवाते हुए हैं यह तमाम के तमाम प्लेयर्स आज के स्मेंस कंदर जहां पर अब एक यासी रहते हुए स्कोर्टीम सिरलंका खाटीम विकेट के नुकसान पेम दूसावर्स के बाद बॉलिंग में तमदील कि गई है किशब माराज को बॉलिंग के लिए लागया है स्पीन बॉलर हैं दोस्तों केशाब माराज जो आते हुए बॉलिंग के लिए मनेलेटस कुस्पी किसकि बॉलिंग कर वा जाती है बूनकी जान अई एक यासी टीम स्रिलंका इन विकेट के नुकसाम पे उन्नीस अवर्ज का खेल जा है वो इस मैच के अंदर अब तक मुकमन हो चुका है अश्म के बाहर जाते हुई शॉट पीचे गेंद डिफेंसिव शॉट कवर की जाने डॉट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए अब इस मैच के अंदर एक यासी टीम स्रिलंका का इन विकेट के नुकसान पे बावन की पेस के साथ करवाई गये यह गेंद थी जाहां पर एक दबाव फिर गेंद बास ता यार एलेक्षम पर आते हुए इसे के साथ हमें एक यासी रहते हुए स्कोर तीन विकेट के नुकसान पे उन्दीस आशार यादो वर्सका खेली स्मैच के अंदर अब मुकम्मल होते हुए एक बड़े मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां एक दबाप फिर गेंद बाज आएगें तीन रन्स के साथ स्कोर आगे बड़ते हुए चौरासी टीम स्रिलंका तीम विकेट के नुकसान पे सेशन का खेल जो है दोस्तों मुकबल होने वाला है लग बग एक किस मिनट के अंदर अगर टीम बाकितान जो है वो कह लीजिए के सिरलंका जो है विकेट को लोज नहीं करती तो एक अच्छा सेशन साबित हो सकता है उनके लिए 82 है स्कोर तीन विकेट को नुकसान पे 19 अशारीय तीन वर्स के बाद जहां गेन बाज एक तबाप फिर से आए गेन के अंदर आताव अगेन इस गेन को डिफरेंट कर दिया है वापिस बोलर की जानिब डॉट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए चोरासी टीम से लंका तीन विकेट को नुकसान पे पच्छमन माइल्स पर और की स्पीड से करवाईगी ये गेन थी अच्छी और नफी तुली जो है वो बॉलिंग करवाते हुए जहां एक दबाप फिर आफस्टन के बाहर जाते हुए गेन को ड्राइब कर दिया है लंग ओफ की जानिब एक और अंदाफ शोट और एक और सिंगल लेते हुए ये दोनों प्लेयर लवली पीस ओफ बाटिंग बाइब इस तो प्लेयर्स और इन दोनों प्लेयर्स के दरमेयान अब पार्टर्शिप आगे बढ़ते हुए हो चकी है इक अच्छी पार्टर्शिप लगते हुए इन दोनों प्लेयर्स के दरमेयान जिसको बढ़ाने के मजीद जरूरत है लिए इस चंदीवल नौ परमाजूद है जबके 22 परमाजूद है इस सिल्वा यो स्ट्राइट परमाजूद अगड़ी गेंद केश्व महाराज की विगेट विगेट आते हुई गेंद को ड्रिफेंड करना पड़ेगा वाप इस बॉलर की जाने जो भी गेंद दिकेट में आरिये का जो भी दोस्ते वीडिव लाइक चाल्ब को सब्सक्राइब करें रहें है बहुत मैं डौकर resin का साइथ और रहने के लिए वीडियो को गांति है चानल को सब्सक्राइब करने के लिए दाउर्चिया को जिए वह 185 की वालिंग शूलिंग करवाते हुए दोस्ते सब्सक्राइब और यहीं एक वजा है कि टीम स्रिलंका जो है उनको इतने अच्छंदा से नहीं खेल सकी लगातार उनकी पेस्ट जो है 145 से उपर है अग्यान पढ़ने के बाद बीट हो जाएंगे बैट्समेंट जाने दिया इसके इनको लिव किया इसके इनको दिनेश्टन इसके बाद जो प्लेयर आएंगे दोस्तों वह इतने अच्छे बैट्समें नहीं है तो इनके कंदों के उपर एक बड़ी जुमादारी आयत होती है कम असकम इनको जो है वो ये वाला सेशन अच्छे अंदा से खेलना होगा कोई भी विकेट वो जह वो टीम सिरलंका को लूज नहीं करना होगा अच्छी गेंद इस दफाई एगें स्ट्रेट रह गई अन्ने के बाद हलकी सी अंदर की जाने बाई एगेंद और इस गेंद को रहां पहला टैस्ट मैंच और पहले टैस्ट मैंच का पहला दिन इन दोनों टीम्स के दरम्यान सेंच्छूरियन के मकाम से जो है वो लाइव खेला जा रहा है अन्रिच नोची आपनी बालिंग के सिसले को रखेंगे जारी अवर्दा विकेट जाना शो क्या थेस वेंपार क लेकिन नाकाम रहे इस गेंगे को कनेक्टर निमे और गेंद उनके बले का जो है वो आप चलते हुए इन दोनों टीम्स के दरमयान एक अच्छा मैच चलते हुए एक बड़या मैच चलते हुए बिग बैश्ट लीग का सिसला भी जो है जो हो देश्टा पाया बाद कर लेते हैं तो वो भी अच्छी लीग है और अच्छी खासी आवाम जो है उसको फॉल्phone करती है इसे बीच एक दफाल फीर बैट्स मैं आउट होते होते बाल बाल बचेंगी गेंद इनके बल्ले का बाहरी के नरा मिस्स करते हुए जाएगी विकेट के पर कहात में और इसे के साथ हब स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर पीचासी टीम सिरलंका तीन विकेट के नुकसां पे बेस आशरिया चार वर्स का खेल जाहा है उमकबल होते हुए जहां करंटर रंडेर चार आशरिया एक एक का है जबके चंदी मल ने नौर रंज बना रखे तीस के नुगा सामना किया दो चौके लगाए हुए हैं दन जैदे सिल्वा ने अब तक 22 रंज बना रखे हैं 30 के नु अच्छी विगेट विगेट बॉलिंग करवाई जा रही है और इस बॉलिंग को अच्छी अंदास से ही खेला जा रहा है टीम सिरलंका की जानिव से पार्टर्शिप जो हुए हुए इन दोनों फेर्स के दरमायान एक अच्छी पार्टर्शिप लगते हुए अब जहां पी करते हैं आपार को रॉस्का अच्छी पार्टर्शिप चेंग जाते हुए और गांच को पंच कर दिया है एक्स्ट्रा कावर की जाने भेक और डॉट डिलेवरी लवली पीस ओ बालिंग अच्छी बालिंग कर वाते हुए और उस बालिंग का जहां बड़ी अंदास से सामना लगते हुए इन दोनों प्लेयर ने बड़िया पार्टनर्शिप लगते हुए दोनों प्लेयर के दर्म्यान 21 hours और 21 hours के अंदर 55 runs 85 runs बनाते हुए टीम सिरलंका और दोस्तों आपको बताता चलूँगे 15 minutes का खेल जो है वो इस session के अंदर हुना मजीद बाकी है और अब देखना होगा 15 hours के अंदर situation क्या रहती है मुहमादरी भाई हमार साथ मुझे आलेकम अससलाम Welcome to this live stream पांच चोके लगए हैं कोई भी छक्का नहीं लगा हुआ 22 runs बनाए हुए हैं भी सिल्वादे 9 runs बनाए हुए दनेश चंदीमलने और अब देखते हैं कि ये partnership और मजीद कितना आगे जाती है क्योंकि टीम सिरलंका को जो है वो ये partnership बढढ़ानी की ज़रूरत है विकेट अगर गिट जाती है एक भी तो फिर मुष्किलात रहेंगे टीम सिरलंका के लिए नो बोल को चक्किया जा रहा है दोस्तो तो ये नो बोल होगी और भॉलर दوبारह से गेंट करवाने के लिए आएंगे No Ball होगी दोस्तो No Ball का इशारा दिया गया है अम पार के जानिफ से रिलोड करेंगे इस गेन को फिरिक कर दिया लेक साड की जानिफ हवा में है गेन दोर गेन बड़ते हो जाएगी लेक साड पर मोजूद लेक साड पर मोजूद फृल्डर के पास सब्सक्राइब करेंगे इसके इनको फिर्ट सिंगल आते हुए और सिंगल के साथ दो रूंस का इजाफा हो जाएगा दो रूंस के साथ 87 रहते वह स्कूर्ट इम सिर्लंका तीन विकेट के नुकसान पे सब्सक्राइब करने लगे हो क्या ना यार अभी तो सेशन का टाइम भी नहीं हुआ एक और नो बोल का नहीं यह तो दोस्तों स्कूर्ट रहते हुए 87 टीम सिर्लंका तीन विकेट के नुकसान पी अलिकम असला मुहमाद अरीब वेल्कम तुदिस लाइशू जी तो दोस्तों साथ अब 87 रहेगा स्कूर तीन विकेट के नुकसान पे एक की सवर्ज का खेल मुकमल होते हुए दो जो है वो स्लिप के फिल्टर मौजुद अंदर आती हुए गेंद एक और नो बोल करवाते हुए और नो बोल डिलिवरी इसके साथ 88 रहेगा स्कूर्टीम सिर्लंका तीन साथ अब मुकमल होते हुए जहां अंदर आती हुए गेंद और अंदर आती हुए गेंद बलने का इंसाड एज चुने के बाद पैट्सर क्राई हलकी से अपील हुई लेकिन अंपार का इशारा के बैट्समन नो डाउट है 88 रहेगा स्कूर्टीम सिर्लंका तीम विकेट के नुकसान पेकिस अवर्स के बाद 13 मिनट का वक्त मजीद बागी है सेशन का इखताम होने में 13 अवर्स का खेल जहां वो दोस्तों मुकमल होते हुए इस सेशन के अंदर जहां पर अब स्कूर रहते हुए 88 तीम विकेट के नुकसान पे 22 वेवर्स के खेल जहां वो अब मुकमल होते हुए जहां आउस्टों के बाद जाते हुए अगली गें देक और डॉट डिलेवरी लगातार बढ़िया गेंदबादी का परदर्शन करते हुए टीम साथ फ्रीका जहां अगली गेंद को फिर से डिफेंड किया वापिस पॉलर की जानेट अगली गेंद को ड्राइब किया है डॉट एक्स्ट्रा कवर की जाने बेक और डॉट डिलेवरी दोस्तों स्कोर बदस्तूर अठासी पर है तीन विकेट की नुकसान पे बाइस वेंवर का खेल जहां वहीं अगली गेंद को डिफेंड कर दिया है वापिस पॉलर की जानेब नजर लग गई है इनको जी नहीं नजर तो अब काफी देर की उतर चुकी है क्योंके 34 रूंस की पार्टनर्शिब लग चुकी है इन दोनों प्लेयर्स के दर्मयान कि वैसा नहीं कह सकते हैं कि नजर लगी हुए नजर जो है अब उतरते हुए आप स्ट्रम के बाद जाते हुए अची गेंद विकेट विकेट आती हुए इस गेंग को डिफेंड किया है आप ताट की ही जाने एंड डॉट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए इस मैंज के अंदर आठासी टीम स्रिलंका इन विकेट के नुकसान पर बाइस आवर का खेल जा है वो अब वो कमन होते हुए नजर जो है वो आइस ता इस ता उतरते हुए स्रिलंका की टीम की क्योंकि उनकी पार्टर्शिप जो है वो एक अच्छी पार्टर्शिप लग चुकी है 22 अवर्स का खेल हुआ बाइस अवर्स के नडर रहा सी रंज आए है और तीम विकेट का लोज कर दिया है टीम साथ स्रिलंका ने गाइस पहला टेस्ट मैच और पहले टेस्ट मैच का पहला दीन और पहले टेस्ट मैच के पहले दिन का पहला सेशन जहां विस जारी है और अब सिपामला को बोलं के लिए लाए गया है सिपामला की पहले गेन को ड्राइब कर दिया है एक्श्वा कवर की जानिब गैप में है गेंद और बांडरी लाइन के बाहर जाती हुए गेन चौकी के लिए लवली पीस ओव बाटिंग कमाल हिट लगाते हुए स्किन कि चौका लगाया कि अगर्ट नहीं हुआ ना इसलिए बोला कट नहीं हुआ क्या चीज कट नहीं हुए जी तो दोस्तों स्कोर रहते हुए बांड में तीन मिकट के नुकसान पे 22 शरिया एक वर्स का खेल जो है वो मुकमल हो चोका अच्छा अच्छा शौर्ट जो है वो कट शौर्ट खेलना चाहते थे लेकिन नाकाम रहे और कर लिंग जगेंद इसकें को फिर से ड्राइव किय आने एक दवा फिर से बड़ा शौर्ट खेलना जाते थे वैसमें लेकिन गैप में नहीं खेल सकें बलके इस गेन को जो है वो खेल ही नहीं सके यह प्लियर बान में रहते हैं विसको टीम स्रिलंका थीम लिगट की नुकसान पे 22 अशर्यादोर्स का खेली समय के अंदर होते हुए स्रिलंका की टीम बड़ी पार्टनर्शिप की तालाश में साथ फ्रीका की टीम जो है वो विकेट की तालाश में अब देखते हैं कैसा हो होता है या फिर नहीं होता दोस्तो यहां चंदी मल्दस पर मोज़ें नॉन स्ट्राइकर एंड का सामना करते हुए करने की कोशिश एक दवा फिर से बैक्समेंट की एक दवा फिर से होगी नाकामी और डॉट डिलिवरी के साथ बान में रहेगा स्कूर तीन मिकेट की नुकसान पिव डबल अनू अ अभी तक तो ऐसा वैसा कोई सीन नहीं हुआ कि दोस्तों बान में रहते हुए इसको टीम सिरलंका तीम मिकेट की नुकसान पिए इसमेंट का खेल जाए वह चलते हुए जहां चली मलने दस रूंज बना रखे हैं लिए सिल्वानेच अब इस रूंज बनाए हुए है 23 स्कीनों का सामना किया हुआ है और अब बॉलर जो ह इसमें पार को ग्रॉस का गेंट के बाट जाथ अब अगेंट राइब किया है इस गेंट को लॉंग आफ की जाने मिड़ाफ की पोजिशन पर फिल्टर माजूद करेंगे फिल्डा तलिवरी अनिवन फ्रम सिरलंका नो ब्रोव यार फ्रम पाकिस्तान पंजाब वी आर हैर with you you can talk with us कब होगा लॉंच तो लॉंच की बात कर लेते हैं तो साथ मिनर कबक्त बाकी है लॉंच होने में और कर लेंगे फिर लॉंच की ब्रेक थोडी लंबी ब्रेक होगी लसांगे सुर्या इस विदास फ्रम सिर्यलंका वेलकम तो इसलाए लॉंच वेलकुल पास से वह जाएगी बांवरी लाइन के बाहर यह गें लेकार चाहकी के लिए क्यान में होते हुए इसको टीम सिर्लंका का तीम विगेट के लुकसान पे असी माइल्स पर और की स्पीड से करवाई गी यह गें थी और इस गें को स्मेश किया मिडल ऑफ दा बैट स्ट्रेट बांवरी लाइन की तरफ फिल्डर के एची एफट थी बॉलर के एची एफट थी लेकिन गेंद दोनों के दरम्यान में से होते हुए जाएगी बांवरी लाइन के बाहर चौकी के लिए ब्रेक कितनी मिनट के होती है 40 मिन के लगबग ब्रेक होती है कि दोस्तों चांद में रहते हुए इसको टीम स्रिलंका तीम विकट के नुकसां पे अपने अवर के लिए लेकर बॉलर फिर से आगें क्या शाट फिचेंगें इसके इन को जोर्दार अरंदा से हिट क्या है वापिस बॉलर की जाने बडॉर्ड डिलिवरी के सास्को रहते ह कि अच्छा मैच चलते हुए एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां पर आज टॉस को विन क्या था टीम स्रिलंका ने पहले बाइटिंग करने का फैसला किया कि इतने मिनट रह गए है ब्रेक के अंदर तो ब्रेक होने में साथ मिनट का बड़ लियुद्स बाखी है कि बिक्विल्ला इसके बाद बैटिंगकर देलीं अंगे यह सयां sellerंगा व इसके बाद करने के लियुद्स वसके बाद मैटिंगकर दिए Гिए विल्सवा सवर्ण फर स्थानमे टीम स्रिलंका को करनी है वह करनी है दोस्तों के उनको क्लोज नहीं करना इस सेशन के अंदर मजीद बाकी है और अगर वह विगट क्लोज नहीं करते तो यह चीज उनले बहुत ही बहुत ही नियुद रह सकती है सब्सक्राइब के साथ सिंगल नेने की कोशिश इन दोनों प्लेट के सिंगल नेंगे और सिंगल के साथ हो जाएगा स्कूर निन्नाद में टीम सिर लंका तीम घके के नुक्सान पिए मानला कि 99 टीम सिर लंका मध्लास अफ्री कश्त्रीट के começar स्कूर में बॉंध शॺण में डॉद डूट्ट सम्सक्रा जोन पी 24 वेवर का केल जहा है वो चलते हुए अच्छी गेंद केश्व महाराज की थोड़ी खीची हुई गेंट थी परेरा इस विदस हेलो और वेलकम दिस लाइश्वी परेरा ब्रो वेर आर यू फ्रम यू थाल में लाइब चाट नाइटी जानेब फिल्टर मौझूद करेंगे फिल्ट डॉट टिलिवरी के साथ भी नानवी रहेगा स्कोर्टीम सिरलंका तीम विकेट के नुकसान पे च्वाभी सावर्स का खेली स्मैश के अंदर अब मुकमल होते हुए जहां पर आज सिरलंका की टीम जो है वो दोस्तों टॉस को जीत कर पहले बल्लेबाजी करने के लिए और उनका ये फैसला अब लगबग एक अच्छा फैसला साबित हो रहा है तुक्छ उन्होंने विकेट कर लोज जो है वो काफी देर पहले किया वा था और अब अच्छी बाटिंग करते हैं सिरलंका की ये टीम जहां इनान मेरे एका तीम सिरलंका का स्कोर्ती इंगर के निफसान पेच्वाभी सबर्स के बाद था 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 पाद पीजिश पीजिश याब और आभी राग है विले टीम निविश ऑन अग्ला के लिंट आख रहले को तो मिल्यश अगर पीजिश भी डाइट हीज बाट देड इनान मेरे इन विल्क मार्त मेरे ने आची जो रहे कर दो तो ये जी जावाभ कान थी बीकेट हैं था बाट आइंट हो और रहे ओम अन्पलेबल डिलेवरी नित्मु सिपामला की एक लाज जवाब गेन थी और बीट होगे बाट्समान जाएगी विगट के पर के पास इसके चलते हुए नन में रहेगा टीम से लंका का स्कोर तीम विगट के नुक्सांते अपने अबर की दोस्टे गेन लेकर बॉलर एक दवा फिर सथे यार दरना शुक्या थेस्वे अंपार को क्रॉस का गेन क्या उसन के बाट जाता अगेन हलके आतो के साथ इसकेन को निकाल दिया है डीप प्वाइंट की जाने बफ सिंगल आते वे सिंगल के साथ सिरिलंकन टीम विल क्रॉस देर हंडर रूंज क्लैपिं फोर्स ए टीम सिरलंका ने अपने सौर रंस को मुकमल करते हुए सौ हो जाएगा टीम सिरलंका का स्कोर तीन विकेट के नुकसां पे तो आवी सा शर्याद ओवर्स का केल मुकमल होते हुए आएं फ्रों पाक्सान पंजाब फैसलाबाद 24 सिरलंस के पाटन शिपन के हो इंबर को मकमल करने के लिए विंकाल लग्स रिमोंस की जाने बैक अरॉम न शॉर्टafर फिल्डर को रहा है पांड़ी लाइन पर जो करेंगे स्कें को फिल गोर नोर सिंगल के साथ हो जाएगा स्कोर एक ही लिगेगए हॢ। लापटनेश्पिप इस प्रीष सेवाटे जैन आ तरी आरेड रहा थे सुप्रीड गार ते ओंग श्की medical के नृट वीगन को गया है लीप जाने दिया है चेल पेहले एक सिरलंका के फ्लेयर्ज डॉट डॉट डेलवेड साथ हो जाएगा स्कुरीड स्मैस्क्रानच रभर एक स एक टीम स्रिलंका का टीम विकट के नुकसान पे माधूर आप पमी जो हमार साथ महोजूद है नाइस स्रिलंका विल विन दिस मैच लाइट सोब फूर दाट एट साइम फूर लंच बेक अल्ली वन मिनट टू गो लंच बेक एक टीम स्रिलंका टीम विकट के नुकसान पे 24 आशर या 14 वर्स का खेल इस मैच के अंदर चलते हुए दो स्लिप महुझोद है एक फिल्डर गली की पॉजिशन पर महुझोद दगड़ी गें दगड़ी गें को किया है फ्लिक लेक साइट की जाने बार सिंगल को अपने नाम करते हुए या दोनों पर सिंगल के साथ हो जाएगा स्कूर 102 टीम स्रिलंका तीन विकट के नुकसान पे 80 माइल्स पर और की स्वीड के साथ करवाई गयी यह गें थी और अब शायद एक ही गें का खेल होना मजीद बाकी है लंच ब्रेक पे वो दोनों टीम्स के लिए एक वल रहा यह सेशन जहां पर सिरलंका की टीम ने तीन विकट कलोज किया लेकिन साथ-साथ उन्होंने 102 रंस भी बना दिये हैं और अगर सिरलंका की टीम 300 से उपर रंस बना देती है इप देश्कोर 300 रंस एट विल बी अगुड टोटल 14 सिरलंक प्रम टीम सिरलंका यी तो दोस्तों दोस्तों के साथ सेशन के आखिए लेकर बॉलर तैयार आफ्शन के बाट जाती हुए गेंद को किया है लीब और जाने दिया है विकर्ट के पास और इसे के साथ हाई थिंक कब स्टैशन का खेल जहां वो मुकमद होते हुए लंच ब्रे दोस्तों हो में बाठ करने तो यह मैच संचूरियन चल रहा था लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूँ के यहां पर सिरिलंका की टीम ने लगातार जो है वो विगेट्स को लूज करने का शुरू कर दिया और विगेट्स को लूज करते हुए थोड़ा स्ट्रोगल करते हुए हमें दिखाई दिये टीम सिरिलंका इस मैच के अंद जाएगा पाकिस्तानी मताब एक तीन बज बजे लंच ब्रेक का आगास हुए तीन बज के चालीस मिनुट पे लंच ब्रेक जो है वो खतम हो जाएगा अगर हम बात कर लेते हैं बैटिंग कार्ड की तो गुरुनारत ने 22 रंज बनाए 20 गयों का सामना किया चार जो है वो च के लगाएगे उनकी जानवसे को शालप रेरानी 16 रंज बना हम 30 ग्यों सामना किया 24 गयों के बने से और कुछाल अनुट्ध मैंड लेंघ से 12 बना है 16 लंगा सामना किया दो टारत रेकां की जानिवसे पर हम देख लेती हैं तो सावथ परीका की जानिप से पहली विएडें इसके स्कोर पर हासिल की गई कुरोना रतने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बले का इंसाइड है जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह वेकट कलोज कर दिया कुरोना रतने ने अपनी अपनी इस तरह दोस्तों कुछाल मेंडिस की बात कर लेते हैं तो चबवन के स्कोर पर उशाल मेंडिस बड़ा शौक खेलने के चकर में आउट हुए और उशाल परेरा आज वो चबवन के ही स्कोर पर आउट हुए थे और इस तरह टीम सिरिलंका जो है वो मैच के अंदर सिरिलंका के टीम जो है वो थोड़ा सा स्ट्रॉगल कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूर थे और अगर सिरिलंका प्लेयर एक बड़ी पार्टनर्शिप लगा लेती हैं तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छी चीज रह सकती है टीम सिरिलंका के लिए जहां अब 102 है टीम सिरिलंका का स्कोर तीम मिकट के नुक्सान पे 25 सवर्स के बाद लंच ब्रेक का एक तिकाम अब से कुछी दिर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जॉइन कर लूँगा अब से कुछी दिर के बाद दो बारा तब तक के लिए आताए तो आम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा कि आज सिरिलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज किस दिन के अंदर 65 हवर्स का खेल जो होना अभी भी बाकी है और जो अच्छा स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मयान अगर टीम सटलंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बाद आने वाले जो अगले प्लेयर हैं वो अपनी टीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो गया पाएंगे या फिर नहीं तो दोस्तों सात ही रहेगा और गंदोस्तों कुछी ये के बेक ह है और मैं है पुजु आनों करूंगाब से कशी बाद सेटीर के लिए प्लतरों हमारा साथ जो है वो từ डेते रहेगा जीत दोस्तों, अच् hurricanes ये लिए गिहाल लग्मल इस विदासर इंक 280 इस अगोर स्कॉर या इलसो थिंग सो I I think so as well you can just go to supply but it is with us when will the lunch is three or five what is the time in your country bro you can tell me and I will tell you regarding your time Ronak is with us sir Namaskar कैसे है आप अल्हम्दोविला I am absolutely fine and doing well what about you आप कैसे हैं आप अपनी जो है वो सिहत के बारे में बताएगेगा कि आपकी तबियत और सिहत कैसी है none is with us guy handling 一 articles user user earliest some shitty is with us sir little cousin also give a a white wash again to south flica in these series let's see what will happen in the series there's going to be a great series between these two teams कि कि पिछली सीरिस के अंदर हवाइ था सीरलंका ने टीम साओथ फेका को अपने एक लिकाटिट हुझड़ाया क्ते तारीखी मैच हिस्टॉरिकल मैच को जो है वो दिन करवाया था नी टीम को और स्री लंका ने उसमैच को वई एक बिकट से तो दोस्तों मैच जारी है टीम सिरलंका और टीम साउथ फ्रिका के दर्मियान और इस मैच की दोस्तों अगर हम बात कर लेती हैं तो ये मैच सेंचूरियन के मुकाम से खेला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टैस मैच के अंदर टीम सिरलंका ने और टॉस को जीते हुए पहले बाइटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिब से आज अच्छे क्रिकेट खेलेगी शुरुवाती अबर्स के अंदर उन्हें तेज क्रिकेट खेलने की कोशिश की और एक वक्ते टीम सिरिलंका का जो रूंडेर था वो छे के आसपास चल रहा था लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूँ के यहाँ पर सिरिलंका की टीम ने लगातार जो है वो विगेट्स को लोज करने का शिल्सला शुरू कर दिया और विगेट्स को लोज करते हुए थोड़ा स्ट्रोगल करते हुए हमें दिखाए दिए टीम सिरिलंका इस मैच के अंदर जहाए एक दो रहा टीम सिरिलंका का स्कोर तीन विगेट के नुकसाम पे 25 सवर्स का खेल जब मुकमल हुआ और लंच ब्रेक जो है दोस्तों इस मैच के अंदर आ गई इस वगत सिच्वेशन कुछ यह हैके लंच ब्रेक और लंच ब्रेक के बांद खेल का आघाज अब 2 य खतम हो जाए की जबके है व Иंडया इसमसी मिता वह है वह 2 लंच ब्रेक का आघाज हो है और के दस मुनट प्रेक ब्रेक का जो है वो इखताम हो जाएगा अगर हम बात कर लेते हैं बैटिंग कार्ड की तो गुरुनारत ने 22 रंज बनाए 20 के नोगा सामना किया चार जो है वो चौके लगाएगी उनकी जान से कोशाल परेरा ने 16 रंज बनाए उन 30 के नोगा सामना किया दो चौके लगाएगी उनके बने से एंडी सी तरह कुशाल मेंडस ने 12 रंज बनाए 16 के नोगा सामना किया दो चौके उनकी जान से लगाएगी और देशन दीवन ने जो है वो 13 रंज होना है 16 के नोगा सामना किया दो चौके जो है वो उनकी जानिब से भी लगाएगे जहाँ पर साथ फिरिका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साथ फिरिका की जानिब से पहली विगेट अठाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुराना रफने गड करना चाहते थी गेन को लेकिन बने का इंसायड आज जोह है वह लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह वेकाट के लुज कर दिया कुराना रफने ने अपनी यह इसी तरह दोस्तों कुशाल मेंडिस की बात कर लेते हैं तो चबवन के स्कोर पर उशाल मेंडिस बड़ा शौक खेले के चक्र में आउट हुए और उशाल परेरा आज वह चबवन के ही स्कोर पर आउट हुए थे और इस तरह तीम सिरिलंका जो है वो मैच के अंदर स्ट्रॉगल करते हुए और इसी तरह दोस्तों हम बात कर लेते बॉलर्स की तो आज जिल्दूंगी लगे दीने पांच आवर्स करवाए इस तरह दोस्तों हम बात कर लेते हैं उल्दर की तो उन्हें चेवर्स में कोई को पिकटक ने नाम किया केश्यत माराज दें तीन अमर्स करवाए और तीन अमर्स के अंदर उन्होंने एक जह है वो हो कह लीजिए के मड़न करवाते हैं साथ रंस दिया और कोई भी वीकटक अपने नाम किया इस सिचिछोएशन कं कुछ यूग है कि सी्रिलंका के टीम जो है वो पोड़ा सा स्ट्रोगल कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूरत है और अगर सिरलंका प्लेयर एक बड़ी पार्टनर्शिप लगा लेते हैं तो दोस्तों यह बहुत अच्छी चीज रह सकती है तीम सिरलंका के लिए जहां अब 102 है टीम सिरलंका का स्कोर तीम लिकेट के नुकसान पे 25 अवर्स के बाद लंट्डीन के बाद हो जाएगा और मैं आपको जॉइन कर लूगां अबसे कुछी दिर के बाद दो बारा तब तक के लिए आतोवण दोस्तोंने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा कि आज सिरिलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज किस दिन के अंदर 65 होर्स का खेल जो होना अभी भी बाकी है और जो अच्छा स्कूर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मियान अगर टीम सब्सक्राइब का स्कूर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कूर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बादाने वाले जो अगले प्लेयर है वो अपनी टीम के स्कूर को यहां तक लेकर जाने में काम या भो पाएंगे या फिर नहीं तो दोस्तों साथ ही रहेगा तमाम दोस्त कुछी दिर के ब्रेक है और मैं आपको ज्वाइन करूँगा आपसे कुछी दिर के बाद तब तक के लिए आप तमाम दोस्त हमारा साथ जो है वो यही देते रहेगा तो दोस्तों मैच जारी है ट सिरिलंका ने और टॉस को जीते हुए पहले बॉलिंग करने का बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिव से आज अच्छी क्रिकेट खेलेगी शुरुवाती अवर्स के अंदर उन्हें तेज क्रिकेट खेलने की कोशिश की और एक वकपे टीम सिरिलंका का जो रूंडेर करते हुए थोड़ा स्ट्रोगल करते हुए हमें दिखाए दिए टीम सिरिलंका इस मैच के अंदर जहाए एक दो रहा टीम सिरिलंका का स्कोर तीन विकर के नुकसान पे 25 अवर्स का खेल जब मुकमत हुआ और लंच ब्रेक जो है कि लंच ब्रेक है और लंच ब्रेक के बाद खेल का आगाज अब से कुछी देर के बाद हो जाएगा पाक्स्तानी मत्रेम ताबिक तीन बजे लंच ब्रेक का आगास हुए तीन बच के चालीस मिनुट पर लंच ब्रेक जो है वह खतम हो जाएगा अगर हम बात कर लेते बैटिंग कार्ड की तो गुरुनारत ने 22 बनाए 20 के नोगा सामना किया जो है वो चौके लगाएगी उनकी जान से कोशाल परेरा ने 16 बनाएं 30 के नोगा सामना किया दो चौके लगाएगी उनकी जानिप से भी लगाएगे जहां पर साथ फरीका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साथ फरीका की जानिब से पहली विगेट आठाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरणारतने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बने का इंसाइड आज जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह विगेट कर दिया कुरणारतने अपनी एंड इसी तरह दोस्तों विलंका जो है वो मैच के अंदर स्ट्रोगल करते हुए और इसी तरह दोस्तों हम बात कर लेते बॉलर्स की तो आज जिल्दूंगी नगे दीने पांच आवर्स करवाए विगेट का पने नाम किया इसी तरह दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उल्दर की तो उन्होंनी छे है वो कह लीजिए के मेडन करवाते हुए साथ रंस दिया और कोई भी लिगेट को अपने नाम किया तो सिच्वेशन जो हो दोस्तों कुछ यूँ ही है कि सिरिलंका के टीम जो है वो पोड़ा सा स्ट्रोगल कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूर थे और अ आपको जोइन कर लोगा अब से कुछी दे के बाद दोबारा तब तक के लिए आता हम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा कि आज सिरिलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद र सिरिलंका स्कूर बना लेती है तो ये एक बहुत ये अच्छा स्कूर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बाद आने वाले जो अगले प्लेयर है वो अपनी टीम के स्कूर को यहां तक लेकर जाने में कामयाब हो पाएंगे या फिर नहीं तो द के मैच संचूरियन के मुकाम से खिला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टेस्ट मैच के अंदर टीम सिरिलंका ने और टॉस को जीते हुए पहले बालिंग करने का बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिव से आज अच्छी क्रिकट खेलेगी शुरव करते हुए थोड़ा स्ट्रोगल करते हुए हमें दिखाए दिए टीम सिरिलंका इस मैच के अंदर जहां एक सदो रहा टीम सिरिलंका का स्कूर तीन विकट के नुकसान पे 25 सवर्स का खेल जब मुकमल हुआ और लंच बेट जो है दोस्तों इस मैच के अंदर आ गई इस वग च के 40 मिनुट पे लंच बेक जो है वो खतम हो जाएगी जबके है इन्ट्रे को इसमतार जाएगे और 4 क repentance वरेक बेक का रिख्ताम हो जाएगागा कि अगर्जान हो और हम बात कर कार्ट रोट यंव्य है बाइस ने बाइस बनाए 20 गिका असामना किया। पहली विके अटाइस के स्कोर पर हासल kई गई कुरणारत ने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बले का इंसाइड एज जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह वेकट कलोज कर दिया कुरणारत ने अपनी एंड इसी तरह दोस्तों कुछाल मेंडिस की बात कर लेते हैं तो चबवन के स्कोर पर उशाल मेंडिस बड़ा शौक खेले के चकर में आउट हुए और उशाल परेरा आज जो है वो चबवन के ही स्कोर पर आउट हुए थे और इस तरह तीम सिरिलंका जो है वो मैच के अंदर स्टोगल करते हुए और इसी तरह दोस्तों हम बात कर लेतें बॉलर्स की तो आज ज उपके अब क्या अब तो उन्हें चेमर्स में तेरा रूस देते हुए और तीन आवर्स के अंदर उन्होंने एक जह है वो कह लीजिए कि मेडन कर वाते हुए सात रंस दिया और को प्रक्व निया तो सिच्टोइशन जो हो दोस्तों कुछ यूं है कि सिरिलंका के टीम जो है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूरत है और अगर सिरलंकाद प्लेयर एक बड़ी पार्टनर्शिप लगा लेती हैं तो दोस्तों यह एक बहुत अच्छी चीज रह सकती है तीम सिरलंका के लिए जहां अब 102 है टीम सिरलंका का स्कोर तीम लिकेट के नुक्सान पे 25 अवर्स के बाद लंच ब्रेक का एक दाम अब से कुछी देर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जोइन कर लूँगा अब से कुछी देर के बाद दोबारा तब तक के लिए आता हम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा के आज सिरलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज के इस दिन के अंदर पैंसर्ट हवर्स का खेल जो होना अभी भी बात ही है और जो अच्छा स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मियान अगर टीम सिरलंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बादाने वाले जो अगले प्लेयर है वो अपनी टीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो पाएंगे या फिर नहीं दोस्तो गुशी तरकी बरेक है और मैं पुझवाइन करूंगा आप से कुछ ये दिर के बाद तब तक कलिया तो मैच जारी है टीम सिरलंका और टीम साओचτι्स कि दरम्यान और स्क्राइद के दर्म्यान और ऐस मैच की दोस्तो अगर हम बात कर लेती हैं तो ये मैच संचूरियन के मुकाम से खिला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टैस्ट मैच के अंदर टीम सिरिलंका ने और टॉस को जीते हुए पहले बाइटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिब से आज अच्छी क्रिकट खेलेगी शुरुवाती ओवर सिरलंका के टीम ने लगातार जो विटेट फो लोज करने का स्ट्सला शुरू कर दी यार विगत सिचोंडेशन करते हूए थोड़ा स्ट्टेफल करते हुए हमें दिखाए टीम सिरिलंका इस मैचट के अंदर जहां है एक सर्फ दो रहा टीम सिरिलंका का पा स्कूर पर लंच ब्रेक जो है वो खतम हो जाएगा अगर हम बात कर लेते हैं बैटिंग कार्ड की तो गुरुनारत ने बाइस बनाए बीस के नोगा सामना किया जो है वो चौके लगाएगी उनकी जान से कोशाल परेरा ने लगाएगी उनकी जानिप से भी लगाएगे जहाँ पर साथ फ्रिका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साथ फ्रिका की जानिप से पहली विगेट अट हाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरुनारत ने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बले का इंसाइड जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टोर से टकराई और इस तरह विगेट के लोज कर दिया कुरुनारत ने अपनी अब दोस्तों अगरम बात कर लेते हैं बॉलर्स की तो आज जलूंगी लगे दीने पांच अवर्स करवाए विगेट कपने नाम किया तो उन्होंने छे वर्स में तेरा रंस देते हुए एक पिकट कपने नाम किया अकेश्यम महाराज ने तीन अवर्स करवाए और तीन आव वो कह लीजिए के मेरन करवाते हुए साथ रंस दिया और कोई बीडियकर को अपने नाम किया तो सिचुएशन जो हो दोस्तों कुछ यूँ ही है कि सिरलंका के टीम जो है वो पोड़ा सा स्ट्रॉगल कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूरत है और अगर सि कुछी देर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जोइन कर लूँगा अब से कुछी देर के बाद दो बारा तब तक के लिए आता हम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा कि आज सिरलंका के टीम पूरे दिन क और 350 के दर्मयान अगर 300 लंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बाद आने वाले जो अगले प्लेयर है वो अपनी रीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो पाएंगे या पिर नहीं तो दोस्तों साथ ही रहेगा तमाम दोस्तों कुछी देर के ब्रेक है और मैं आपको ज्माइन करूंगा आपसे कुछी देर के बाद तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों हमारा साथ जो है वो यही देते रहेगा तो दोस्तों मैच जारी है टीम सिरलंका और टीम को जीते हुए पहले बाइटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिब से आज अच्छे क्रिकेट खेलेगी शुरुवाती अबर्स के अंदर उन्द हुने तेज क्रिकेट खेलने की कोशिश की और एक वक्त पे टीम सिरिलंका का जो और रहा था लेकिन उसके बाद हुआ करते हुए थोड़ा स्ट्रोगल करते हुए हमें दिखाए दिए टीम सिरिलंका इस मैच के अंदर जहाए एक सुदो रहा टीम सिरिलंका का स्कूर तीम विकट के नुकसान पे 25 सवर्स का खेल जब मुकमन हुआ और लंच ब्रेक जो हो दोस्तों इस मैच के अंदर आ गई इस सब्सक्राइस वागत्र सिच्वेशन कुछ यू है कि लंच ब्रेक है और लंच ब्रेक बाद खेल का आगाज अब से कुछी देख बाद हो जाएगा अगास हुए एक ताहुए तेन बजे लंच ब्रेक अगास हो जाएगा है जा अगर भार खेंडिया को यूग जब्रव तो चौके लगाएगी उनकी जानिब से लगाएगी उनकी जानिब से लगाएगी जहां पर साउथ फ्रिका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साउथ फ्रिका की जानिब से पहली विगेट अट हाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरणारत ने गट करना चाहते थे गेंग को लेकिन गेंग बले का इंसाइड जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह विगेट के लोज कर दिया कुरणारत ने अपनी अट इसी तरह दोस्तों कुषाल मेंडिस की बात कर लेते हैं तो चबवन के स्कोर पर उशाल मेंडिस बड़ा शौक खेले के चकर में आउट हुए और उशाल परेरा आज वो चबवन के ही स्कोर पर आउट हुए थे और इस तरह टीम सिरिलंका जो है वो मैच के अंदर श्र कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जरूर थे और अगर सिरलंका प्लेयर एक बड़ी पार्टनर्शिप लगा लेते हैं तो दोस्तों यह एक बहुत ही अच्छी चीज रह सकती है टीम सिरलंका के लिए जहां अब 102 है टीम सिरलंका का स्कोर तीम निकेट के नुकसान पे 25 अवर्स के बाद लंच ब्रेक का एक तदाम अबसे कुछी देर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जॉइन कर लूँगा अबसे कुछी देर के बाद दोबारा तब तक के लिए आता हम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा क कि आज सिर्य लंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज किस दिन के अंदर 65 हवर्स का खेल जो है वो होना अभी भी बाकी है और जो अच्छा स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मयान अगर टीम सेटलंग का स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बादाने वाले जो अगले प्लेयर है वो अपनी टीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो प गहीएगा तो दोस्तों मैची जारी है टीम सेर्लंका और टीम साथरिका के दर्मयान और मैच की क में भाद करने का निकरने और उनकी जानिब से आज अच्छी क्रिकेट खेलेगी शुरुवाती अबर्स के अंदर उन्दे तेज क्रिकेट खेलने की कोशिश की और एक वक्त पे टीम सिरिलंका का जो और रंडेर था वो छे के आसपास चल रहा था लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूँ के यहां पर सिर 25 सवर्स का खेल जब मुकमत हुआ और लंच ब्रेक जो हो दोस्तों इस मैच के अंदर आ गई इस वगद सिच्वेशन कुछ यूँ है के लंच ब्रेक है और लंच ब्रेक के बाद खेल का आगाज अब से कुछी देखे बाद हो जाएगा पाक्स्तानी मतिम ताबिक तीन बज कार्ड की तो गुरुनारत ने 22 रंज बनाए 20 के लोगा सामना किया जो है वो चौके लगाएगे उनकी जानिब से भी लगाएगे जहां पर साथ फ्रीका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों हम देख लेते हैं तो साथ फ्रीका की जानिब से पहली विगेट अठाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरुनारत ने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बले का इंसाइड एज जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह विगेट कलोज कर दिया कुरुनारत ने अप सब्सक्राइब करते हुए अचम-पर कर्वाज दोस्तों अगरम बात कर लेते बालर्स की तो आज जल्लूंगी नगे दीने पांच अवर्स कर वाए निस तरह लुक्यलka कर वाये विगेट कफ़स कर वाई और ती सी पामला ने जो है वो पांच अवर्स कर वाये और तीस नो तो कह लीजिए के मेडन करवाते हुए साथ रंस दिया और कोई भी विकट को अपने नाम किया तो सिचुएशन जो हो दोस्तों कुछ यूँ है कि सिरिलंका के टीम जो है वो फोड़ा सा स्ट्रोगल कर रही है इनको एक बड़ी पार्टनर्शिप के जुरूरत है और अगर सिर देखे बाद दोबारा तब तक के लिए आता हम दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा कि आज सिरिलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज किस दिन के अंदर 65 हवर्स का खेल जो है वो होना अभी भी बाकी है और जो अच्छा स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मयान अगर टीम सटलंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब दिखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बा सब्सक्राइब करेंगा अब से कुछी दिर के बाद तब तक के लिए हमारा साथ जो है वो यही देते रहेगा तो दोस्तों मैच जारी है टीम सिरलंका और टीम साउथ फ्रीका के दर्मयान और इस मैच की दोस्तों अगर हम बात कर लेती हैं तो ये मैच संचूरियन के मुका काम से खेला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टैस्ट मैच के अंदर टीम सिरलंका और टॉस को जीते हुए पहले बालिंग करने का बैटिंग करने का फैसला किया और उनकी जानिब से आज अच्छी क्रिकट खेलेगी शुरुवाती ओवर्स के अंदर लंका के टीम लगातार जो है वो विकेट को लूज करने का शुरू कर दिया और विकट लूज करते हुए थोड़ा स्क्रोगल करते हुए हमें दिखाए दियो तीम सिर्लंका इस मैच के अंदर जहाए एक स्विक्ज दो रहा टीम सिरलंका का स्कोर 3 लिगाट के नुकसाम पे तीन बच लेते बॉलर्स की तो आज जिल्लूंगी नगेदी ने पांच आवर्स करवाएं इसी तरह दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उल्दर की तो उन्हें छेवर्स में तेरा रंज देते हुए एक विकट अपने नाम कि आकेश्यम महाराज ने तीन अवर्स करवाएं और तीन अवर्स के अंदर उन्होंने एक जो है वो कह लीजिए के मेरन करवाते हुए साथ रंस दिया और कोई भी लिकट का अपने नाम किया तो सिचुएशन जो है दोस्तों कुछ यूँ ही है कि सिरिलंका के टीम जो है वो थोड़ा सा स्ट्रॉगल कर रही है इनको एक बड़ प्लेयर एक बड़ी पार्टनर्शिब लगा लेती हैं तो दोस्तों ये एक बहुत ही अची चीज रह सकती है टीम सिरिलंका के लिए जहां अब 102 है टीम सिरिलंका का स्कोर तीम निकेट के नुक्सान पे 25 अवर्स के बाद लंट ब्रेक का एक तकाम अब से कुछी देर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जोइन कर लोगा अब से कुछी देर के बाद दुबारा तब तक के लिए तो आम दोस्तों दें वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्सक्राइब करते जाना है और देखना होगा के आज सिरिलंका के टीम पूरे दिन का खेल खेल पाएगी या फिर नहीं याद रहे दोस्तों के आज किस दिन के अंदर पैंसर्ट हवर्स का खेल जो होना अभी भी बाकी है और जो अच्छा स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर वो I think 280, 300 और 350 के दर्मियान अगर टीम सेटलंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बादाने वाले जो अगले प्लेयर हैं वो अपनी रीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो पाएंगे या फिर नहीं तो दोस्तो साथ ही रहेगा तमाम दोस्त कुछी देर के बेक है और मैं आपको जोइन करूँगा आपसे कुछी देर के बाद तब तक के लिए आप तमाम दोस्तो हमारा साथ जो है वो यही देते रहेगा तो दोस्तों मैच जारी है टीम सिरिलंका और टीम साउथ फ्रीका के दर्मियान और इस मैच की दोस्तों अगर हम बात कर लेती हैं तो ये मैच संचूरियन के मुकाम से खेला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टैस मैच के अंदर टीम सिरिलंका ने और टॉस को कोशिश की और एक वक्पे टीम सिरिलंका का जो वो रंडेर था वो छे के आसपास चल रहा था लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूँ के यहां पर सिरिलंका की टीम ने लगातार जो है वो विगेट को लोज करने का शिल्सला शुरू कर दिया और विगेट को लोज करते हुए थोड़ा स्क्रोगल करते हुए हमें दिखाए दिए टीम सिरिलंका इस मैच के अंदर जहां एक दो रहा टीम सिरिलंका का स्कोर तीन विगट के नुकसाम पे 25 सवर्स का खेल जब मुकम्मद हुआ और लंच बेक जो है दोस्तों इस मैच के अंदर आ गई इस वगत सिच्वे जब रहा गाए गाए अगर हम बात कर लेते बैटिंग कार्ड की तो गुरुना रत ने इनने 22 रंज बनाए 20 गेनों का सामना किया जो है वो चौके लगाए गी उनकी जान से कुशाल परेरा ने 16 गेनों का सामना किया दो चौके लगाएगी उनके बले से अंडी सी तरह जानिप से भी लगाएगे जहां पर साथ फ्रीका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साथ फ्रीका की जानिप से पहली विगेट आठाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरोणारतने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन गेन बले का इंसाइड है जो है लेने के बाद जाकर विट्व से टकराई और इस तरह विगट कर दिया को नारतने अपनी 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 अंडी सितरह दोस्तों कुछाल मेंडेस की बात कर लेते हैं तो 54 के स्कोर पर उचाल मेंडेस बड़ा शौक खेले के चकर में आउट हुए और उचाल परेरा आज वह फ्वी चवंस के ही स्कोर पर आउट हुए थे इस तरह टीम सिरिलंग का जो है वह मैच के अंदर स्ट्रय करते हुए अड इसी तरह दोस्तों अगर बात कर लेते बॉलर्स की तो आज जिल्दूंगी लगे दी ने पांच अवर्स करवाए इस तरह दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं उल्दर की तो उन्होंने छे वर्स में तेरा रंस देते हुए प्रिकट के नाम किया के्शाम माराज ने तीन अबर्स करवाया और तीन अबर्स के अंदर उन्होंने एक जह है वो कहली और मीडन करवाती में साथ रंस दिया है और कोई भी बिकट अपने नाम किया तो सिचेशन है थो कोछ यूँ है कि सिरिलंका की टीम जो है वो फोरा सा स्ट्रगल कर रही है 공 içer Next परहद और अगर सिरलंकाант प्लेयर एक बड़ी पात्रेश्प लगा लेती हैं तो दोस्तों यह एक बहुत अची चीज रह सकते है टीम सिरलंका के लिए जहां अब एक्सोद है टीम सिरलंका का स्कोर तीम निकट के नुकसाम पे 25 अवर्स के बाद लंच ब्रेक का एक अपसे कुछी देर के बाद हो जाएगा और मैं आपको जोइन कर लोगा अपसे कुछी देर के बाद दोबारा तब तक के लिए आता हूं दोस्तों ने वीडियो को लाइक करते जाना है चैनल को सब्स 280, 300 और 350 के दरमयान अगर टीम सिरलंका स्कोर बना लेती है तो ये एक बहुत ही अच्छा स्कोर रह सकता है बरहल अब देखना होगा कि ये दो प्लेयर और इसके बाद आने वाले जो अगले प्लेयर हैं वो अपनी टीम के स्कोर को यहां तक लेकर जाने में काम्याब हो अफ्रिका के दरमयान और इस मैच की दोस्तों अगर हम बात कर लेती हैं तो ये मैच संचूरियन के मकाम से खेला जा रहा है जहां पर आज टॉस को विन किया पहले टैस्ट मैच के अंदर टीम सिरलंका ने और टॉस को जीते हुए पहले बालिंग करने का बैटिंग करने का किया और उनकी जानिब से आज अच्छी क्रिकेट खेलेगी शुरुवाती अवर्स के अंदर उन्हें तेज क्रिकेट खेलने की कोशिश की और एक वकपे टीम सिरिलंका का जो और रूंडेर था वो छे के आसपास चल रहा था लेकिन उसके बाद हुआ कुछ यूँ के यहां पर सीरिलंका की टीम ने युखातार जो है वीचो लुज करने का श्रूषक मैश शूरू कर दिया और विखडों करतेव हैं धिखाए दिचिह दाःम का इस मैंस के अंदर र inhattom दो रहा टीम सिरिलंका का स्कोर 3 लिषय को नुक्सान पे 25 सवर्स का खेल जब मुकमल हुआ और लंच ब्रेक जो है दोस्तों इस मैंच के अंदर आ गई इस वगत सिच्वेशन कुछ यूँ है कि लंच ब्रेक है और लंच ब्रेक के बाद खेल का आगाज अब से कुछ ही देखे बाद हो जाएगा पाक्स्तानी वक्ति मताबिक हुँ कि वहषरे का आगात अगोओ जाया के इंडिया को इक इन्स मताबिक सब्सेट इन तीन नंच ब्रेक का आगाज यूँ है चार बच दूर्शार परेंण को परियों नंग सैंदेटों ने 22 रंज बनाए 20 के नोगा सामना किया जो है वो चौके लगाएगे उनकी जानिब से भी लगाएगे जहां पर साथ फ्रीका की बॉलिंग लाइन को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो साथ फ्रीका की जानिब से पहली विगेट आठाइस के स्कोर पर हासिल की गई कुरणारतने गट करना चाहते थे गेन को लेकिन बले का इंसाइड जो है वो लेने के बाद जाकर विक्टो से टकराई और इस तरह विकट कर दिया कुरणारतने अपनी अपनी एंडी सी तरह दोस्तों कुछाल मेंडिस की बात कर लेते हैं तो चबन के स्कोर पर जहां जो अकादे मारा है एक्स्ट्रा कवर की जाने बनेबाज ने लाज जबावन्दा से स्केन को खेला और बेज दिया बांडरी लाइन के बाहर चार रम्स के लिए को भाई ゃणोने दोस्तों मैं जारी है टेम सिरलंका टीम साथफटरीका के दर्मयान और इस अच्य दोस्तों एक अच्छा दार चलती धोंदोटीम के दर्मयान यहां पर अब डीकिट का सिसला जो बन दोनों टीम के दिर्मयान जारी है एक सचे है score team we get to look Santhi Austin के बाजार जाती की गें को किया है लीजन इडिया विकेट के पास dot delivery के साथ है score रहते हुए अबी स्माइच के अंदर 106 on the loss of 3 बिग्ट जहां पर अब दोन जैडी सिल्वार डिदन जैडी सिल्वा के साथ दूसरे प्लेयर जहां पड़ी अंदास अपने वाले बादी के सिसले को आगे जारी रखे हुए लेट में ओपन यूर चैट आप तमान दोस्तों की चैट भी जो है वाब मेरे सामने आते हुए the man by words out more than welcome to the system people are questioning about that run scored by team sir lankan possession no matter how they how many runs scored or if I can't 100 the important thing is the anyhow they have scored a rather it's a 50 or 100 array by cable here high up this time bhandra or are you trying to say here tell विडियू पर याद ब्रोट याद विजी विडियू जैसलिक थे बॉट दिलिट के साथ हो जाएगा स्कूर एकूर एक सोचेटीम से लिंक आप नुकसाप हां जी हां जी हम तो चाहेंगे कि बाक्सान के टीम की बैटिंग आपको आखरी सेस्ट में ही आजाये तो चीज जाओंगी टीम पाकसान के लिए वो टीम है जिन वने अभी तक तीन विक्टों को हासल किया पूरे दिम के अंदर वो कल दो सेशन के अंदर विकेट्स को अपने नाम करेगी ऐसा होता है या नहीं कि अधर नियू काप्या तुल यह विल आटोमेटली साही होगा जी तो दोस्तों स्कोर रहते हैं वह इस मैंत कब दर एक सोचे थी मिखट के नुक्सान पर मौमादरी बाई हमार साथ मोजूद है और इसके साथ आप जो भी दोस्ते नहां का इस से मोजूद ही है जी तो दोस्तों सोरी कुछ टेक्निकल लिशूज की वज़ा से लाइस्यूम बंध होगी थी और अब हम दुबारा से आपके साथ जुड़ चुके हैं मौमादरी बाई हमार साथ मोजूद है मौमादरी बाई ने हमें जवाइन का रखा है बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमारे साथ रहने के लिए जहां पर एक सुदस होचका है टीम सिरलंका का स्कोर तीन विगेट के नुक्सान पर सिरलंका के टीम बड़िया क्रिकेट खेलते हुए 110 स्कोर तीन विगेट के नुक्सान पर इस ग्राम के उपर सबसे बड़ा स्कोर जो है वो हाशी मामला ने मना रखा है जिन्होंने 208 रंस के लाजवावी निंक्स के लिए थी 373 गिनों के उपर 301 गिनों के उपर दस्टनीज के खिलाफ पर 2014 तोतरा दिसंबर का वो दिन था जब आशी मामला ने कब माल इनिक्स के लिए थी इस संट्योरियन के इस सूपर स्पोर्ट पार्क के उपर जहां पर आज सिरलंका की टीम 110 पर महुझे तीम लिगर के नुक्सान पे अंदर आते हुई यह गेंद जाकर बले के कहली जिए के बिलकुल अंधरूनी कनार को चुले के बाद विक्टो में जा रही थी लेकिन वहां पर फिल्टर ने यह फिल्टर नहीं बोल सकते लेकिन बैट्समेन की अच्छा समयधारी जिन्होंने इस गें को डिफ्रेंड किया दुबारा स सब्सक्राइब करेंगे जिन्होंने अब तका थावन गिन्हों का आज है वो सामना कर रखा है और अब गेंबाद अपनी बालिंगे सिस्लेव रखेंगे जारी आपर दावी के दॉना शुक्या थे इस्वे आम पार प्रोस्क्राइब का शुक्राइब अगें बढ़िया शूर्ट एक्स्ट्राइब की जाने बढ़ एकर लेते विए प्लेयर दोस्त्रे लिए रून के ल जल गया था कि यहां पर को नाया है अरे भाई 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 लगेंड रियानी इस विदास वलकम तो दिस लाइव सिम और माई इंटरनेट इस क्रीटिंग बिट आफ इसुदिन दिस लाइव सिम तो सोरी इसके लिए आप तमान दोस्तों से अड्वांस में यहां पर अ 112 रहते विसको टीम सिरलंका का तीम विगेट के नुक्सान पे गेंड बाज एक दवा फिट से रहेंगे तयार अबर दा विगेट दॉन अश्रू क्या थेज़ों एंपार को ग्रॉस क्या गेंड क्या स्ट्रेट हिट क्या है इस गेंड को स्ट्रेट हिट और लवली हेट एक और चॉका लगते हुए इसकीं पर मिंडल अफ्ट बैट स्केंड को स्मेश कर दिया था और गेंड बढ़ते हुए जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौक स्ट्रेट के लिए वा क्या बात है कि वाहा क्या बात है दोस्तों मिडल अब दा बैट स्मैश किया था इसके इनको और काफी अच्छी लाया में दिखाई दे रहे हैं इसके बैट्समेन जिनका नाम है दनन्जायदी सिल्वा एक और चौका लगाते हुए और अब जाचोगे अधिसन दनन्जायदी सल्वा 34 के स् इस दफा इनको गैप में खेलनी में नाकाम रहे हैं बैट्समेन और डाउट डिलिवरी के साथ स्कोर रहे गाइगा इस मैंच कंदर 116 तीम से लंका थी मिकेट के नुकसान पे 148 के साथ करवाएगी यह गें थी पुल करना चाहते थे बलेबाद इसके इनको लेक्सायद के दिआने बल लेकिन गैप में जो जो है वो खेलने में नाकाम रहे बैट्समें लिसके इनको तरह बरहल पार्टनर्शिब देखिये 52 रंस्के का लाजवाब पार्टनर्शिप जो है वालगते हुए इन दोनों प्लेयर्स के दरम्यान आला किसम की पार्टनर्शिप जो है वो तरतीब देते हुए दोनों प्लेयर जहां जब पचास की स्कोर पर चावन की स्कोर पर टीम सिरलंका दें अपनी टीम विकेट को लोज कर दिया था लेकिन उसके बाद अच्छा अच्छा आगास देते हुए अच्छी पार्टनरिशिप लगाते हुए फ्लेर रहा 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 हुए लिव को लिट के आज जाने डिया वैकत के पर के पास और डॉट देलेवरी के साथ 116 रहे रहे को टीम स्रिलंका दिम का च्छान पे 30 आवर्स केल अचलब मुकमल होच का है यापको मोइल भापस मील्या Do you have your phone? जी तो.. परेडा is with us, Welcome to this livestream bro How are you? This is..This match is going to be VERY interesting If Sri Lanka is able to make 300 runs I think 300 targets will be a good thing Lead is a good thing सिरलंका वाट डू यू से गाइस सिरलंका की टीम को आज किस मैच के अंदर कितने रंज बनाने का ही मेरे हिसाब से 300 टोटल अच्छा रहेगा क्योंकि साथ प्रिका की बलेवादी भी जो है वह इतनी अच्छी नहीं है इतनी एक्स्पीरेंस नहीं है और एक दफा फिर अंदर यह आई नो दाट बच्चों के बाद से बढ़े बहाने जो है वह नहीं होते आज कर अगर बच्चे यह वाले काम करें तो उनकी बात मानी जा सकती है यू आपको जो है वो इससे पहले भी है कि यूज करना चाहिए था इन स्लिप के साथ था बॉलर था यार आप्शन के बा सब्सक्राइब और को इंदर पहली सीडिस के रही है तिम साथ फिका यहां पर नगेदी ने साथ अवर्स के अंदर 25 रंज एक विगट को अपने नाम किया है कोई नहीं जब बंदा फेल हो रहा हो तो बार बार ट्राइब करना चाहिए आप्शन के बाहर जाती विगें को लिप किया और जाने दिया है विकट के पर के पास टॉट डिलिवरी के साथ स्कोर रहेगा 116 इन विकट के नुकसां पे 150 की पेस के साथ बॉलिंग करवाते हु आर युज पोर्टिंस विलंका और साथ विका अज एक में पूर्ट इम पोर्टिंस गो लंकान टीम इस अशिंटीम सो राट्स वाइब काई बिल्स पूर्ट अबिल्स पूर्ट पूर्ट इस अजय को पेकिपर इस गैन को पकटने में रहेंगे नाकाम और गेंड जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चोके के लिए अकास ने हमें जो इनका रखा है कविश कविश अकास जो है हमार साथ मोजीद है वल्कम तो इस लाइफ शूर्ट पिच्छ गेंड थी और इस गेंड को विगट के पर भी थामने में आकाम रहे है और गेंड बढ़ते हुए जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चाके के अब वो कमल होते हुए जैसिंगे प्रेयरा वल्कम प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब येस ब्रो उनको कोई बैदी फिट तो नहीं होगा वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब करने का लेकिन ये है कि अगर आप कर देंगे तो ये कची चीज रहेगे इसे चैनल तो यू कन सब्सक्राइब कर देंगे तो नहीं कर पा रहे तो मांसरत शीज के ये तो दोस्तों स्कूर रहते हुए एंड सब्सक्राइब को नुक्सामते और इगें पाराती विगें को फ्लिक्या है लेक्साइड की जानेब एक और सिंग् सिंगल आते हुई सिंक्यूपर और सिंगल के साथ था था अंजी अंजी कर लीजिए क्योंके मोडिरेटर की जॉब भी आप अच्छे से सरंजाम दे रही है तो सैंक यू सो माच अंदर आती हुई गें बहुत बढ़ी अपील करते हुए सारे का सारा जोर उनको ने अपील करने पे लगा दिया लेकिन अमपार ने कहा ना मैं ना चुट के नुक्साम पे बढ़िया मैं चलते हुएं दोनों टीम्स के दर्म्यान जहां पर अंदर आती हुई गें थी और बल्ले को मिस्स करते हुए गें जाकर टकराई है पैट से अपील हुई बड़ी अपील हुई इस गें के उपर लेकिन अमपार का इशारा के बाट्स में नॉ मुझे लगता है कि इनको रोकना काफी मुश्किल है इनकी बॉलिंग के उपर अगर आप विकेट को ही बचा लेंगे तो यह सबसे बड़ी बात होगी बड़ी अखरेकर चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्म्यान जहां पर एक दवा फिर गेंबाद अबर दवाई कर आएगें क्या योर कर लेंजे गेंबले का बारी किनारा लेगी और आउटसाइड जोने के बाद गेंजाएगी एक्ष्वा कबर के पोजिशन पर मजूद के पास और अब स्कोर रहते हुए इस मैंच के अंदर वन हंडर एंट वंटी थ्री अंद लास अफ्री बिगेट्स अच्छी क्रिगेट चलते हुए और अब निमनलेंड डिसिल्वा की दोस्तों बात कर लेते तो पेस की उपर काफी जदा स्ट्रॉगल कर रही है अपने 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 मौड हैं और वो आगे हैं अब मैंजा नहीं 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 है अगर आपको कोई काम है तो युकें गो ऐस किसम को छोटे काम नहीं करते से बीच इसे बीच इसके इन को फिकाद यहलेक्स आट की जाने बाद याशर्ट डिसल्वा के मलेसे सिंगल निकलते वे इस जिंग आडर रहा सीगल के साथ एक्षाथ ऑबी सो ते वे स्कोटीम से लंका तीम आटीम अट कर दो सांपी यह जाल निकल तो मचल फर स्विंगेर शुक्रिया और के यह कि आट आट अट इस पाप आट इस बाइब आट तो बाइब आ यह जाने जा बाइब आट पाट इस ने कर रहा लेकिन जो बाइब आट रह एं हम उनको माइब आ रहें हैं वनिंदुहारंगा आट मिश्राच बाउट इस बाइब आट यह जाने लेकिन रहें आकाम डॉट दिलिविके सास को रहेगा एक स्वेज़ा आट इस ने किन पे राइब लग नाग भी बेक्त बाइब लेक्स लिग उसे लिए रहें है तो आट यह जो ने विए प्राइब आट रहें पाट रह the spinners in their squad so it's a good option is the good matchman also i think yes is the average batting average in the t20 and odi matches is the 18 i think 18 k average ranking so it will be a good inclusion in team sir london swar squad is already CMD कि इसकेन को ड्राइब कर दिया है एक श्रा कवर की जाने बांदा शॉट और फिल्डर की इतनी इला जवाब एफट जिन्होंने डाइब करते हुए इसकेन को रोकार यकीनी चौका जहाँ वह अपनी टीम के लिए बचा अच्छा शॉर्ट था एक शॉट आक शॉट कवर की ज होता है बुचका है बंती दे हमें जवाइं का रखा बहुत वाँ शुक्रिया आपका जसाथ आने के लिए अलोवन वेल्कम तो इस लाइट श्रीम आज वेल इन रंस का हो जाएगा दोस्तों इजा फार इन रंस के साथ हो जाएगा स्कोर एक सटाइस टीम से लंका थीन के जानिब के फिल्डर मौजूद करेंगे फिल्ड बरहल सिंगल आते वे स्केम के उपर और सिंगल के साथ हो जाएगा स्कोर अब एक सटाइस टीम से लंका तीन विगट के नुकसां पे तीस आश्वरिया पांच अवर्स का खेल इस मैंच के अंदर अब तक मुकमन हो चुका है यहां लूंगी नगेदी का आठ मावर और आट मेंवर के अंदर उन्होंने तीस रंस देते वह एक पिकट का पने नाम किया है ठंड जो है वो दोस्तों काफी ज्यादा है और ठंड होनी की वज़ा से बैट्समें प्लेर्स जो है वो इतनी अच्छी परफॉर्मेंस फिल्ड में नहीं दे पा रहे है बरहल अब जो है वो सिच्वेशन को चुछ हूँ के स्कोर रहते हुए 128 तीन विगट के नुकसां पे विगती सवर्स का खेल मुकमल होते हुए रंड रेट बहुत ही बढ़िया है वालीकम अस्सलाम आम आरिया से बाई क्या हल चाल है आपके उमीद करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे है रोफियत से होंगे एंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस पंदीमल 25 पर हैं और डेसिलवा इक्तालिस के स्कोर पर मौलूद हैं दोनों प्लेयर अच्छे स्ट्राइक रेट के साब खेलते हुए खासतोर पर डेसिलवा जिन हुने इस सेशन की बात कर लेते हुए उस सेशन के अंदर छे वर्स होए चबीस रमजाए हैं और कोई भी विगट का लोज नहीं क्या हुए टीम स्रिलंका ने एक लिए पाट पर आती विए बहुत बढ़ी अपील बहुत बढ़ी अपील लेकिन अंपायर साहिब कहते हैं के नौट आउट का इशारा अंपायर की जाएम से नौट आउट का इशारा दिया जाएगा और इसके बाद अब एक सों तीस रहते हुए स्कूर तीम लिकेट के नुकसान पे लवली पीस आउट बॉलिंग विए गैन थी और पाटज पर आती हुए इसके इंट को फिक करना चाते थे बैसमन धट साइट के जाने ब गैन उंके बल्ले को मिस कि और बल्ले को मिस करते हुए जाकर क्कृ ये गैन पाट से लेकिन लेक साइट को लेक्सम को मिस्स कर रही थी अगेंद इस वज़ा से नोड़ाउब का शारा दिया गया हैं पार के जान से एक दबाँ फेर अगली गेंद आसन के बाद जाते वी शॉट विच अगेंद बाकफट पर रहते हुए डिफेंड क्या है इसके इनको खबर की जानिब सिंगल का इजाफा एक सो तीस रहते हुए स्कोर्टीम सिरलंका का तीन विगेट के नुक्सांद पे एक सो तीस रहते हुए स्कोर्टीम सिरलंका का तीन विगेट के नुक्सांद पे एक तीस आशार या दोवर्स का खेलिया मुकमद होते हुए जहां चंदीवल ने जब इस रूंज बना रखे हैं सड़सर के लोगा सामना क्या हुआ है देशल बाने 59 डिलिवरी स्क्राइब पर 41 रूंस की जो है विलिंग स्केल रखी है जहां तीन स्लिप के साथ अगली गें दास्तों के बाएट जाते हुए गेंट को डिफेंड किया है और और वाइंट की जाने पॉइंट की पॉजिशन पर बाकप्वड पॉइंट की पॉजिशन पर रहा फिलिटर मौजूद करेंगे इस गेंग को फिल्ड डॉट डिलिवरी के साथ 130 रहते वे स्कों टीम स्रिलं का नियों टॉस को जीते में पहने बॉलिंग करने का पैसला किया आज की स्मेंच के इंदर संचुरियन के मुकाम से इमाच इंदोनों टीम्स के दर्मयान इस वखर लाइब खिला जा रहा है 130 is the score on the loss of 3-1 C C Beachis Gain को straight hit किया है lovely shot और गेंबरते होई जाएगी बंडरी लांइन के बाहार एक और खुबसूरत चाखे किलिये what a lovely hit by this fair wicked to wicked आथी we gain thi और रिस Gain को smash कर दिया था लॉंग ओफ एक लीजे के लॉंग और लॉंग ओफ के फिल्डर के दिर्माद में से बाउंडरी लाइन के बाहर चाहके के लिए सिर्लंका को एटलीस तीम सो पचास रूंद बनाने होंगे और अगर सिर्लंका की तीम सो पचास रूंद बना देती है तो इससे बढ़कर और कोई बात नहीं होगी बहुत ही बढ़ी चीज रहेगी यह टीम से लंका के लिए जो आका दे मारा है बाई आम बैक वेलकम बैक फुल किया है लक्साइट के जाने बेक और अम्दा शॉट और एक और सिंगल आएगी सिंगल के साथ स्कोर बढ़ेगा और हो जाएगा एक सचान तीस तीन विगट के नुकसां पे आई इस वर प्लेफर माइश सेहत और हैंब बहुत शुक्री आपका कि अधर के गरीब दोस्तों है हमार साथ जुर्टे हुए बहुत बहुत शुक्रिया आप तरान दोस्तों का साथ रहने के लिए अला टैस्ट में जो है वह दोस्तों इन दोनों टीम्स के दर्माइन इस वह जारी है जारी है तो पैंटी सोच कहा है स्कूर तीन मिकट के नुकसा पैप यू के नास्क निया निकांड फ्क्वेस अंदर आती विए इस दपांपार के उगली फिजा में उठ जानी चाहिए जी नहीं दोस्तों आम पार ने दिया है नोर्ट आवका शारा और देखना होगा के अब तीम सिरिलंका जो है वह माफके लिगा टीम साउथ विका र विल्डर और कप्तान जो है वो रिवीव लेते हुए कप्तान डिकॉक जो है वो रिवीव लेते हुए दोस्तों और देखना होगा कि रिवीव के अंदर काम्या भी होती है यह नहीं जी हां दोस्तों रिव्यू ले आगया है साउथ स्परीका की जान से बड़ा मुखा हो सकता हम आज के अंदर वेसीन रिव्यूड नोच्या की ये गेन थी पटकी हुई गेन थी अंदर की जानी बाई पड़के ये गेन दोर थोड़ी सी हाई है ये गेन लेकिन दनेश चंदीमल अपनी क्रीज के अंदर रहकर खेल रहे थी इसके इनको फ्लिक करना चाहती थी इसके इनको लेक साइट की जाने मुकमल तोर पर इसके इनको मिस कर दिया और गेन बल्ले के पास से गुदरते हो और इनल डिसीन नौटाव पिचिंग आउट साइड ओफ इंपक्तिन लाइन रिगेट संपार कॉल वेकेट संपार कॉल जिसका मतलब यह होगा कि वेकेट बच जाएगी टीम स्रिलंका की टीम जहां वह सिरलंका की विकेट जो है दोस्तों बचते हुए टीम सिरलंका की नोट आउट का शारा दिया गया है अब इस सेशन के इंदर अब जो है वो आदे गैंटे का खेल गुज़र चुका है दोस्तों दोगेंटे का ये सेशन थे और अमार भाई अब आया 10 मिनट पहले जी तो दोस्तों अगर हम बात के लेते हैं नीटारी की तो 8 हबर्स के इंदर 30 रंस देते हुए एक विकेट का आपने नाम क्या है नोट्याने 10 हबर्स के इंदर 32 रंस देते हुए एक वीकेट को जो है ब़िए आपट तक चटका रखा है जहाँ 28 की स्कोर पर पह स्कोर पर रगिरी दूसरी विएट चबवंक does Roman के स्कोर पर गिरी और तीच्री विएट भी बढ़ी अंदासे आगे जलते ह arose इन दोनों टीम्स के लिए साफ्थ विका की टीम विकेट्स की तलाश में हैं जब कि स्रिलंका के इन दोनों बले बाजों के दरम्यान एक यासी रंस की एक अच्छी पार्ट्रिशिप चलते हुए अच्छा शॉर्ट लगेगा सिंगल आते हैं और दूसरे रंस के लिए बापिस आएंगे यह दोनों प्लेयर सिंगल को डबल में कनवर्ट किया और दो रंस के साथ हो जाएगा स्कोरिस मैंच के दर मेणदर एकल सेलह तेंम का टीम को प्लिक करकिया था अपनी कलायों कि सहारे लेक्साइट के जाने दो रंस का इजाफार दो रंस के साथ हो जाएगा स्कोरिस मैंच के अंदर 137 स्रलंग का तीन विकेट के नुक्सान पे 32 आशरिया एक वर्स का खेल मुकमल होते हुए दोस्तों स्कोर रहते हुए 177 स्रलंग का तीन विकेट के नुक्साम पे जहां डिसल्वा ने अर्ताली स्रूंज बना रखे चौन सट्ट गेनों का सामना किया और भूने 68 गेनों का जो है वो सामना कर रखा है इसल्वा दो रंस की दूरी पर अपनी 50 से पर आते हुए गेन को फ्लिक करना चाहते थे बैट्समें लेक्सार की जानेब सिंगल के साथ 130 रहेगा स्कोर्टीम सिरलंका का तीन बिगट के नुक्साम पे 32 शर्यतीन वर्सका खेली स्मेंस के अंदर अब तक मुक्मल हो चुका है जहां पर आज्या तो उसको विंद किया टीम सिरलंका दें पहले बैटिंग करने का फैसला क्या और रहा अच्छा फैसल कि अब आप करेंगे तो फिर वो जो मौझूद होंगे वो भी भाग जाएंगे क्योंके अभी दोस्तों की थोड़ी सी कभी है आप समके बाद जाते ही गेंट को डिफेंट क्या है आप साट की जाने शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर की पॉजिशन पर फुरिड मौजूद करते हुए अब एक सुर्टी स्रिलंका का तीम मिकट कर नुक्साम पे-पे-चासी मायल्स पर और की स्पीर से करवाएगी ये गेंट थी कि अच्छी गेंट बाद ही करवाते हुए आज कि स्वैंच कंदर सिर्य-लंकान बलके साथ प्रीकन जो हैं वो प्लेयर्ज अच्छी इन बाद गरवाते हुए और आप सिट्विशन कुछ यू है एक सुर्टी स्रहते हुए स्कूर्टी मिकट कर नुक्साम पे अच्छी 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 आज लिए और इंसाइड आज लिए और इंसाइड होने के बाद गेंग बड़ेगी और जाएगी लेक्साइड के जाने बैकपर्स को लेकी पॉजिशन पर फिल्टर मौजूद करेंगे फिल्ट सिंगल आएगी पर बड़ा शौट अरन डशाते थे लेकिन ऊंहां लख है क्यूंकर गेंद यह वो où अंदर N som si अचैने बाते ह में बैकपर्स के लिए नबहां सिंगल मिलेगिक संधिमल को सब्सक्राइगा उनका स्कोर 274 अकाउद ने सामना का रख रख़ा로 कि मैं वालतों में स्पैम करते हैं वो स्पैमर्स होते हैं और उनका काम ही यह होता है तो अभी फिलहाल इस चील्स को थोड़ा सा प्रोख दीजिए बाद में इंशाला जरूर करेंगे आश्रूं के बाहर जाते हुए गें इस गें को लिव किया बिना किसी चेर चार के जाने दिया ड दो रूज की दूरी पर हैं डी सिल्वा अपनी 50 से दो रूज की दूरी पर हैं डी सिल्वा वाले भाई साहब अपनी 50 से देखना होगा कि वो 50 जो हैं वो मुकबल कर पाएंगे या फिर नहीं पार्टनर्शिप दाने दुनों प्लेयर्स के दरमेयन पिच्यासी रंस की होते हैं देनजेडी सिल्वा ने जबके दिनेश Town Begin अब तक कर रखी है तो दोनों प्लेट के दरम्यान एक अच्छी और एक बड़िया पार्टिंशिप चलते हुए यहां 139 रहेगा स्कोर्टीम स्रिलंका का तीम विकेट के नुक्सान पे 23 समर्ज के बाद अब विडियो को लाइक करते हुए बश्यूक्त शुक्राइब करने के लिए पजल हक बोलते हुए स्रिलंका जिन्दबाद जी बिल्कु आप बोल सकते हैं क्या आप स्रिलंका के फ्रेंद है सब्सक्राइब करेंगे तो यूंद से लाइब करेंगे तो सिरलंकान टीम ने खूब इंटर्टेंड किया है अपने शाकीन को सब्सक्राइब को सिंगल के लिए खिला है लेक्साइब की जानिब मिर्वेकट की पॉजिशन पर फ्रेटर मौजूद करेंगे फिर सिंगल आएगी स्कें क्यों पर वैसे एन आपको बताता चलू कि कल को जो है वो हम सुबो तीन बजे लाइब आ जाएगे तो अगर किसी को आना हुआ तीन बजे तो आजाएगा पाकस्तान और टीम से लंका न्यूजिलैंड के मैच के साथ सुबो को तीन बजे तो ट्राइटू वेकप अर्डली इंदा मॉर्निंग तीन बजे नहीं लेकिन ये है के साथ 8 बजे 140 रहते हुए स्कोर्टी मिकट के नुकसान पे आप स यहां अलीगेंड को ट्राइब किया है लॉंग आफ की जाने सिंगल का इजाफा सिंगल के साथ हो जाएगा स्कोर 141 टीम मिकट के नुकसान पे तो दोस्तों 55 मायल पर और की स्पीट से बालिंग करवाते हुए और ये एक अच्छी पेस है कि अच्छी पेस के साथ बॉलिंग करवाते हुए 140 रहेगा स्कूर की मिकट के नुकसान पे अच्छा डिफेंसिव शॉट खेला गया दिनेश चंदीवल की जानिव से और इस डॉट डिलिवरी के साथ स्कोर रहते हुए 140 तीम स्रिलंका तीम मिकट के नुकसान पे यह सिल्वा ने 49 रंस बना रखेंगा सामना किया जब के चंदीमल ने 18 रंस बना रहे हैं बहुत तर्गेनों का सामना किया इससे बीच इसके उनको ड्राइब कर दिया है च्छा कबर की पॉजिशन पर रेक और फिल्डर करेंगे फिल्ड डॉट डॉट डिलिवरी के साथ 140 सब्सक्राइब कर दिया है इस दफार इस दफार जो है वो दोस्तों सिंगल आते हुए कि इंगल के साथ को बड़ेगा और हो जाएगा 142 सिरलंका का तीन विकेट के नुकसान पे चौनती सब्सक्राइब मुकमल होते हुए जहां पार्टर्शिप सब्सक्राइब मैं तो मार खाने पर भी ना ठूटनी ठंड में जी बिलकुल जरूर हो गया जरूर हो गया अच्छा हो गया ना उठे कोई बात नहीं लेकिन साथ 8 बजे तो आही सकते हैं आप आप आइम हेर ब्रो वेलकम वेलकम बैक शुक्रिया आपका साथ आने के लिए आमेर भाई तो दोस्तों सेशन मन के अंदर 25 वर्स हुए और 102 रंजाय तीन विगट को लूज किया और अगर हम बात कर लेते सेकेंड सेशन की तो सेकेंड सेशन के अंदर 9 वर्स हुए हैं 40 रंज बने हैं और कोई भी विगट कप तक लूज नहीं किया विकॉज अफ ट्व बने बाद भी आती है तो अगर वो शेल में चले गए तो फिर से रिलंग का पाक्स्तान को एक इनिंग से हरा सकती है लेकिन उनको बढ़िया खेलना होगा उनको शेल से बचना होगा और अच्छ इंदा से बढ़ते हुए हैं अपनी टीम को यह वो मैच के अंदर आगी लेक कि दोस्तों स्कूर रहते हैं 143 विकेट के नुक्सान पे अईली गेंद लेकर गेंद बास्ता यार कट क्या है है हमर क्या है इस गेंद को डी पॉइंट की जानेब फिल्डर की उम्दाफर थी डाइब करते हुए इस गेंद को रोका और चौका जो है वो दोस्तों लगते-ल सब्सक्राइब के लिए और हल दो रॉन्स आएंगे स्केंद के ऊपर और तीसरे रून के लिए वापिस आए ये दोनों प्लेयर रहतीन रूंस के जाफिके साथ हो जाएगा स्कूरिस में अचके अंदर अब 142 तीम से रलंका तीम विकेट के नुक्सान पे 145 तीम को अटेकिंग क्रिकेट खेलना होगा जी हाँ रिती सिंग गाला वेलकम तो इस लाइब साथ आने के लिए और जो भी दोस्त जहां का इसे मावजूद हैं वेलकम आप्रिवन तो इसलाइब स्लाइब स्लाइब हुए और अब वियान मुल्देब जो हैं वो बॉलिंग करवाने के लिए आएंगे लैट सीन की जानिव से किसक्सम की बॉलिंग करवा जाती है पार्स पर आते हुए पंडिकेबाद मजीद अंदर की जानिव जाएगी यह गेंद और वाइट बॉल का इशारा दिया चाहिस रहते हुए इसको टीम से लेलंका तीन विकेट के नुक्सांते हुए पैंटीस में अबर का खेल जाएगों दोस्तों चलते हुए जहां डी सिल्वा ने उनक्या स्रंज बना रखें उनक्तर गेनों का सामना किया हुए है जबके चंदीबल ने 32 बनाए हुए हैं और अब तक चेप्तर गेनों का उन्होंने सामना कर रखा है आसिफ जमील भाई हमार साथ पहुझे ने वाली कमा सलाम रहमत अल्लाही वाब राखातु भी बहुत श्योक्रिया आपका अब अब अच्छी क्रिकेट खेलते हुए वो सेट होचके और उनको पता चलना शुरूप होचका है कि किस गेन को उनको खेलना है और इस गेन को जो है वो उनको लीप करना है 146 रहते हुए स्कोर टीम सिरलंक का तीम मिकेट के नुक्सान पे 25 वेवर का खेल जाए वाब चलते हुए जहां दनेश अंदीमल 32 पर मोजो ने आ और बेशिल्वा ने 49 रंज बना रखे 70 गेनों का सामना किया मुल्डर 17 रंज देते हुए एक मिकेट को अपने नाम किये हैं अब तक अच्छी गेंद बादी करवाते हुए लिगेंद को हलकी हाथों के साथ प्लिक किया है खेला है लेक्साट की जाने बार स्टिंगल लेने की कोशिश में दोनों प्लेयर लेकन रहेंगे नाकाम स्कूर एक सोच्याली स्टी मिकेट के नुक्सान पी है कि आंटी सा शर्या चार अवर्स का खेल इस मैंज के इंदर मुकमल होते हुए 146 संदला सब्सक्राइब इस थे वह देशन दीशन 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 वाने उंचास रंज जो है मोगना रखे गातर गेनों का सामना किया जहां गेन बास दो स्लिप के साथ अबर दाविक एक ड्राइब किया है इस गेन को एक्स्ट्राइब की जानी बार इस एक साथ दि सिल्वा जो में अपनी 50 को मुकमल करते हुए साथ में 50 लगा दी है डी सिल्वा ने आउट्स्रेंडिंग इनिंग्स बाए दनन जायडी सिल्वा अच्छे अंदासे गेन को टाइम किया था एक्स्ट्राइब की जाने ब्राइब किया इस गेन को और चौका लेते हुए डिनन और अब 2000 मुकमल करने वाले हैं अपने टेस्ट्राइब के अंदर आश्रम के बाएट जाने दिया विकेट के पर के पास पटकी हुए गेन थी तबीयत कैसी है बस इट्स गाइंग एट्स गैटिंग वैल आइस्ता हिस्ता हिस्ता ठीक हो रही है बस दुआ करें कि आश्टा इस्ता मजीर ठीक हो जाए यह तो दोस्तो अच्छा चौका लगाया बेहतरीन चौका लगाया शौट अप दा डे आप इससे बोल सकते हैं क्यूंके देसिलवा जो है वो दोस्तो अच्छी फोर में दिखाई दे रहे हैं और इसके इनको राइप करते हैं चौक को अपने नाम किया चौक के साथ 140 रहते हैं स्कोर टीम सिरे लंका इन विगट के नुकसान पर कि दो गाइस 150 होते हैं स्कोर तीन नुकसान पर डबल डबल तालिया होनी चाहिए टीम इन लंका के लिए क्योंके उन्धोंने जो है 50 को भी मुकमल किया 150 को म cultural कि आपल छेडि यशविड़ की जानेब यह समाराज की यहिंति ती और इसके इनको डिफरेंड़ किया डॉट डिलेवरी के साथ को रहेगा अब एक सो फचांस रहते ह्कोषी नियर्ट के दग्सान पी कि ओन्फिटीं द लॉस ओफ्थर विगेट्स यहां केशव के लिगेंद बैक टु बैक डॉट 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 डिलिब्री सर्वाते हुए के शमराज अंदर आती हुए गेंग को डिफेंट किया है शौट अक्षव कबर की जाने डॉट डॉट डिलिब्री के सास्कोर रहते सिरलंका तीम नुक्सान पे पार्टनर्शिप च्यांवे रंस की होच के इन दोनों प्लेयर्स के दर्मयान एक भड़िया पार्टनर्शिप लगते हुए और इस पार्टनर्शिप को ब्रेक करने की कोशिश होगी टीम स्ताउफ्थ प्रिका की लेकिन उससे पहले टीम सिरलं सब्सक्राइब करने के लिए इस्तमाल कर रहा हूं ऐसा ना समझों के मैं जानता हूं आप इंस आप बंदा है यह बंदी है यह बताए मुझे आपको बंदी से बंदा बना दिया है तो क्या कहना चाहिए आप गूगल के लिए अगटक्या है उंदा शॉट बढ़िया शॉट लगाया गया लेकिन पिल्टर दारेक अंदर मादूद करेंगे फिल्स डॉट मौझूद थी और याद रहे दोस्तों स्रिलंग का की टीम ने रहा सको विन करते हुए पहले बहुत करने का फैसला किया अगले आने वाले मैचेस के तो साथ प्रिका को अगले महीने आना है पाक्सान और पाक्सान में उमीद यही की जा रही है कि हाफ प्राउड जो है वो के अंदर मौझूद होगा आस्म के बार जाते हुए इंको डीफेंड किया है शौट एक्स्ट्रा कवर की जानेब डाट देलिविरी के साथ रहेगा स्कोर 151 टीम सिरलंका का तीम विकट के नुकसान पे कि 151 रहते हैं इसको टीम सिरलंग का तीन मिगट को नुक सामते एक तालीस आशारी आइक आवर्स का खेल मुकमल होते हुए दिनेश चंदीमल ने जो है वो तैम्टी स्वंद बना रखे ब्यास ही है उनका सामना किया दो स्लिप अभी बे मौजूद है और फिल्डर को गली के पर ताइनात किया हुआ है हाँ हाँ गाली देंगे तो गूगल को समझा है यह तो दोस्तों अग्ली गेंग को ड्राइब करना चाहते थे बैट्समें एक्ष्रा कवर की जाने ब बल्ले को मिस्किया इस के निया और आउटसाइड आइच को मिस्करते हुए जाएगी इनको ड्राइब करना चाहते थे वैट्समें लेकिन नहींगा नाकाम नरिंद्रा बराया हमारे साथ पहुझे हैं वो हिंदी में कुछ लिख रहे हैं तो अब यान आपकी बारी है आप जहां वो डूने के क्यास हिंदी में लिखा जा रहा है 151 है स्कोर तीम विखेट के नुक्सान पे आस्टरंग के बार जाते विगें को ड्राइब कर दिया है डिप्रेंट कर दिया है शॉर्ट एक्स्ट्रों कवर की जानिब डॉट डिलेबरी के साथ पूर रहेगा 151 तीम विखेट के नुक्सान पे 151 विखेट के अंदर अब तक नुकमल होचका है 151 है स्कोर तीम विखेट नुक्सान पे आफ्स्टरंग के बार जाते हैं विगें को डिप्रेंट को किया है लीग जाने दिया है विखेट के पर के पास डॉट डॉट डिलेबरी के साथ स्कोर रहते हुए अब 151 तीम सिरलंका का तीम विखेट के नुक्सान पे लवली पीस ओफ पॉलिंग डिस्पे बाइ टीम साथ प्रिका इन दिस मैच प्रिका अब अपने वर के लिगें लेकर दोर्णा शूक्या थे शूम्पार को क्रोस के अगें क्या शॉट पिच अगें इसके इंको जानी दिया है विखेट की पर के पास और इसी डॉट डॉट डिलेवरी के चलते हुए अब स्कोर रहते हुए 151 तीम सिरलंका तीन विकेट के नुक्सान पे उन्होंने लिखा है कि अफ्रीका को विकेट लेने की तैयारी करनी चाहिए जी बिल्कल विकेट अगर लेकी टीम अफ्रीका तो ये एक अच्छी चीज रह पाएगे टीम अफ्रीका के लिए कुछ भिकेट की हिस दरूरत है टेम साव्थ अफ्रीका को दरवाइब अधर्वाइज साथ्फेका के लिए या मैच जो फोगो जितना इतना साल नहीं रहेगा क्यूंके नई बैटिंग लाइन है टीम साथ विकाकी तो इस वज़ा से इतना आसान नहीं रहेगा आप्सरम के भार जाती विगेन को जाने दिया है फिर से विकट की पर के पास डॉर्ट लिवरी के सास्कोर रहेगा इस मैच के अंदर अरब एक स्वेकावन तीम सिर्लंका तीम विकट की मुक्सान पे 151 on the loss of three weeks the nation the only attempt is runs key contribution key we had a hamper the time we runs cake a cheap partnership to the window no players ke dameyan take a lot of our partnership to have a social team in the north players ke dameyanda ha gotta extra spent to hear your team more ragra11 extraz की मदद से फोल रहते हुए रिवभा गारा इस वी है या फिर मैंने अपने आप से बोल दी है आप जी आरे आफेस्ट इस पार्टर्र्रिशिप के अंदर होई है और ब्रसे इंदर होई है और सतामे रंद सोच के इन दोनो प्लेर्स के अधर में जहाँ स्पीन बादर अपनी बालिंग के सिसले को जारी रखे हुए बैकफट पराते हुए पंच कर दिया है इसके इनको लेक्षाट के जानेब अन्दर सिंगल इंगल के साथ को रहेगा 152 टीम डिकेट के नुकसान पी है थैंक्स ओल फर स्वेंगेर यह बिग बैस लिग को हमें ट्राइ करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए एक सो बावन रहते हुए स्कूर तीम विगट के नुकसान पी लिगन को डिफ्रेंट किया है वाप इस बादर की जाने वान नदर डॉट डिलिवरी कि विगेट विगेट बॉलिंग करवाई जारी है बड़िया बादिंग करवाई जारी ही और इस बड़िया बादिंग के चलते हुए एक सो बावन रहेगा स्कूर्ट इम सिरलंका का तीन विगट के नुकसान पे अमें बेट राए कर लिना चाहिए वैसे बिग बैस लीको क कि अरब एक सम्केट करा अ में 502 सकूर्ट इम सिरलंका का थीन विगट के नुकसान पे पर ईंए यह एक सार्ट की जानेब इंगल में और समया हुटके ल्ट ऑश क 가져 करने की कोशिश लॉंग उन की जाने बल्लेवाज की डॉट डिलिवरी के साथ स्कोर 153 मिकट के नुकसान पे लगातार बड़ी शॉट को लगाने के चक्र में है यह बैट्समें लेकिन बड़ा शौट इनकी जानुब से बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं हो पा रहा वरहल स्कोर र के साथ स्कोर रहेगा इस नाच कंदर अब 153 मिकट के नुकसान पे और बान एक किलोमेटर पर और की स्पीड से करवाई गयी यह गेंट थी कोई भी रन जो है वो इस गेंग के उपर नहीं आया एक रन की जुरूरत है सो रन की पार्ट्रिशिप को मकमल करने के लिए कट किया है इस किन को बाकपूट पर रहते हुए एक्स्ट्रा कावर की जाने बुम्दा शॉट दो फिल्डर गेंग के बीच है और बिलकुल बांडरी लाइन के पास जाकर इस गेंग को फिल्ड किया जाएगा एक रन आते हुए स्किन की उपर दूसरे रन के लिए वापिस कि जी हां गाइस स्कोर एक्सो पच्पन रहते हुए टीम से लंका का तीन विगट के लुक्सान पी यहां एक सो एक रन की जो है वो पार्टर्शिप लगते हुए न दोनों प्लेयर्स के लिए आज दोन है यार स्कोर को आगे बढ़ाते हुए मुझे नहीं मिला आ आ जाएंगी खुद भाखुदा पिछली वीडियो को चला के देखें अगर वहां पर आपको यालो कलर का डॉट मिल गया तो यह एक कन्फरमेशन हो जाएगी आउस्ट्रम के बाद जाते हुए इन को जाने दिया है फिर चीज आपकी जब चल रही हो तो उसको छोड कर नहीं जाना चाहिए बरहल मेरा दिल जाहा थोड़ा सा लाल ची हो रहा है कि विग बैस लीको भी हम राइक करें प्राय करने का मैं सोच रहा हूँ बैस लीग को लेकिन अब करना चाहिए नहीं करना चाहिए मुझे समय नहीं बाइब इस प्लेयर कमाल हिट करते हुए बैस्मेन देनेश चंदीमल जिन्होंने बैक फुट पर रहते हुए इस गेन को कट कर दिया बांडरी लाइन के बार जागे के लिए चौके के साथ एक सो पच्मन रहते हुए स्कूर्टीम मिकट के नुकसांद पे प्रंची हिट खुबसूरत हिट ट्रॉके वाली हिट लगाते हुए बैस्मेन और चौके के साथ एक सो पच्मन है टीम सिरलंका का स्कूर्टीम मिकट के नुकसांद पे अर्थीस अशारिया ये कवर स्केल मुकबल होचका है और अब दनेश्चंदीमल 34 पर जा चुके हैं नब बेगेनों का सामना क्या चार्ट चौके लगाए गए हैं दनेश्चंदीमल की जान से जबके पार्टर्शिप 105 रंस क्यों होते हुए इन दोनों प्लेयर्स के दम्या अपनी आइस्ता हो जाएगा मैंने 20 रुपे का एड देखा वासे भाई पेटिया में करो जल्दी से मेरे अरे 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 हांजी हांजी आप जितने भी अगठे हुए है ना इस लाइश्ट्रीम के पिसली लाइश्ट्रीम के तो आपको दिनमा ठीक हो गया दो असलिप और एक जो है वो गली के साथ बॉलर है तो यार राफ्स्रूम के बाद याथे विगेंद को फिर से ट्राइब करना चाहते थे बैट्स्में नाकाम रहेंगे और डॉट देलिवरी के साथ स्कोर रहेगा एक सों सर्टीन विक्त के नुकसांते इसको ही चलने देत कि यार वो ना ट्रीट्वंटी मैच अधर टीट्वंटी मैच के अंदर सिच्वेशन मेरे हिसाब से थोड़ी सी बहतर रह सकती है क्योंकि लोगों का इंट्रेस्ट थोड़ा ज्यादा होता है हाँ यह है कि कॉम्पिटिशन थोड़ा ज्यादा है वहां पर तो इस वाज़ा स्कोरिंग एरियास की बात कर लिए तो स्ट्रेट बाउंडरी के तरफ इन दोनों पेर्स दें मिलकर 57 पर्सेंट रंज वह बना रखे हैं विफ्टी सेवन रंज जहें वह बना रखे हैं तो रहते हैं 159 निकेट के नुक्साम पेट्स परादी विगें को स्ट्रेटिट क्या है और ड्रैक्ट्रों हुई है विक्टों की जाने ब्रन आउट की अपील हुई है दोस्तों और अब देखते हैं के बैक्समन रन आउट ह होई है या नहीं बहुत बड़ा मौका हो सकता है इस मैंच का रन आउट की अपील हुई है लेकिन मुझे नहीं लगता के बैक्समन आउट होंगे नौड आउट का इशारा ही जो है वो दिया जाएगा आपके लिए ऐसे वर्ट्स यूज ना करो भाई कौन से वर्ट्स इस वर्ट्स भाई यहीं ठीक है आपके लिए टैस मैंच हांजी हांजी चैनल नहीं है तो यह मैंच के अंदर इसको लॉंग रंग रंपे रखते हैं और जब यह टैस मैंच मुकमल हो जाएगा तो उसके बाद हम बिग बैस के अंदर भी जो है वो चलांग लगा देंगे फ प्र ना ही समझें यूट्यूब की तरफ से हांजी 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 टैकनो रिकोड़ असद भाई इस विदास विल्कम टो भी स्लाइब सबाइक क्या हाल चाल है बस यह टेस्ट मैंच की क्या बात कर जो पाकिस्तान का टैस्ट मैच है वह तो सुमो सुमो होता है तो वहां पर तो ट्राइफिक गुजारे लाइक पहले ही होते हैं लेकिन आज अची सी ट्राइफिक कुछ ना कुछ लाइक लाइक लास में जागर 500 तक अंकड़ा अबूर हो गया था लेकिन यह वाले जो मैचेस होंगे ना इनके अंदर यही ट्राइफिक रहने वाली है अब बिग बैश ही बचिए उसको भी ट्राइए कटके देख लेंगे अगर वहां पर भी रिजार्ट अच्छा ना मिला तो फिर है अगले महीं हीने का वेट करेंगे असल में मुसला यह है भी ड्रेक्विल्ला मॉजूद है ड्रेक वल्ला के साथ है जो कि इसके बाद बैटिंग करने के लिया हैंगे वह यह सारंगा अर्य और अब स्मेंद बॉडर रा रंडेर देखिए कितना ही कितना ही इंप्रसेव रंडेट है कि इतना ही इंप्रेसिव रंडेट है टीम सिरिलंका का गाइज चार की उपर रंडेट बनाते हुए टीम सिरिलंका चले शौट वीडियो वाला सीम तो आज थोड़ा बहुत ठीकी चला मेरे हिसाब से मैंने चाक किया था तो कुछ हुआ उसका भी ट्राफिक गई या नहीं करनाने का को पूरी राथ खपने का कुछ फायदा हुआ आपको यह नहीं यह दोस्तों रहते हुए 159 तीम सिरिलंका टीम का टीम साम पे आफ्टों के बार जाते हुए आप इस बोल्र की जाने बाट आनना दाट देलिवरी 159 प्रहते वे स्कूर तीन मिकेट के नुकसान पे चन्दी मल अर्टीस पर मौझूद है पिचान मिकेटों का सामना करका है डी सिल्वा जहां वो 56 के स्कूर पर मौझूद है जहां आश्रूं के बाद जाते वी गेंडिस के इन को कट कर दिया है डी पॉइंट की जाने कि आपका सीन सुनाएं क्या है कट कर दिया थे इसके इनको चौकी के लिए बेग बांडरी लाइन के बाहर चौकी के साथ हो जाएगा स्कूर इस मैंच कंदर 173 विकेट के नुकसान पे 49 शर्यातीन अवर्स का खेल जह है वो अब मुकमल होते हुए 163 अंद लॉस आफ तरी कि आपका साथ रहने के लिए सोचल टीवी थैंक यू सो मच पर ज्वाइन इंग मी यहां चंदीवन ने अर्थी संवनार के डिसल वाने साथ रंस बनार के है और अच्छी रहन बटना विकेट्स अच्छी जो है वो क्रिकेट चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मयान तरी सट रहेगा स्कूर्टी में के नुकसान पे अंदर आती हुए गेंड को फिर से खेलना चाहते थे पैट्स में लेक्साइट की जानिब अंदर आती हुए गेंड बले का इंसाइड आइचली और इंसाइड होने के बाद जाकर ठक्राई है पैट्स है और इसी वीच अब तो 133 में के नुकसान पे तो के क्रीब वीवर्जों है वो हमार साथ जिप्टे हुए हैं बाद दोश्यों के आप तमान दोस्तों का साथ पहनी के लिए राइब किया है एक्स्ट्रा कावर की जाने अब फिल्टर माजूद करेंगे फिल्ड डॉट डिलिवरी के सास्कोर रहेगा एक सो तरेसर टीम से रिलंग का तीन मिकेट के नुकसान पे वेरी गूड पार्टनर्शिप बिट्विन दीस तूट प्लेयर्स एक अच्छी पार्टनर्शिप लगाते हुए दोनों प्लेयर एक सो तीन दोस्तों हो वीडियो को लाइक करते हुए थैंक्यू सो मजच गाइस कट किया है बैक फूट पराते हुए डीप पॉइंट की जानी बुम्दा शॉट और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर एक और चौके के लिए लवली पीस ओफ बैटिंग बड़ी आबल्ले बादी करते हुए और चौका मिला है चौके के साथ हो जाएगा स्कोर 177 वेकर्ट के नुकसान पर वीडियो पर आए हैं तो डेली अपलोड मस्ट करना है जी बिलकुल हाँ जी हाँ जी मैं बेज दूँगा आपको आडियो लेकिन थोड़ी लेट हो जाएगी नाइट शिफ्ट में आप उसको रिकॉर्ड कर लीजेगा हाँ जी व्यूस बगारा तो आएंगे ही आएंगे यह तो मस्ट है चीज़गा टेक्नो रिकॉर्स के उपर तो बाग दौ कर व्यूस आएंगे शॉर्ट वीडियो के खास्तों पर क्रिक्टेल की मैं गरंटी नहीं दे सकता बाकि यह है कि सब्सक्राइबर उसके भी 20-30 बड़े हैं आज तो यह अची चीज़ आवतलब क्यानल डैड नहीं होगा तो स्कोर 166 रहते हुए टीम सिरलंका का 3 मिकट के न प्येसल करेंगे ना तो उसका काफी फाइदा रह सकता है लेकिन प्येसल करनी कैसी है यह सोचने वाली बात है 167 रहते हुए स्कोर 3 मिकट के नुकसान पर कोई दो कोई जोगार लगाएंगे ऐसा इसी बंदे के साथ कंट्राक्ट कर लें इसी से बाद कर लें ऐसी वैसी कोई दो कोई हल जो है वह इसका डूडने की हम कोशिश करें 167 रहेगा स्कोर टीम सिरलंका का 3 मिकट के नुकसान 45 सवर्स का खेल जा है वह अब मुकमद होते ह हुए फुल अथोर्टी के साथ अगर बंदा पीएसल को कवर करता है तो इससे बढ़कर और कोई बात लिए 167 अंदला सफ्ट्री विकर साली सवर्स के बाद दुनेश चंदीमाल अर्ता अर्तीस पर मौज़ूद है पिचाम्य गेनों का सामना किया पांच चौके लगा रखे हैं जबके दनंजे डिसलवा ने चौनसर ट्रंस बना रखे हैं तो रासी गेनों के उपर दस चौके जो है वह अब तक उन्होंने भी लगा रखे हैं और अब जो है वह दोस्तों पहले पहले दिन का दूसरा सेशन जारी है और दूसरे सेशन के अंदर इस वकत एक घंटे का खेल मुकमल होचका है करते हैं इस बार कुछ हांजी हांजी लगाएं जुगाड कसम से जुगाड लगेंगा ना तो फिर बंदा फुल सैटप के साथ आता है अब तो इंटरनेट का भी अल्ला ख्यार करें कोई मसला मसाइल नहीं है तो उमीद करेंगे कि इसले से डबल काम हो सकता है अगर पीसल क सामना किया देश चंदीमल अर्थीज पर मौजूद है अंड़ दिसल्वा जो है वो उनका अच्छी अंदास से साथ देते हुए कि अधिसल्वा की बात कर लेते हैं चौन सब्सक्राइब बना रखें उन्हें और बड़िया क्रिकेट खेली गई है डिसल्वा की जानिप से आज के स्मैच के अंदर जहां बन 67 रहते हैं स्कोर्टीम से लंका का तीम मिगट नुकसान पे 40 सवर्स का खेली स्मैच के अंदर तक मुकमल होचका है यार क्यों मुझे मजबूर कर रही है कि मैं जाओं बैसली का मैच करूँ बताने दरा मुझे क्यों मुझे मजबूर किया जा रहा है इन इंग्लिश वो प्रेयरा माइब वीवर्शिप अरे भाई क्या होगा जी तो दोस्तों 166 रहते हुए इसकोर तीन विकेट को नुक्सान पे स्वर्स्कोर इस 167 अंदलाउस सथी विकेट्स आफर 40 वर्स डे वन सेशन सेकेंड जो है वो इन दोनों टीम्स के दरम्यान इस वागत जारी है आप सुम के बाहर जाती हुए शॉट पिच्छे के इन इसके इन को करेंगे लिव बैसमें जाने देंगे विकेट के पर के पास और दोट दिलिवरी के साँ स्कोर अथे हुए इसमेज के इन दरम्यान इस सर्चर तीम विकेट के नुक्सान पिए वो इस स्कोर इस 167 अंदलाउस सथी विकेट्स 167 अंदलाउस सथी विकेट्स साइज लेगी और इन साइज लेने के बाद जाएगी लक्सार के जानेब फिल्डर मौजूद करेंगे फिल्ड डॉट इलेवी के सास को रहेगा एक सो सर्चर तीम सिर्लंका का तीन सब्सक्राइब फिल्डर मौजूद करेंगे जहां दिनेश संदीवन ने थी सिमन्स बना खेड़ी सिल्वानी चॉन सब्सक्राइब और मुल्डेर ने पच्छिस देते विकेट को जो है वो अप तक अपके नाम कर रखा है ड्रिंक्स ब्रेक जो है वो दोस्तों मुकमल होते हुए आप सुम के बाद जाते हुए एक और अच्छा इगेन और इस सी डॉर्ट डिलिवरी के साथ हो रहते हुए 177 विकेट के नुकसान पे एक सुसर्ट सर्टीम सिर्य लंका तीन विकेट के नुकसान पे यहां चालीस आशार या तीन वर्स का खेल इस में अचके नरब तक मुकमल हो चुका है जाते हैं जाते हैं जाते हुए 177 विकेट के नुकसान पे तक उन्होंने भी इस मैच के अंदर सामना कर रखा है है जहां सेकंड सेशन का खेल जारी है और तोल में अवर का खेल होच गया सेकंड सेशन के अंदर चार आशर यह पांच का जो है बुरुन डेट रहते हुए जहां एक सुसर्ट सर्थ है स्कूर तीम निकट के नुकसाम पे बॉलर तयार आश्रूं के बाट जाते विगेंड को कट किया है पॉइंट के रीजन में डी पॉइंट के जानिब जाएगी अगेंड कि या हो रहा है अब कुछ नकुच और है दिल कुछ और कर रहा है तो ट्राइ कर लिए हम का नेल पढ़ा हुआ है तो सैंड कर दे मुझे अगर नहीं है तो फिर बंडूर के लगा लेता हूं कोई नहीं कि तोर 166 रहते हुए इस तीम सिर्लंका का तीम मिकट की मिक्साम पे तारीस सर्वर्स का खेल जाया है वाब मुकमल होते हुए जहां पर अब गेंबाद एक दवा फिर से रहेंगा तैयार मुल्देर जो अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे अंदर आती हुए गेंद बले का इंसाइड आच लेगी और इंसाइड आच होने के बाद गेंजाएगी मिड विकेट की जानेब फिल्टर दारे के और टास को जीते हुए पहले बालिंग बैटिंग जो हो करने का फैसला किया और एक अच्छा फैसला साबित होते हुए वो टीम सिरलंका का 168 ओन दा लॉस्स अफ्री बिकेट्स 9 ओक्लॉक नहीं भाई जान ठीक हो गया नो प्रॉब्लम मैं खुट डूम लेता हुए इसा कोई मसला नहीं वैसे मैं गलत कर रहा हूं लेकिन क्या अगर सकते भाई जब दिल नहीं मान रहा तो क्यों रुकना तो स्कूर रहते हुए दोस्तों स्कूर रहते हुए 116 विकेट के नुक्स नुक्सान पे प्राइ करने में कोई हर्ज नहीं है किसी चीज़ को 167 विकेट सिक्ताली सवर्स का खेल मुकमल होते हुए पैट्स पर आते हुए इस गेंग को फ्लिक कर दिया है लेक्सार के जानिब गैप में है गेंदार सिंगल आते हुए सिंगल के साथ हुआ जाएगा स्कूर 119 सिरलंका का तीन विकेट के नुक्सान पे वह वह एक चांद को प्राइ करने में कोई हर्ज नहीं है कोई बात नहीं नहीं आएंगे तो फिर से वापस्त्राइब एक सो नतर तीन मिकेट के नौक्सां सांगत अधे आ तो यहां पर वापिस आई आए कोई समस्तान को नहीं आ रसे क्त के दोनागत है आटक्षा कावर की जाने डाट टिलिवरी के साथ को रहते हुए एक सो ना तर्ती मिकेट के नुकसान पे पहला डास मैंच इन दोनों टीम्स के दर्माइन जारी है जहां विकेट टुबिकेट आती हुई इस गें को फिर से ड्राइब किया है कि लौग आप की जाने फिल्डर माजूद करेंगे फिल्डर टिलिवरी के साथ को रहते हुए इस मैंच कंदर 169 ती मिकेट के नुकसान पे एक दाधी सा शरीयती नमर्स का खेल जाहां वाब मुकमद होते हुए मैंच कंदर यहांब आप सुन के बाहर जाते हुए डिकलते हु कि बड़िया क्रिकेट चलते हुए रिव्यू का सोच रही है टीम साथ फिका और अब जो है वो दोस्तों रिव्यू लिया गया है बरहल अब देखना होगा कि रिव्यू के इंदर बैट्समेन यानिके जो प्लेयर है वो टीम साथ फिका वाले काम्याब रह पाएंगे नहीं कि यह ओडियंस भी जारे कोई बात ही यार कोई बात ही चलता है सब चलता है बहुत वदिया कमेंटरी यह बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्राब्लम भो आइंटर दोस्तो अपील हुई है और अब देखना होगा के बैट्समेन आउट होते हैं या बच जाएंगे बैट्समेन और इनल डिसीन नौट आउट का है दोस्तों इंपक्त जो है वो अंपार का पिचिंग लाइन और विकेट सेटिंग जिसका मतलब यह ह करा के अंपार का फैसला आज वो बरकरार रहेगा दोस्तों अंपार का फैसला बरकरार रहते हुए 169 रहेगा स्कूरती मिगट के नुकसान पी जहां गेन बाज अपनी इंगेन बाजी के सिसले को रखेंगे जारी अरे भाई भाई यू टर्म लेने जी जी बिलकल नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम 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 रहेगा इसी गलतियां करनी भी जरूरी होती है कुछ ना कुछ सीखने के लिए आओ बड़ा शॉट के ला है लागन की जाने ब लबली पीस ओव बैटिंग और दोस्तों मिलते हुए इस केम के उपर और तके के साथ स्कोर मजीद आगे बढ़ते हुए स्कोर जहाँ चला जाएगा एक सो पीज़त तर्टीम निकेट के मुकसान पे जी हाँ गाइस बड़ा अच्छी शॉट लगाए गई है इसी बीच स्केन को लॉंग आफ की जाने खेला है गाप में है गें सिंगल आते हो इसकेन के उपर और सिंगल के साथ हो जाएगा स्कूर एक सोचेटर तर्टीम बिकेट के नुकसान पे 17 अच्छा यह विए विग बैस लीका कितना में जारी है आज यह तो बताओ कोई और आई थिंक पंदर्वा में जारी है विए बैस लीका इंजी ऐसा यह 15th मैच थे सुख आए थे सुख जाए थे सुख एफ़ी साथ है यह तो एक दो शाएगा थे स्कूर थे साथ हैं के लिए जो दोस्तों मुल्दर जो है वो सोरी वैसे भी बहुत बढ़िया कमेंटरी दे रहे हो अगर पॉसिबल हो तो मैं भी हैल्प कर सकता हूं तो कमेंटरी में आपको विक्रम भी बाई सौरी लेकिन यार आप कैसे आके हैल्प करेंगी अगर आप हैल्प कर पाएं तो इससे कर और कोई बात नहीं होगी लेकिन आग ऐसे हल्प करेंगे मुझा ये बात समय नहीं आ रही 161 76 रहते हैं स्कूर थी मिगट के नुक्सान पे 42 शर्य एक अवर्ट का खेलब मुकमल होते हुए आफ्सम के बाहर जाती विगेंड को किया है लीप जाने दिया है विकेट के पास डॉट डिलिवी के सास्को रहते हुए इसमेर्च के अंदर अब 76 सर्ज वर्सेज मेल्बरन स्टार्ज जो है वो यह मैच जारी है विकेट स्टूडियो वो कहते हैं ना के स्ट राइं करने में कोई जो है वो वराई फिल नहीं करनी चाहिए कोई बात नहीं हार हो जाएगी कल अनुएacz है so that's why option के बाहर दाथी बिगेंट को डिफेंट कर दिया है का वर की जानिव कि दॉट दिलिवरी के साथ को रहते हुए 167 इंद लॉस अफ्रिमिकर्स ब्याली साशर या थी नवर्स का खेली समयच के अंदर अब तक मुकमल हो चुका है कि लॉस्ट नवर्स बसे सिद्म्य सिख्थर्ण स्थर्स भर से स्थर्स मेर्ण एस एट इंड़ी सिक्सर्ज वर्स ने निवन फिर्ट थिए फ़ीड जा इब इस्ट इंड़ी त्म्नील बनाने में कुछ भट लगया अश्रम के बाद आध आतीम लीग इन डिप्रेंट क्या है यह स्काइन को वाप स्पॉलर की जानिब डॉब के साथ स्कोर रहते हुज इसमेंच के इंदर अब 133 में कि नुक्सांद पी एट माल बरॉन स्थार्ष के वासे कपतां कौन हे ले मेक्स भीन है न मैक्स मिल अला और पंद के स्कोर पर मोई देंगले मैक्सविल भाया बहुती लाज जवाब किसम के प्लेयर है आप सुम के बाद जादी विगेंट को ड्राइब कर दिया है एक्ष्ट्रा कबर की जाने प्सिंगल यहां वो नेनी की कोशिश कि अच्छी मैक्सविल वाले भाया कहा हूँ आप और टेक्ट समुम विस्क टाइम तो दोस्तो एक सो सततर है टीम सिरलंका का स्कोर तीम विकेट के नुक्सान थे मैक्सी मुझे पसंद है जी बिल्कुल मैक्सविल जो है वो एक बढ़िया प्लेयर है और यह किनी तोर पर हर किसी वो पसंद है कर ले कर ले हां जी अब आप तो बोलेंगे ही कर ले यह मैच कितने टाइम तक चलेगा तो भाई राज तक चलेगा यह मैच और हम आपको दुबारा से जोइन कर लेंगे ठीक है अभी मैं कहीं जा रहा हूं तो दुबारा से मैं आपको जोइन कर लोगा अगर मैं गया तो इलहाल अभी तो यह डिसाइड नहीं हो आप रहा है जाओंगे यह लेकिन आप जाने की अगली गेंद को किया है डिफेंड वापिस बॉलर की जानिप डॉट डिलिवरी के साथ स्कूर रहते हुए एक सो सतातर तीम विकेट के नुक्साम पे 177 पर मोजूद है डिसलवा बहतर पर मोजूद है इस अबर के लिगें लेकर बॉलर रहे है तयार आप सुनके बाहर जाते हुए गेंड को किया है डिफेंड कवर की जानिप डॉट डिलिवरी के साथ तो रहते हुए एक सो सतातर तर तीम सिरिलंका का इन विकेट के नुक्स छ génä रहते हैं, दो टॉट जानिप से एक 100 सतातर है, है स्कोर, के नुक्सान के पार यारर चाति हुए। बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए उपसूरत शॉट लगाया गया और शॉट के ऊपर मिलेगा चौका चौके के साथ हो जाएगा स्कॉर इस मैच के अंदर अब बढ़िया और लाजवाब अंदा से एक सोई क्यासी टीम मिकेट के नुकसान पे वाव एक सोई क्यासी है तीम मिकेट के नुकसान पे इसको कनवर्ट कर ले मेरी इतनी सी बात मां अरे वाई ये कनवर्ट नहीं होगा ये कनवर्ट नहीं होगा इसकोर्टीम मिकेट के नुकसान पे मैं फना होना चाहता हूं क्रिकर स्टूडियो और कुछ है गलशेर खान भाई ने हमें जुआइन का रखा बश्यों के आपका साथ रहने के लिए यासर ने नुजीलांड के प्लेयर्स के कहा आउट हो जाबूतनी के आउट हो जाबूतनी के लेकिन वह कैसे आउट होते हैं वह तो अपनी बारी लेने के लिए आए हुए थे आच 181 टीम सिरिलंग का अंदा लौस अफ्री विकेट्स और अब चावाली सा शर्या एक वर्सका खेल स्माश के लिए मुकमल होते हुए दो स्लिप मौझूद है और दो स्लिप के साथ बॉलर हैं तयार दरना शुरू किया तेज हुए अंपार को ग्रॉस क्या गेन के आउस्टों के बार जाते हुए गेन दिसकेन को कट कर दिया है डी पॉइंट की जानिब सिंगल आते हुए सिंगल के साथ 182 रहेगा स्कोर टीम सिर्यलंका तीम विगेट नुख साम के यहां 44 शर्या दो वचा खेल के जांफर छाहED अब मुकमन होचका है 5 बच के दो मिन्ट का बक्त जो है और यह हमिखनी होने में 38 मिनर मख्त जो है बगशी 13 मिनर में police Ha 다 used ने मे और देपना होगा के इस सेशन के अंदर सिचुशन कैसी रहती है और क्या सिरिलंका की टीम को विकट लूज करती है या नहीं कि गेन बाद एक तफा फिर से तैयार कि आप पर आते हुए गेन को क्या है फ्लिक लेक्साइट की जानेब सिंगल का जो है वो इजाफा साजेधारी टर्निंग पॉइंट हो सकती है यह जी जी बिलकुल यह साजेधारी तो इस मैंच को मुकमल तोर पर मोरते हुए बहुत ही लाजवाब और बढ़िया किसम की पार्टनर्शिप जो हो दोस्तों इन दोनों प्लेयर्स के दरमयान लगते हुए जहाँ पर अब 184 हो ज 184 अप्री बिकेर्स जावाली सा शर्याती निवर्स के बाद पार्टनर्शिप इक सुथी स्रूंस की दो सचेगे लुगा सामना क्या शापी जानेब और नाकाम रही इस काम में इन बले का बाहरी के नरा मिसकते हुए जागी विकेट के आपने रट दिलिविके साज को रहत ना प्राब्लम ना प्राब्लम ना प्राब्लम एक अला जवाब में चलते हो इन दोनों टीन्स के दर में 184 अन दोनों टीन्स के दर में अब ये टीवी और टीवी पर गर तुम साथ को बज रहा है ठीक हो गया बहुत अच्छे सुनते रहें और याद कर लें बाद में सुनगा अच्छा जी एक और सिंगल आते हुए सी बीच इन दोनों प्लेयर्स के दर मियान और सिंगल के साथ हो जाएगा स्कोर और अब 185 वा तीन मिकेट के नुक्सान पे रहें तालीस अवर्स का खेल मुकमन होचका है और आइधिंक हैंस्ट्रिंग जो है वो पुल होचकी है प्लेयर की जो के खेल रहे थे उनकी हैं स्ट्रिंग जो है वो अब पुल होचकी है टांग में कोई प्राब्लम लग रहा है जिसके वज़ासे वो थोड़ी से तकलीफ में दिखाई देते हुए थोड़ा पेन में जो हो दोस्तों दिखाई देते हुए यह प्लेयर प्लीज हो सके तो रिकॉर्ड भी पढ़ते रहो जैसे फूर्थ विकेट हाईस्ट साजिदारी से लंका की यह डिसिलवा हां जी हां जी बिल्कुल विक्रिम भी भाई आपने बिल्कुल ठीक बोला के रिकॉर्ड बगरा को भी पढ़ना चाहिए अरे भाई मैं थोड़ा सा एक और लाइश्ट्रीम को ट्राइ करने वाला हूं तो मैं उसको बना रहा था तो इसलिए मैं इतना ज्यादा फोकस नहीं कर सका मैच के उपर पिछले दस बारा पंदरा मिनट से माजरेत इस इसके लिए मैं जो है वो जुबारा से ज़रूर ट्र करने से चीज़ें जो है वो इंट्रस्टिंग बनती है जी बिल्कुल आपने ठीक बोला थोड़ी बहुत रिसर्च भी जो है वो होनी चाहिए लेकिन हाँ मेरी त्यारी करते घर विग बैश ऑफ हो जाना है मैं मेरे पहली इंग स्कूल हो ही गई है तो इसलिए मैने कहा है कि कि इस नहीं चुरू करते हैं ना भी पहली निंग्स तो मुकमल ऑच पहली निक्स मुकमल हुए और अब प्लेयर हो चुके दोस्तों तो मैं प्लेयर को जाकर चेक करता हूं ठीक हो गया और उसके बाद आपको वारस वाइन करता हूं दनजे डिसल्वान ने का सामना क्या हुए और दिनेश चंदीमल ने 410 रिंज बनाने है एक सो तीन का सामना क्या हुए और जब भी कोई प्लेयर होता है जब कि इस तरह की ब्रेक आती है तो वीवर्स की तादा में थोड़ा सा इजाफा हो जाता है और यह चीज में हर दफा नूट करता हूँ लाइक अभी प्लेयर इंजट हुए है तो दोस्तों की तादा हमार साथ जुड़ना शुरू हो एक सो पिचासी रहेगा स्कोर तीन मिकेट के इनों का सामना किया हुए पांच चौके है जो है वो अब तक उन्होंने लगा रखे हैं केश्य माराज ने नोवर्स करवाए एक मेडन किया पैंथी स्रंज दिये कोई भी विकट को अपने नाम नहीं किया जबके लूथोस पामला जो है वो अब चे अवर्स के अंदर ब्या जाती है और साथ प्रिका में जो है वो वाइरस के थोड़े ज्यादा खत्रे हैं तो इसलिए प्लेयर्स को थोड़ा संबाल के रखा जा रहा है साथ प्रिका में उनको इतना फ्री हैंड जो है वो दोस्तों नहीं दिया जा रहा दोस्तों इंजट हुए और अब देखना होगा के ने प्लेयर जी हाँ दोस्तों ने प्लेयर जो है वो ग्राम के अंदर जाएंगे अब क्योंके प्लेयर इंजट होचके हैं डिसील बार नियूज जील सिरिलंका की टीम के लिए एच सिच्वेशन बहुत ही अनफॉर्चुन प्लेयर जाएंगे लेकिन ग्राउंट से बाहिट चले जाएंगे अनफुर्चुन लेकिन ग्राउंट से बाहिट चले जाएंगे उना सी रन्स के बहुत इला जावाब किसमकी इनिंग्स जो है उनकी जान से आज खेले गई लेकिन अब अन्फोर्चुन ली आउट होकर जाएंगे पाविलिएंगे आउट नहीं बलके इंजर्ट होकर जाएंगे पविलियन के तरफ वाप इस लेग इंजरी हुई है उनको और उमीद करेंगे के जल्द जल्द उनकी वापसी हो जाएगी स्टेडियम के अंदर और दोबारा से सीनिंग्स के अंदर हमें वो आते हुए दिखाई देंगे 185 वर टीम स्रिलंका तीम विकेट के नुक्सान पे 42 सवर्स का खेलम मुकमल होते हुए जहां पहला दिन है और पहले दिन का सेकेंड सेशन जो है जारी है अमार यासे बाई हमार साथ मोजुन है गुड्ड विंट रिवासे बहुत बश्यों के आपका साथ रहने के लिए अमार इंजट हो गया और इंजट होने के कारण अब जो है वो तबदील किया जाएगा एधिंग प्लेयर को जो है वो तबदील किया जाएगा कि अधुश्यों को स्कोर जो है दोस्तों रहते हैं 185 विकेट के नुक्सान पी मैं जो है वो दोस्तों नेक्स सेशन के अंदर आपको दुबारा से जोईन करता हूँ अब तक लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखे तमाम दोस्तें दौाम याद रखें नेक्स सेशन के अंदर आई विल राइट बैक विड्यू माजरत के अब जो है मुझे कुछ देर के लिए जाना पड़ेगा लेकिन मैं वापिस आऊंगा कुछ क्या बाती ही ठीक हो गया एक इनिंग से बिग बैसली के अंदर और वो एक गयंटा और दस मिनटी हो एक जंटा तनरा बीस मिनटी या फिर अदेर गणती की होगी रहल जेखने क्या बनता है उसी निंग्स केंदर पर यस्क आए लेकिन फिर भी लेना तो पड़ेगा इन वी बेर राता है विक्या पाइबा